हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है डीजी एजुकेशन के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो है ये है उन सभी CA FINAL स्टूडेंट्स के लिए जो नवंबर 2023 में अपना अटेम्प्ट देने वाले हैं, पर जिन्होंने हमसे CA FINAL मई 2023 अटेम्प्ट के रिकॉर्डेड लेक्चर्स लिए थे विद द ऑब्जेक्टिव के सब्जेक्ट के एक बार एडवांस में प्रिपरेशन करके रख लेते हैं, सो that नवंबर 2023 के अटेम्प्ट में जब वो अपना एग्जाम दे तो उस टाइम तक सब्जेक्ट को वो अच्छे से जो है वो रिवाइज कर सके। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि अपनी रिवीजन स्टार्ट करना चाहते हैं, तो वो ये जानना चाहते हैं कि एक बार उनको ब्रीफ में ये पता चल जाए बेसिकली किस किस चैप्टर में अमेंडमेंट्स हुई है, सो that जो चैप्टर्स में AMENDMENT नहीं हुई है उनको वो रिवाइज करके रख ले और जिन चैप्टर्स में AMENDMENT हुई है उनको AMENDMENT पढ़ने के बाद वो रिवीजन में ले ले। अब ध्यान दीजिएगा, आप सभी बच्चों के लिए, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक अच्छी खबर ये है कि नवंबर 2023 अटेम्प्ट के लिए जो अमेंडमेंट्स हुई हैं वो बहुत ज्यादा अमेंडमेंट्स नहीं हुई हैं, अमेंडमेंट्स कम है और AMENDMENT बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट भी नहीं है। स्टैंड अलोन बेसिस पर आप अगर उन्हें पढ़ेंगे तो भी आपका काम चल जाएगा। मेरा कहने का मतलब यह है कि आप अपनी रिवीजन को पेंडिंग ना रखें, आपने जो कुछ भी पढ़ा था आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। AMENDMENT आप सेपरेटली स्टैंड अलोन बेसिस पर भी करेंगे तो भी आपका काम चल जाएगा। बट इन एनी केस अगर आप अमेंडमेंट्स पहले जानना ही चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं बेसिकली कौन-कौन से चैप्टर्स हैं जिनमें AMENDMENT हुई है और उसमें किस-किस एरिया में AMENDMENT हुई है, सो that आपके माइंड में किसी तरीके का डाउट ही नहीं रहे और आप अपनी रिवीजन को जो है वो कॉन्फिडेंट तरीके से जो है वो स्टार्ट कर सके। अब की बार आईसीएआई की तरफ से जो भी एप्लीकेबल अमेंडमेंट्स की स्टैट्यूटरी अपडेट बुकलेट होती है वो भी एडवांस में ही रिलीज कर दी गई है एंड अकॉर्डिंगली हमने भी अपनी AMENDMENT बुकलेट जो है वो एडवांस में ही तैयार करके रख ली है। जल्दी ही हम आपके साथ ये AMENDMENT बुकलेट जो होगा वो शेयर करेंगे। इस AMENDMENT बुकलेट में सभी AMENDMENT जो कि एप्लीकेबल है उसका कंपाइलेशन कर दिया गया है और AMENDMENT बुकलेट को हमने दो पार्ट में डिजाइन किया है। जो AMENDMENT बुकलेट का पार्ट फर्स्ट है इसमें हमने जो भी अमेंडमेंट्स हुई है उनका लीगल टेक्स्ट जो है वो आपको रिप्रोड्यूस करके दिया है कि लीगल लैंग्वेज आपको जो है वो एक बार सामने रहे। फिर उन सभी AMENDMENT का simplified version and analysis in the form of chart and diagram वो हमने इस AMENDMENT बुकलेट के पार्ट टू में जो है वो आपको करके दिया है। प्राइमरीली जब आप AMENDMENT की स्टडी करेंगे तो इसका ये जो पार्ट टू है जिसमें summarise version of the amendment है with the analysis in the form of chart and diagram वही आपके लिए सफिशिएंट है। बट जहां भी आपको क्रॉस रेफरेंस में लीगल लैंग्वेज देखने की जरूरत महसूस हो तो लीगल लैंग्वेज हमने साथ में पार्ट वन में दी है, आप उसको क्रॉस रेफरेंस के तौर पर जो होगा वो यूज कर लेंगे। तो without wasting much of the time मैं आपको अब मार्क कराने जा रहा हूं कि कौन-कौन से एरिया, कौन-कौन से चैप्टर्स हैं जिनमें AMENDMENT हुई है और उनमें कितनी अमेंडमेंट्स हुई है। तो जरा ध्यान दीजिएगा, आज का जो ये जो लेक्चर है इसका सिंपल ऑब्जेक्टिव जो है वो आपको AMENDMENT के चैप्टर्स एंड AMENDMENT के एरियाज को मार्क डाउन कराना है। Detail analysis of the amendment जो है वो हम आपके साथ सेपरेट वीडियो के द्वारा जो होगा वो सेपरेटली शेयर करेंगे।
चलिए स्टार्ट करते हैं जीएसटी की AMENDMENT के साथ। देखते हैं जीएसटी के किस किस चैप्टर में AMENDMENT हुई है और क्या क्या AMENDMENT हुई है। सबसे पहला चैप्टर जिसमें AMENDMENT हुई है that is your chapter of supply. इस वाले चैप्टर में एज सच कंसेप्चुअल कोई AMENDMENT नहीं हुई है, सिंपली सीबीआईसी की तरफ से एक पर्टिकुलर मुद्दे को लेकर के जो है वो क्लैरिफिकेशन इशू की गई है। मुद्दा क्या है? इंश्योरेंस सेक्टर में इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा पॉलिसी होल्डर्स को नो क्लेम बोनस कई सिचुएशन में ऑफर किया जाता है। उस नो क्लेम बोनस की टैक्सेबिलिटी को लेकर के सीबीआईसी की तरफ से जो है वो क्लैरिफिकेशन इशू की गई है। मैं बताता हूं थोड़ा सा ये कंसेप्ट है क्या, नो क्लेम बोनस। इसको पहले कंसेप्टली समझिएगा। नो क्लेम बोनस बेसिकली क्या होता है, जब कोई व्यक्ति इंश्योरेंस कंपनी के पास इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट अपना रिन्यू कराता है तो रिन्यूअल के टाइम पर जब वो प्रीमियम पे कर रहा होता है तो उस टाइम कंपनी के द्वारा उसे नो क्लेम बोनस के नाम से एक इंसेंटिव ऑफर किया जाता है। अगर उस व्यक्ति ने पिछले पीरियड में पिछले पीरियड में किसी तरीके का कोई क्लेम जो है वो इंश्योरेंस कंपनी से नहीं किया होता। एज एन एग्जांपल मान लीजिए मिस्टर एक्स ने जीआईसी जनरल इंश्योरेंस कंपनी से अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस कराया। अब उसके बाद वो नेक्स्ट ईयर जब अपनी गाड़ी के इंश्योरेंस को रिन्यू कराएगा तो उस इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा इस व्यक्ति को जो होगा वो नो क्लेम बोनस ऑफर किया जाएगा। अगर इस व्यक्ति ने पिछले साल में जब गाड़ी का इंश्योरेंस कराया था तो उस पिछले साल में अगर उसने कंपनी से किसी तरीके का कोई कंपनसेशन, कोई इंश्योरेंस क्लेम नहीं लिया होगा तो फिर रिन्यूअल के टाइम पर जीआईसी के द्वारा इस व्यक्ति को जो होगा वो नो क्लेम बोनस जो होगा वो ऑफर किया जाएगा। I hope the concept of no claim bonus is clear. No claim bonus concept जो है ये अपने नाम से भी क्लियर होता है। नो क्लेम बोनस ये इस बात का दिया जा रहा है कि व्यक्ति ने पहले जब इंश्योरेंस कराया था तो उस इंश्योरेंस के पीरियड में उसने किसी तरीके का कोई दावा, कोई कंपनसेशन जो है वो इंश्योरेंस कंपनी से नहीं लिया था। अब रिन्यूअल के टाइम पर कंपनी के द्वारा जब नो क्लेम बोनस इस पर्सन को दिया गया तो इस व्यक्ति को जो नो क्लेम बोनस मिल रहा था, इस नो क्लेम बोनस के ऊपर कुछ जीएसटी ऑफिसर का यह कहना था कि ये जो नो क्लेम बोनस इस इंश्योरेंस कराने वाले व्यक्ति को मिला है ये बेसिकली और कुछ नहीं है, ये बेसिकली इसको कंसिडरेशन मिला है क्योंकि इसने इंश्योरेंस कंपनी को कुछ सप्लाई ऑफ सर्विस की एक्टिविटी करके दी है। आप थोड़ा सा यहां चौंक जाएंगे, मैं भी चौंक गया था कि ऑफिसर ये क्या कह रहा है कि व्यक्ति तो ये समझ रहा था कि वो कंपनी से सर्विस लेने के लिए गया, बट ऑफिसर क्या कह रहे थे, आपको ये जो नो क्लेम बोनस मिला है ये बेसिकली और कुछ नहीं है, ये कंसिडरेशन है जो आपको मिला है क्योंकि आपने इंश्योरेंस कंपनी को कुछ सर्विस दी है। अब ये व्यक्ति पूछता था भाई मैंने इंश्योरेंस कंपनी को कौन सी सर्विस दे दी, तो ऑफिसर का कहना था जी आपने इंश्योरेंस कंपनी से क्योंकि कोई क्लेम नहीं लिया तो आपको ये बोनस मिला है, तो आपका कंपनी से कोई क्लेम ना लेना, आपका कंपनी से कोई क्लेम ना लेना is basically you are an activity जहां पर you have refrained yourself, you have refrained yourself from making any claim from the insurance company. और ऑफिसर शेड्यूल टू को पढ़ करके लॉजिक लेकर के आता था कि शेड्यूल टू में यह लिखा हुआ था कि agreeing to the obligation to refrain from doing the act is an activity which shall be treated as a supply of service. तो बेस्ड ऑन दैट जीएसटी का ऑफिसर ये कहता था आपने अपने आप को रोका कंपनी से किसी तरीके का दावा क्लेम करने के लिए, तो अकॉर्डिंगली आपने जो है वो सप्लाई ऑफ सर्विस की एक्टिविटी करके दी है और ये नो क्लेम बोनस जो है ये आपको एज अ कंसिडरेशन उस एक्टिविटी के बदले में मिला है, तो इसके ऊपर जो होगी वो जीएसटी की लायबिलिटी आपकी बनेगी। अब सीबीआईसी ने यहां पर एक बहुत अच्छी क्लैरिफिकेशन दी, उन्होंने बोला जी शेड्यूल टू शेड्यूल टू जो है वो कभी ये तय नहीं कर सकता कि एक्टिविटी सप्लाई है या नहीं, बिकॉज शेड्यूल टू का काम सिंपली क्या होता है कि अगर एक्टिविटी सप्लाई है तो वो गुड्स की है या सर्विस है उसको तय करना। शेड्यूल टू का काम ये नहीं होता है कि वो सप्लाई है उसको तय करे। फिर उसके बाद सीबीआईसी ने यह बोला कि जहां तक लोगों की अंडरस्टैंडिंग, ऑफिसर्स की अंडरस्टैंडिंग है कि व्यक्ति ने पिछले साल क्लेम नहीं लिया तो उसने एग्रीइंग टू द ऑब्लिगेशन वाली सर्विस दी, तो उन्होंने बोला ऐसा नहीं है, बिकॉज ये व्यक्ति कभी भी इंश्योरेंस कंपनी के साथ ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट करके आया ही नहीं था कि मैं आपके साथ इंश्योरेंस करा रहा हूं लेकिन मैं आपसे क्लेम नहीं करूंगा, बदले में आप मुझे नो क्लेम बोनस देंगे। ऐसा कोई भी एग्रीमेंट, समझौता इन दो पार्टीज के बीच में हुआ ही नहीं था। इनफैक्ट उस पर्सन को तो ये पता ही नहीं था कि इंश्योरेंस कराने के बाद एक्सीडेंट होगा या नहीं, क्लेम करने की नौबत आएगी या फिर नहीं। तो उन्होंने बोला कि अकॉर्डिंगली इन दोनों पार्टी के बीच में कभी भी किसी तरीके का कोई कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन नहीं था कि मैं क्लेम नहीं करूंगा और आप नो क्लेम बोनस देंगे, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट इन दोनों के बीच में था ही नहीं। और जब तक इस तरीके का कोई कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन था ही नहीं तब तक नो क्लेम बोनस को कंसिडरेशन के नेचर का नहीं कहा जा सकता। एंड अकॉर्डिंगली उन्होंने बोला ये जो इनके बीच में ट्रांजेक्शन हुआ है इसमें किसी तरीके का कोई कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन नहीं है, तो ये पेमेंट कंसिडरेशन के नेचर की नहीं है और अकॉर्डिंगली ये सप्लाई नहीं है। शेड्यूल टू पढ़ने की नौबत यहां पर आएगी नहीं। किसी तरीके की कोई टैक्स लायबिलिटी इंश्योरेंस कराने वाले को जब नो क्लेम बोनस मिला है तो उसके ऊपर नहीं आएगी। बड़ी सिंपल एंड बढ़िया सी क्लैरिफिकेशन है। आई होप आप सब इसको अदरवाइज भी अगर मैं आपसे पूछता तो ऐसे ही आंसर करते। इसके अलावा इसी सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन में एक और मुद्दा भी उन्होंने क्लैरिफाई करके दिया। अब वो मुद्दा उन्होंने हैंडल करके दिया from the angle of GIC, insurance कराने वाले के एंगल से। अब इंश्योरेंस कराने वाले के एंगल से क्लैरिफिकेशन ये कहती है जी जब जीआईसी के पास वो आदमी अपना इंश्योरेंस का रिन्यूअल कराने के लिए आया तो लेट्स सपोज रिन्यूअल पर जो इंश्योरेंस प्रीमियम बनता है वो बनता है नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का, बट क्योंकि इसने पहले कोई क्लेम नहीं किया था तो जीआईसी ने इसे नो क्लेम बोनस ऑफर किया। और जीआईसी जब नो क्लेम बोनस ऑफर करती है तो वो ऑफर ऐसे करती है, वो ये कहती है जी देखो आपका वैसे तो रिन्यूअल पर प्रीमियम बनता था नौ हजार पांच सौ, बट क्योंकि पिछले साल आपका कोई क्लेम नहीं आया तो आपको नो क्लेम बोनस के तौर पर हम थाउजेंड रुपीज दे रहे हैं, तो अकॉर्डिंगली अब हम आपसे रिन्यूअल पर जो नेट प्रीमियम लेंगे वो हम लेंगे एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज। अब जीआईसी के एंड पर यह क्वेश्चन अराइज हो रहा था कि जब हमने नो क्लेम बोनस इस तरीके से रिन्यूअल प्रीमियम में से माइनस करके 8500 का नेट प्रीमियम दिया है तो अब हमारी जो जीएसटी लायबिलिटी इंश्योरेंस प्रीमियम के ऊपर बनेगी वो 9500 के ऊपर बनेगी या जो नेट प्रीमियम 8500 हमने चार्ज किया उसके ऊपर बनेगी। तो इस पर अब सीबीआईसी ने क्लैरिफिकेशन इशू करी। उन्होंने बोला जी ये जो आपने नो क्लेम बोनस के तौर पर हजार रुपए दिए हैं ये बेसिकली और कुछ नहीं है, ये डिस्काउंट है। ये बेसिकली और कुछ नहीं है, डिस्काउंट है। भले इसका नाम डिस्काउंट नहीं है, ये नो क्लेम बोनस के नाम से दिया जा रहा है, बट डिस्काउंट क्या होता है? Basically deduction from the price charge. और आपने अपना इंश्योरेंस प्रीमियम चार्ज जो 9500 अदरवाइज करना था उसको जो है वो डिडक्ट किया है। और so far as deduction is concern, deduction की एक्सक्लूजन जो होती है वो ट्रांजैक्शन वैल्यू निकालते टाइम हमेशा दी जाती है। सेक्शन 15 में उसके गवर्निंग प्रोविजन है। सेक्शन 15(3 में बताया गया है कि कोई भी डिस्काउंट जो कि सप्लाई के टाइम पर दिया जाता है और इनवॉइस पर रिकॉर्ड करके दिया जाता है वो एलिजिबल डिस्काउंट होता है और वो ट्रांजैक्शन वैल्यू में से जो है वो माइनस कर दिया जाता है और नेट प्राइस को ट्रांजैक्शन वैल्यू लिया जाता है। सीबीआईसी ने बोला आपने जो नो क्लेम बोनस दिया है ये बेसिकली एक डिडक्शन दी है, नाम कुछ भी हो ये बेसिकली डिस्काउंट है, आपने इसे सप्लाई के टाइम पर, रिन्यूअल के टाइम पर ही दिया है और जब आप अपना इनवॉइस इशू करते हैं तो इनवॉइस में इसे रिकॉर्ड करके माइनस करके भी देते हैं। तो बेसिकली ये 15(3 की डिस्काउंट की एलिजिबिलिटी की सारी कंडीशन जो है वो पूरी करता है एंड अकॉर्डिंगली ये डिडक्टेबल रहेगा। आपकी जो नेट जीएसटी लायबिलिटी बनेगी वो 8500 के रिस्पेक्ट में ही बनेगी। तो सीबीआईसी की क्लैरिफिकेशन होपफुली आपको समझ आ गई होगी। दो लोगों के एंगल से दी गई है। इंश्योरेंस कराने वाला व्यक्ति उसको नो क्लेम बोनस जो मिलेगा उस पर उसकी कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं बनेगी बिकॉज उसने कोई सप्लाई नहीं करी है। जीआईसी के एंगल से नो क्लेम बोनस और कुछ नहीं है, ये डिस्काउंट है। जीआईसी की नेट टैक्स लायबिलिटी जो होगी, जीआईसी की जो लायबिलिटी बनेगी वो नेट प्रीमियम के ऊपर बनेगी। तो ये सिंपल सी स्टैंड अलोन क्लैरिफिकेशन है, ये सिंपल सी AMENDMENT है जो कि सप्लाई के चैप्टर से रिलेट करती है। होपफुली आपको ये बात समझ आ गई होगी। दूसरा चैप्टर जिसमें AMENDMENT हुई है that is payment of tax. अब पेमेंट ऑफ टैक्स वाले चैप्टर में हमारे पास एक एसोसिएटेड रूल है, रूल 87, जो कि ई कैश लेजर की बात करता है, उसमें एक छोटी सी AMENDMENT हुई है। थोड़ा सा बैकग्राउंड हल्का सा पहले मैं रिकलेक्ट करा देता हूं। पेमेंट ऑफ टैक्स आपने हमारे साथ ये पढ़ा था सेक्शन 49। सेक्शन 49 बताता था जीएसटी में एक पर्सन की अगर जीएसटी लायबिलिटी बनेगी तो उसे अपनी वो टैक्स लायबिलिटी किस तरीके से डिस्चार्ज करनी है। आप सभी को याद होगा अपनी टैक्स लायबिलिटी एक व्यक्ति कैसे डिस्चार्ज करता है। सबसे पहले वो अपना क्रेडिट सेटअप करता है, उसके बाद जो है वो अपने ई कैश लेजर में जो है वो कैश जो पड़ा होता है उसको यूज करता है। ठीक है जी, तो आपकी लायबिलिटी है, आप पहले अपना क्रेडिट जो ई क्रेडिट लेजर में पड़ा है वो सेटअप कराते हैं, फिर उसके बाद आपकी जो और लायबिलिटी बनती है उसके लिए आप ई कैश लेजर को जो है वो यूज करते हैं। और ई कैश लेजर में अगर आपके पास पैसा पहले से डिपॉजिटेड पड़ा होता है तो बढ़िया, और अगर नहीं पड़ा होता तो आपको फ्रेश डिपॉजिट कराना होता है। अब आप जरा याद करिएगा ई कैश लेजर में एक व्यक्ति पैसा डिपॉजिट कैसे कराता है, वो थोड़ा सा मैकेनिकल प्रोसेस आपको याद करना है क्योंकि उससे रिलेटेड AMENDMENT है। मैं आपको याद कराता हूं। एक व्यक्ति अगर अपने ई कैश लेजर में पैसा डिपॉजिट करना चाहता है तो उसको करना क्या होता है, उसे पहले जीएसटी की पोर्टल पर जाकर के जीएसटी का चालान तैयार करना होता है कि भाई मैं इतना पैसा डिपॉजिट कराना चाहता हूं। जब वो चालान तैयार करता है तो पोर्टल उसके चालान को एक नंबर दे देती है जिसे हम बोलते हैं सीपिन नंबर। फिर चालान तैयार करने के बाद वो उस अमाउंट को जो है वो अपना बैंकिंग चैनल से जो है वो पे करता है।
अब जिस बैंक के थ्रू वो पेमेंट करता है बैंक उस व्यक्ति से जब वो पैसा रियलाइज हो जाता है तो फिर उस चालान को बैंक वाला एक नंबर देता है, सिन नंबर। आपको याद होगा चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर। प्रोसेस दोबारा से बोल रहा हूं, पर्सन जिसने डिपॉजिट कराना था उसने पहले चालान तैयार किया, पोर्टल ने सी पिन नंबर दिया, फिर जब उसने उस चालान के परसुएंस में पेमेंट कर दी तो बैंक ने पेमेंट रियलाइज करने के बाद उस व्यक्ति को सिन नंबर दे दिया, उसके चालान को एक सिन नंबर दे दिया। अब जिस बैंक ने पेमेंट रियलाइज करी वो पेमेंट रियलाइज करने के बाद चालान को ये जो नंबर देता है ना सिन नंबर, वो सिन नंबर जो होता है उस व्यक्ति को भी कम्युनिकेट करता है और साथ में वो जीएसटी पोर्टल को भी कम्युनिकेट करता है। जीएसटी पोर्टल को वो इसलिए कम्युनिकेट करता है बिकॉज पोर्टल को बैंक से बेसिकली सिन का जब मैसेज आता है तो पोर्टल समझ जाती है कि हाँ इस व्यक्ति से बैंक ने पेमेंट रियलाइज कर लिया, और फिर जीएसटी की पोर्टल जो है वो उसके ई कैश लेजर में जो है वो कॉरेस्पॉन्डिंगली उतना अमाउंट जो है वो क्रेडिट कर देती है, मतलब उसके ई कैश लेजर में पैसा डिपॉजिट हो जाता है, रिफ्लेक्ट हो जाता है। अच्छा, अब ये जो रूल 87 है ई कैश लेजर से डील करता है, इसमें ये सारी बातें लिखी हुई थी जो मैंने आपको वर्बली बोली है। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, थोड़ी AMENDMENT फोकस बात में लेकर के आना चाह रहा हूं। अब कुछ केसेस में क्या होता है, व्यक्ति ने अपना चालान क्रिएट किया, पेमेंट भी कर दी, उसके बैंक से पेमेंट भी कट गई, लेकिन उसको जो है बैंक की तरफ से सिन नंबर नहीं मिलता। क्या मैंने चालान के परसुएंस में पेमेंट कर दी, मेरे अकाउंट से पेमेंट भी चली गई, बट बैंक की तरफ से मेरे पास सिन नंबर नहीं आया। अब मेरे पास अगर सिन नंबर नहीं आया, मतलब बैंक ने सिन नंबर किसी भी टेक्निकल रीजन की वजह से अगर जनरेट नहीं किया, तो फिर जीएसटी की पोर्टल पर भी वो सिन नंबर नहीं गया होगा, तो मेरे कैश लेजर में वो पेमेंट जो होगी वो रिफ्लेक्ट नहीं हो रही होगी। अब मैं बड़ा परेशान हूं कि मैंने तो पेमेंट कर दी, मेरे बैंक से पैसा भी चला गया, लेकिन ई कैश लेजर में वो शो नहीं हो रहा, तो मैं क्या करूंगा? तो रूल 87 सब रूल 8 करके ये जो रूल था इसमें ये लिखा हुआ था, भाई साहब अगर ऐसा हो गया है कि आपने पेमेंट कर दी, आपके अकाउंट से चली गई, बट वो पोर्टल में नजर नहीं आ रही है, तो इस केस में आपको जाकर के जो है वो बैंक जिसके थ्रू आपने पेमेंट करी है उससे कम्युनिकेट करके जो है वो मैटर को जो होगा वो रिजोल्व करना होगा। अच्छा, अब लेकिन प्रैक्टिकली होता क्या था, बैकएंड पर एक और स्टोरी ये रहती थी, जिस बैंक ने पेमेंट रियलाइज करी, ठीक है, उससे सिन नंबर नहीं जनरेट हुआ, ठीक है, लेकिन बैंक ने पेमेंट रियलाइज करी है तो उसने वो अल्टीमेटली जो है वो आरबीआई को हैंडओवर कर दी होगी, आरबीआई के थ्रू वो गवर्नमेंट के खाते में चली गई होगी, ठीक है। अब बैकएंड पे प्रोसेस क्या होता है, जब भी, भी कोई बैंक पेमेंट रियलाइज करता है तो उसे आरबीआई उसे आरबीआई को रिपोर्ट करना होता है, उसने आरबीआई को रिपोर्ट कर दी। अब आरबीआई बैकएंड पे क्या काम करती है, आरबीआई नेक्स्ट डे बैठ करके इस तरीके से जितनी भी पेमेंट उन्हें बैंक से आई होती है उसकी एक स्क्रॉल लिस्ट तैयार करती है और वो स्क्रॉल लिस्ट जो है वो जीएसटी के पोर्टल को कम्युनिकेट करती है। तो अब AMENDMENT सिंपली सी क्या आई, AMENDMENT उन्होंने सिंपली सी ये कही, उन्होंने बोला जिस व्यक्ति ने पेमेंट करी थी जिसको बैंक से सिन नंबर नहीं मिला, पर अगर जीएसटी पोर्टल को आरबीआई ने अपनी स्क्रॉल लिस्ट में यह बता दिया कि उनके पास पेमेंट आ गई है, तो जीएसटी की पोर्टल अभी भी जो होगी उस व्यक्ति के खाते में उस पैसे को जो होगी वो प्लस कर देगी। कहने का मतलब नॉर्मल रूल पहले ये होता था कि व्यक्ति के खाते में ई कैश लेजर में पैसा सिर्फ तभी जाएगा जब बैंक से सिन नंबर आएगा, बट अब एक एक्सेप्शन ऐड कर दिया गया, एक प्रोविजो ऐड कर दिया गया जिसमें यह कहा गया बैंक से सिन का कम्युनिकेशन नहीं हुआ लेकिन आरबीआई की स्क्रॉल लिस्ट बता रही है कि उनके पास पैसा आ गया है, तो भी कॉरेस्पॉन्डिंग पर्सन जो होगा उसके खाते में वो पैसा प्लस कर दिया जाएगा, ठीक है। बाकी ये प्रोसीजरल AMENDMENT है, एज सच एग्जामिनेशन पर्पस के लिए बहुत ज्यादा रेलेवेंट नहीं है। चलिए जी, नेक्स्ट एरिया ऑफ AMENDMENT की बात करते हैं, रजिस्ट्रेशन।
रजिस्ट्रेशन आपके एग्जामिनेशन के लिए हमेशा से एक इंपॉर्टेंट चैप्टर रहा है, तो इसकी जो AMENDMENT होगी वो अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। अब इस चैप्टर में AMENDMENT हुई क्या है, बेसिकली रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर में कुछ AMENDMENT जो है वो की गई है। आपने रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर जब पढ़ा था तो वहां आपने हमारे साथ पढ़ा था रूल नंबर 8, उसमें रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर जो था वो स्पेसिफाई किया गया था। हल्का सा रिकलेक्ट करा रहा हूं। अब रूल नंबर 8 सिंपली ये कहता था अगर कोई पर्सन है जो कि लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन बन गया है, उसको अपना रजिस्ट्रेशन अब कराना है, तो वो रजिस्ट्रेशन कराएगा कैसे? तो प्रोसीजरल एस्पेक्ट के तौर पर रूल 8 ये कहता था जी आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन का जो फॉर्म होता था वो होता था जीएसटी आरईजी 01। याद करेंगे उसमें हमारे पास दो पार्ट होते थे, part A and part B. पहले आप पार्ट ए भरते थे जिसमें आप अपने बारे में कुछ बेसिक डिटेल देते थे, आप अपना नाम बताते थे, आप बताते थे किस स्टेट में आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप अपना पैन नंबर देते थे, आप अपना एक मोबाइल नंबर देते थे, आप अपना एक ईमेल आईडी देते थे। आप जो पैन नंबर देते थे उसका ऑनलाइन वेरिफिकेशन जीएसटी की पोर्टल सीबीडीटी की वेबसाइट से करती थी। आप जो मोबाइल नंबर देते थे उसका वेरिफिकेशन आपके मोबाइल पर ओटीपी बेस कर किया जाता था। आप जो अपना ईमेल देते थे उसका वेरिफिकेशन आपकी ईमेल पर ओटीपी भेज करके किया जाता था। और इन सब वेरिफिकेशन के बाद आपके पार्ट ए के सबमिशन हो जाता था और आपको जो था एक एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर जनरेट कर दिया जाता था। फिर उसके बाद आप पार्ट बी भरते थे जिसमें आप अदर डॉक्यूमेंट्स अदर डिटेल्स देते थे और फिर आपकी एप्लीकेशन जो थी वो कंप्लीटली सबमिट हो जाती थी। अब आपको ये प्रोसेस याद आ गया होगा। अब इस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में चेंज क्या हुआ है उसको सुनिएगा। ये जो आपका पार्ट ए सबमिशन का प्रोसेस था, ये जो आपका पार्ट ए सबमिशन का प्रोसेस था, ये rule number 8 sub rule 1 and sub rule 2 में डिस्कस था। इनमें AMENDMENT हुई है, बड़ी सिंपल सी AMENDMENT हुई है, मैं बोलूंगा आपको बिल्कुल क्लिक भी कर जाएगी। पहले क्या होता था, जब आप पार्ट ए भरते थे तो पार्ट ए भरते टाइम आप अपना पैन नंबर बताते थे जिसका सीबीडीटी की वेबसाइट से ऑनलाइन वेरिफिकेशन होता था। आप मोबाइल नंबर बताते थे जिसका ओटीपी बेस्ड वेरिफिकेशन होता था। आप कोई मेल बताते थे जिसका ओटीपी बेस्ड वेरिफिकेशन होता था। अब चेंज उन्होंने ये किया है, उन्होंने बोला है जी अब जब आप पार्ट ए भरेंगे तो आप सिर्फ और सिर्फ अपना पैन नंबर बताएंगे, आप सिर्फ और सिर्फ अपना पैन नंबर बताएंगे, आप कोई मोबाइल नंबर या कोई ईमेल वो नहीं बताएंगे, सिर्फ पैन नंबर बताएंगे। ठीक है जी। अब जो पैन नंबर आप बताएंगे उस पैन नंबर का जीएसटी की पोर्टल सीबीडीटी की पोर्टल के साथ ऑनलाइन वेरिफिकेशन कर लेगी। ठीक है, ये पहले भी होता था, ये अब भी, भी होगा। अब साथ में दूसरी बात उन्होंने क्या बोला है, जब वो आपके पैन का वेरिफिकेशन करेंगे सीबीडीटी की पोर्टल के साथ, तो आपने पैन को अप्लाई करते टाइम जिस मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को दिया था उस मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी का वेरिफिकेशन भी जो होगा वो ओटीपी बेस कर लिया जाएगा। कहने का मतलब यह हो गया कि अब आपको पैन नंबर देना है, कोई मोबाइल नंबर और कोई ईमेल आईडी नहीं देना, सिर्फ पैन देना है। वेरिफिकेशन उस पैन का होगा और उस पैन को अप्लाई करते टाइम आपने जो भी मोबाइल नंबर और ईमेल दिया था उसका वेरिफिकेशन होगा। ये सिंपल सा चेंज जो है वो किया गया है। I hope this thing is clear to you. फिर उसके बाद रूल नंबर 8 रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर में एक और चेंज हुआ है। वो चेंज जो है वो आपका रूल 8 4A and 4B करके दो नए रूल जो है वो सब्स्टिट्यूट करके दिए गए हैं, उनमें हुआ है। ये बहुत अच्छी AMENDMENT है, इसको जरा ध्यान से सुनिएगा।
अब आप लोग याद करेंगे हमने जीएसटी में जब रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर किया था तो हमने आपके साथ डिस्कशन किया था, रजिस्ट्रेशन जब कराया जाएगा तो रजिस्ट्रेशन के टाइम पर आज की डेट में जनरल रूल क्या है कि कोई व्यक्ति अगर रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेगा तो उसको साथ में आधार ऑथेंटिकेशन जो होगा वो भी करवाना पड़ेगा। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें आधार ऑथेंटिकेशन के दायरे से बाहर रखा गया, वो 25(6) जी में लिस्टेड थे, लाइक पीएसयू गवर्नमेंट, उनकी बात नहीं कर रहा हूं, उन कुछ एक्सेप्शंस को अगर छोड़ दो तो अदरवाइज आज की डेट में जनरल बेसिस पर अगर कोई आदमी रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेगा तो उसके लिए आधार ऑथेंटिकेशन कराना जो था वो मैंडेटरी था। फिर आपको याद आता होगा जिन लोगों के लिए आधार ऑथेंटिकेशन मैंडेटरी है, अगर वो फिर भी आधार ऑथेंटिकेशन नहीं कराते हैं, वो आधार नहीं लेते हैं, तो फिर तो फिर उनके लिए रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर अलग था। दोबारा बोलता हूं, एक आदमी के लिए आधार ऑथेंटिकेशन मैंडेटरी है, अगर वो आधार ऑथेंटिकेशन कराता है, मैंडेटरी है और वो कराता है, तो फिर रजिस्ट्रेशन की फॉर्मेलिटी ये कहती थी आधार ऑथेंटिकेशन मैंडेटरी है, आपने करा दिया तो फिर हम आपकी प्रीमाइसिस का फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं करेंगे और आपको रजिस्ट्रेशन फटाफट से ग्रांट करेंगे। आपको याद आता होगा 7 वर्किंग डेज में रजिस्ट्रेशन दे दिया जाता था। बट अगर आपका आधार ऑथेंटिकेशन मैंडेटरी है, उसके बावजूद भी आप आधार ऑथेंटिकेशन नहीं कराते हो, तो उस केस में उन्होंने क्या बोला था, अब अगर आप आधार नहीं लेकर के आधार ऑथेंटिकेशन नहीं करा रहे हो तो उस केस में हम आपका जो रजिस्ट्रेशन होगा वो आपकी प्रीमाइसिस का फिजिकल वेरिफिकेशन करने के बाद देंगे, और क्योंकि हम फिजिकल वेरिफिकेशन करेंगे तो अब उसमें टाइम लगेगा, तो अब जो रजिस्ट्रेशन आपको मिलेगा उसके लिए समय सीमा जो थी वो 7 वर्किंग डेज नहीं थी, वो हमारे पास 30 डेज थी। याद करिएगा ये बातें जो है डेफिनेटली आपके दिमाग में आती होंगी, ये बड़े इंपॉर्टेंट प्रोविजन थे। तो दोबारा एक बार समरी के तौर पर बोल रहा हूं, प्रोविजन कुछ इस तरीके से थे कि अगर आप वो व्यक्ति है जिसके लिए आधार ऑथेंटिकेशन मैंडेटरी है तो आप आधार ऑथेंटिकेशन करा के रजिस्ट्रेशन करा जाएंगे, तो फिर आपका कोई फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं होगा और रजिस्ट्रेशन जल्दी मिलेगा 7 वर्किंग डेज। आप अगर डिफॉल्ट करते हैं, आधार ऑथेंटिकेशन नहीं कराते हैं, तो फिर फिजिकल वेरिफिकेशन किया जाएगा और अब रजिस्ट्रेशन देर से मिलेगा, 30 डेज के अंदर जो होगा रजिस्ट्रेशन मिलेगा। ये बातें अब आपको समझ आ गई होंगी। तो अब जरा AMENDMENT की बात सुनिएगा। अब जो AMENDMENT हुई है वो आधार ऑथेंटिकेशन को लेकर के एक स्पेशल AMENDMENT जो है वो इन्होंने करी है। उन्होंने एक बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन के प्रोविजन जो है वो इंट्रोड्यूस किए हैं। बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन, अभी तक क्या होता था, आपका आधार ऑथेंटिकेशन होता था, अब इन्होंने बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन के प्रोविजन भी इंट्रोड्यूस कर दिया है। अब इसमें फर्क क्या है नॉर्मल आधार ऑथेंटिकेशन में हम बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन में? आपका जो नॉर्मल आधार ऑथेंटिकेशन होता है उसमें क्या होता है कि आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप साथ में अपना आधार जो है वो प्रोवाइड करते हैं, मतलब डॉक्यूमेंट्री ऑथेंटिकेशन होता है। लेकिन ये जो बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन होता है इसमें क्या होता है, इसमें आप जब रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेंगे और अगर आपके ऊपर बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन अप्लाई हो रहा है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको आधार ऑनलाइन देने से काम नहीं चलेगा। रेदर देन जीएसटी वालों ने अपना एक फैसिलिटेशन सेंटर बनाया होगा, आपको उस फैसिलिटेशन सेंटर पर जाकर के फिजिकल विजिट जो होगी वो करनी पड़ेगी।
आप उस सेंटर पर जाएंगे, फिजिकल विजिट करेंगे, वो सेंटर वाला बोलेगा अब आपका आधार ऑथेंटिकेशन हम बायोमेट्रिक बेस्ड जो होगा वो वेरीफाई करेंगे। कैसे? वो बेसिकली आपका थंब जो होगा ना वो एक मशीन के ऊपर लगाएंगे, उसके बेस पर जो होगा आपका आधार ऑथेंटिकेशन होगा। साथ में आपकी फोटोग्राफ भी जो होगी वो भी जो होगी वो ली जाएगी, और साथ में जो भी डॉक्यूमेंट आपको रजिस्ट्रेशन के लिए देने होते हैं आपको वो ओरिजिनल कॉपी भी लेकर के जानी होगी। फैसिलिटेशन सेंटर पर वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरीफाई किए जाएंगे और उसके बाद आपकी एप्लीकेशन कंप्लीशन का प्रोसेस होगा। तो मैं एक बार दोबारा दोहरा लेता हूं। एक होता है नॉर्मल आधार ऑथेंटिकेशन जिसमें सिंपली आधार का डॉक्यूमेंट ऑथेंटिकेशन हो गया, और बायोमेट्रिक में क्या होता है कि आपके बायोमेट्रिक ये थंब वगैरह का जो होगा वो वेरिफिकेशन होगा, तो उसके लिए आपको फिजिकल विजिट करनी पड़ेगी टू द फैसिलिटेशन सेंटर. तो अब इन्होंने बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन के प्रोविजन इंट्रोड्यूस कर दिए हैं, और इसमें उन्होंने बोला है कि अगर एक व्यक्ति रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहा है, वो व्यक्ति लायबल फॉर आधार ऑथेंटिकेशन है, अप्लाई करते टाइम उसने ये बोला मैं लायबल हूं और मैं आधार ऑथेंटिकेशन कराना चाहता हूं। अब उसने ये बोला, अब जब वो ये बोलेगा कि मैं आधार ऑथेंटिकेशन कराना चाहता हूं, तो जो पोर्टल होगी, portal based on certain risk parameter, certain analysis, वो जो होगी वो देखेगी कि जो व्यक्ति रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहा है, अगर पोर्टल ने बैकएंड पर जो भी मैकेनिज्म डिजाइन कर रखा है उसके हिसाब से उन्हें यह लगता है कि रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करने वाला व्यक्ति ये रिस्की है, ये रिस्की है, ये उस तरीके का व्यक्ति हो सकता है जो फेक इनवॉइसिंग वगैरह करने के लिए रजिस्ट्रेशन करा रहा हो। अगर उन्हें इस तरीके का कोई आइडिया लगा कि ये रिस्की है तो फिर वो उसको पोर्टल पर आइडेंटिफाई कर लेंगे और फिर उसको वो कम्युनिकेट कर दिया जाएगा, भाई साहब आपको जो होगा वो बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन के प्रोसेस में जाना पड़ेगा। और जब उसको ये कम्युनिकेशन किया जाएगा तो अब अकॉर्डिंगली उसे उस फैसिलिटेशन सेंटर पर जाकर के बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन के प्रोविजन कंप्लीट करने पड़ेंगे, तभी उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर जो होगा वो आगे बढ़ेगा। Are you okay with this? अच्छा, अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि रिस्की है ये वो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो बेटा उसके लिए पोर्टल जो होगी वो बैकएंड पर फैक्टर्स जो होगी वो बना करके चलेगी। कुछ फैक्टर्स मैं आपको बता देता हूं कि किस तरीके के फैक्टर्स जो है वो सोचेंगे। आप सभी जानते हैं जीएसटी वाले इस बात से बड़े परेशान है कि लोग फेक रजिस्ट्रेशन करा करके, ठीक है जी, फेक इनवॉइसिंग से फेक क्रेडिट पास ऑन करके गायब हो जाते हैं। तो उस चीज को कंट्रोल करने के पर्पज के लिए बेसिकली रजिस्ट्रेशन को गवर्नमेंट ने टाइम टू टाइम जो है वो कंट्रोल किया है। उन्होंने जब आधार ऑथेंटिकेशन इंट्रोड्यूस किया था तो वो भी इसी ऑब्जेक्टिव के साथ किया था, और आज जब वो biometric based Aadhaar authentication introduce कर रहे हैं तो वो भी उसी ऑब्जेक्टिव के साथ जो है वो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। अब उन्होंने क्या बोला कि अगर जो व्यक्ति रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहा है, अगर उसने उस एरिया में उसने अपनी जो लोकेशन बताई है ना कि वो कहां लोकेटेड है, जो एड्रेस बताया है, अगर वो वो जगह है जहां पर जीएसटी वालों की नॉलेज के हिसाब से वो एरिया सस्पिशियस है, होता है ना कुछ एरिया फेमस होते हैं गलत कामों के लिए, तो अगर उसने जो एड्रेस बताया वो उनको सस्पिशियस लगेगा तो फिर वो उस व्यक्ति को रिस्की एप्लीकेंट समझते हुए जो होगा वो आइडेंटिफाई कर लेंगे कि तुझे बायोमेट्रिक बेस्ड प्रोसेस में जाना है। दूसरा, जिस व्यक्ति ने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया है अगर उसकी एज बहुत ज्यादा है, मान लीजिए कोई 80 साल के अंकल है वो अप्लाई कर रहे हैं, तो अब वो ये सोचेंगे कि इस 80 साल के अंकल को अचानक क्या मतलब जरूरत पड़ी कि ये सप्लाई ऑफ गुड्स या सर्विस के बिजनेस में आ गए जो जीएसटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो age is also a suspicious factor, उसके बेसिस पर भी वो रिस्की एप्लीकेंट है, इस बात को आइडेंटिफाई कर लेंगे। ओके जी, अच्छा और सुनिएगा, अब कोई व्यक्ति है जो कि मान लीजिए एजेड नहीं है, नॉर्मल एज का है, 40-50 साल का है, उसने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया, उसने अपना पैन डिटेल दिया। अब जब जीएसटी की पोर्टल उसका पैन का वेरिफिकेशन कर रही है तो वेरिफिकेशन पर उन्हें पता चलता है ये पैन नंबर तो अभी हाल फिलहाल में लिया गया है, 10-12 दिन पहले ही लिया गया है। अब उन्होंने बोला अगर व्यक्ति 45 साल का था तो उसके पास तो पैन नंबर बहुत पहले का होना चाहिए था, अगर इसने 10-12 दिन पहले ही पैन नंबर लिया है तो इसका जरूर मतलब यह है कि इसने नया नया पैन नंबर लिया और वो सिर्फ इस पर्पज के लिए लिया है कि ये जीएसटी रजिस्ट्रेशन कराना चाहता है, तो ये भी एक सस्पिशियस का फैक्टर हो सकता है। मेरी बात समझ रहे हैं? तो इस तरीके के बेसिस पर वो रिस्की एप्लीकेंट जो होंगे वो उसको आइडेंटिफाई करेंगे। अच्छा, कई बार ऐसे भी हो सकता है एक व्यक्ति जो है वो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है और वो किसी दूसरे स्टेट में रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहा है। अगर ऐसा केस है वो व्यक्ति ऑलरेडी रजिस्टर्ड है और वो किसी दूसरे स्टेट में अप्लाई कर रहा है, तो फिर पोर्टल अगेन ये चेक करेगी जिस स्टेट में वो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है उस स्टेट में एज अ रजिस्टर्ड पर्सन उसके टैक्स कंप्लायंसेस का लेवल क्या है, क्या वो अपनी टैक्स की पेमेंट टाइमली कर रहा है, क्या जीएसटी आर थ्री बी उसकी टाइमली आ रही है। अगर उसकी पेमेंट सब कुछ प्रॉपर वगैरह हो रही है तो तो ठीक है, अगर उसकी जीएसटी आर थ्री बी का वहां डिफॉल्ट चल रहा है तो अगेन वो समझेंगे ये आदमी जो है वो रिस्की है, उस स्टेट में काम कर रहा है, ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है, पे नहीं कर रहा और स्टेट में भी रजिस्ट्रेशन लेने आ गया, तो इसको भी वो एज अ रिस्की एप्लीकेंट के तौर पर जो है वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो उनके पास बहुत सारे एनालिटिकल टूल है, आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वैसे ही है, तो उन सभी टूल्स को यूज करके वो देखेंगे कि ये रिस्की है या नहीं। अगर रिस्की लगा तो पोर्टल उसे अपने आप सेलेक्ट कर लेगी और उसे कम्युनिकेट कर दिया जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन जो होगा उसके लिए आपको बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन जो होगा वो करना पड़ेगा। व्यक्ति को अगर ये मैसेज मिलेगा फैसिलिटेशन सेंटर पर जाएगा, रिपीट कर रहा हूं, बायोमेट्रिक बेस्ड वेरिफिकेशन होगा, फोटोग्राफ भी ली जाएगी और जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी ओरिजिनल कॉपी का वेरिफिकेशन वहीं जो होगा वो किया जाएगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन का सबमिशन माना जाएगा। आई होप ये बात क्लियर है। यस। फिर उसके बाद इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, ये जो भी रिस्की एप्लीकेंट होगा जिसके ऊपर बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन अप्लाई हो गया होगा उसके लिए फर्दर उन्होंने ये चेंज किया है कि अब इस व्यक्ति की एप्लीकेशन सबमिट हो गई बायोमेट्रिक बेस्ड ऑथेंटिकेशन को लेकर के, फर्दर इसको जो रजिस्ट्रेशन दिया जाएगा वो प्रीमाइसिस की फिजिकल वेरिफिकेशन के बगैर नहीं दिया जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये आदमी हमें रिस्की लग रहा है, हमने बायोमेट्रिक बेस्ड वेरीफाई कर ही लिया, साथ ही में हम इसका फिजिकल वेरिफिकेशन भी करेंगे। ये बात बड़ी स्पेशल है। आज से पहले तक क्या होता था, जो व्यक्ति आधार ऑथेंटिकेशन करा लेता था उसका फिजिकल वेरिफिकेशन कभी भी नहीं होता था। बट अब चेंज क्या किया गया है, ये जो रिस्की एप्लीकेंट है जिसका बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन मैंडेटरी है, वो बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन करा भी लेगा तो भी उसका फिजिकल वेरिफिकेशन जो होगा वो मैंडेटरी रहेगा। और क्योंकि फिजिकल वेरिफिकेशन मैंडेटरी रहेगा तो ऑब्वियस सी बात है रजिस्ट्रेशन का ग्रांट जो होगा वो अब सेवन वर्किंग डेज में नहीं हो सकता। अब इस व्यक्ति को जो रजिस्ट्रेशन मिलेगा उसके लिए जो एप्लीकेबल टाइम लिमिट रहेगी वो थर्टी डेज की रहेगी। आई होप ये पॉइंट आपको समझ आ गया है। तो एक लाइन में अगर बोलूं तो समरी AMENDMENT ये हुई है, रूल आठ के रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर में AMENDMENT करके ये बात बोल दी गई है कि पोर्टल जो होगी एप्लीकेंट जो अप्लाई कर रहा होगा अगर वो उन्हें रिस्की लगेगा तो वो उसे आइडेंटिफाई करेगी एज रिस्की, फिर उसको वो बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन के प्रोसेस में डालेंगे और साथ में फिजिकल वेरिफिकेशन ऑफ प्रीमाइसेस भी जो होगा वो मैंडेटरी रहेगी।
ठीक है जी। अच्छा, अब अगली बात जरा ध्यान से सुनिएगा, ये जो बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन का प्रोसेस है, इससे गवर्नमेंट अपने आप को सेफगार्ड कर रही है कि जेन्युइन पर्सन ही रजिस्टर्ड हो। अब फॉर द टाइम बीइंग के लिए, लेकिन इस बात को ध्यान में रखिएगा, उन्होंने ये जो बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन का प्रोसेस है इसको अभी सिर्फ गुजरात स्टेट के लिए एप्लीकेबल कराया है। In any other state or union territory this biometric based provision is not applicable. Government का ऐसा मानना है कि इसे वो स्टेजेस वाइज जो होगा वो इंप्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहली टेस्टिंग वो गुजरात में कर रहे हैं, लेटर ऑन ये इसे सब स्टेजेस में जो होगा वो अप्लाई कर देंगे। तो अगर आप दिल्ली में अप्लाई कर रहे हो दिल्ली के रजिस्ट्रेशन के लिए तो आपको कहीं बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन नहीं आएगा, बट अगर आप गुजरात में अप्लाई कर रहे हो तो वहां पर ये बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन का प्रोसेस आ सकता है अगर आप एज अ रिस्की एप्लीकेंट वहां पर आइडेंटिफाई किए गए हैं। I hope this is clear to everyone. तो ये हमारे पास रूल नंबर आठ रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर की AMENDMENT है। अब रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर में एक और छोटी सी AMENDMENT जो हुई है वो हुई है रूल नंबर ट्वेल्व में। अब रूल नंबर ट्वेल्व क्या था ये आप लोगों को याद भी नहीं होगा बिकॉज ये कुछ खास इंपॉर्टेंट भी नहीं था। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, रूल नंबर ट्वेल्व जो था ये बेसिकली बात करता था कि जीएसटी में अगर किसी पर्सन को as a tax deductor registration कराना पड़ा या as a tax collector registration कराना पड़ा तो उसको क्या प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, उसके लिए रूल नंबर ट्वेल्व था। रूल नंबर आठ जो था वो नॉर्मल सप्लाईज के लिए था, बट अगर कोई एज अ टैक्स डिडक्टर या as a tax collector registration कराएंगे तो उसके लिए हमारे पास था रूल नंबर ट्वेल्व। ऑब्वियस सी बात है रजिस्ट्रेशन का फॉर्म वगैरह जो है वो डिफरेंट हो जाएगा। अच्छा, अब इस रूल नंबर ट्वेल्व में उन लोगों को लेकर के ये कहा गया था कि वो रजिस्ट्रेशन कैसे कराएंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे दिया जाएगा। अब इन लोगों को लेकर के लेकिन एक दिक्कत ये थी कि रूल नंबर ट्वेल्व इनको रजिस्ट्रेशन कराने के बारे में तो बात करता था, लेकिन अगर इनमें से कोई व्यक्ति बाद में अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल कराना चाहे तो इनको रजिस्ट्रेशन कैंसिल कराने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस बात को लेकर के जीएसटी में कोई इनेबलिंग प्रोविजंस नहीं थे। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। नॉर्मल व्यक्ति रजिस्ट्रेशन कैसे कराएगा उसका प्रोसीजर भी था, और वो अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल कैसे कराएगा उसका प्रोसीजर भी था। टैक्स डिडक्टर को लेकर के वो रजिस्ट्रेशन कैसे कराएंगे वो प्रोसीजर तो था, पर कल जरूरत पड़ी तो क्या वो अपना कैंसिल कर सकते हैं, इस बात को लेकर के कोई इनेबलिंग प्रोविजन नहीं थे, जो डेफिनेटली एक डिफॉल्ट की बात थी। तो गवर्नमेंट ने अब वो चीज टेक केयर कर लिया और रूल नंबर ट्वेल्व में AMENDMENT करके वहां उन्होंने ये प्रोविजन इंसर्ट कर दिया है कि अगर कोई व्यक्ति टैक्स डिडक्टर टैक्स कलेक्टर अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल कराना चाहता है तो वो कैंसिलेशन एप्लीकेशन जो है वो दे सकता है। ठीक है, तो this is a minor amendment. Main amendment आपकी रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर की है, वो मैंने आपको बता दी है। चलिए जी, रजिस्ट्रेशन वाली बात कंप्लीट हो जाती है। फिर इसके बाद बात करते हैं अगला चैप्टर जिसमें AMENDMENT है। अगला चैप्टर जिसमें AMENDMENT है that is refunds under GST. Refund under GST, refund को लेकर के कहने की जरूरत नहीं, इंपॉर्टेंट चैप्टर है। रिफंड की तो हमने आपके साथ पूरा डिटेल डिस्कशन कर रखा है, डिटेल रिविजनरी वीडियो भी दे रखी है। अब इसमें जो एक AMENDMENT हुई है वो स्टैंड अलोन AMENDMENT है, ठीक है, आप उसको इंडिपेंडेंट बेसिस पर जो है वो पढ़ सकते हैं। AMENDMENT क्या है मैं आपको बताता हूं, बड़ी सिंपल सी AMENDMENT हुई है। अब मान लीजिए there is a बिल्डर, ठीक है, उसके पास एक बायर आया, ठीक है, और वो उस बिल्डर से जो है लेट्स सपोज एक प्रॉपर्टी जो है इमूवेबल प्रॉपर्टी जो है वो परचेज कर रहा है and property is under construction. तो बिल्डर की तरफ से इस बायर को क्या कर दिया गया, sale of under construction property, जिसका कंसिडरेशन बिल्डर ने चार्ज किया है थ्री करोड़ प्लस जीएसटी। आपको याद ही होगा अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी को सप्लाई ऑफ सर्विस की एक्टिविटी माना जाता है। अच्छा, बिल्डर ने जब इसे बोला जी ये प्रॉपर्टी जो होगी अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसका तीन करोड़ प्लस जीएसटी में आपको मिलेगी, तो अब ये तीन करोड़ की आप पेमेंट कैसे करोगे, तो उन्होंने लेट्स सपोज इनको पांच एनुअल इंस्टॉलमेंट बता दी कि बुकिंग के टाइम पर साठ लाख दे दो, बाकी चार एनुअल इंस्टॉलमेंट आपकी और जाएगी, और हर इंस्टॉलमेंट के साथ उसका कॉरेस्पॉन्डिंग जीएसटी जो होगा वो आपको साथ में बिल्डर जो होगा वो चार्ज करेगा। ठीक है, अब बिल्डर ने बायर के साथ ये कॉन्ट्रैक्ट कर दिया। अब इस बायर ने let's suppose booking amount पे कर दिया, इंस्टॉलमेंट की बात आई तो उसने पहली इंस्टॉलमेंट भी पे कर दी। आप जो कंस्ट्रक्शन थी वो अभी प्रोग्रेस में थी, ठीक है। अब इन बिटवीन क्या हुआ, बुकिंग अमाउंट पेड हो गया, पहली इंस्टॉलमेंट पेड हो गई, उसके बाद बिल्डर जो है वो बायर को ये कहता है इस प्रोजेक्ट के लिए हमें जो रिक्विजिट क्लियरेंस चाहिए थी वो हमें नहीं मिली है, इस वजह से हम आपको अब हमें ये प्रोजेक्ट रोकना पड़ेगा, ये प्रोजेक्ट हम नहीं कर पाएंगे, तो आपका ये जो कॉन्ट्रैक्ट हमारे साथ था कि हम आपको ये देने वाले थे इमूवेबल प्रॉपर्टी, इसको हम कैंसिल कर रहे हैं। बायर बोलता है बट मैंने आपको पैसे दिया, बोले जी वो पैसा हम आपको वापसी लौटा रहे हैं, बट क्योंकि क्लियरेंसेस नहीं मिली है तो फिर हम इस कॉन्ट्रैक्ट को प्रोसीड ही नहीं कर सकते हैं, तो ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल है, अब वो प्रोजेक्ट नहीं चलेगा, आपने जो भी पैसा दिया था वो जो होगा वो वापस कर दिया जाएगा। तो बायर ने लेट्स सपोज अभी इनको कितना दिया था, साठ लाख का बुकिंग अमाउंट एंड इंस्टॉलमेंट का अमाउंट। तो बिल्डर कह रहे हैं जी ये आपको 120 लैक्स प्लस जीएसटी जो होगा, जो भी आपने दिया था ये मैं आपको वापसी कर दूंगा। अच्छा, आप ध्यान दीजिएगा, बिल्डर को जब बाहर से पैसा आया था ये तो 120 लैक्स प्लस जीएसटी आया था, जीएसटी तो बिल्डर ने गवर्नमेंट को दे दिया होगा, बिल्डर ने अपने पास सिर्फ कितना रखा होगा 120 लैक्स। बट बिल्डर फिर भी इस बार को कह रहा है कि मैं आपको आपका सारा पैसा लौटाऊंगा फॉर द सिंपल रीजन कि मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं एक क्रेडिट नोट इशू कर लूंगा जीएसटी में सेक्शन 34 के हिसाब से, क्रेडिट नोट इशू कर दूंगा इस पूरे अमाउंट का, आपको मैं पूरा पैसा दे दूंगा, और जो जीएसटी मैंने पे किया था उस जीएसटी की मुझे गवर्नमेंट की तरफ से जो होगी वो एडजस्टमेंट मिल जाएगी। आप सभी को पता है कि सप्लायर अपना क्रेडिट नोट के बेस पर क्रेडिट नोट इशू करके जो ऑलरेडी जीएसटी पे किया होता है उसकी अपनी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में आगे एडजस्टमेंट क्लेम कर सकता है। सो फार सो गुड। अभी सिचुएशन में कुछ भी टेक्निकल बात मैंने आपसे नहीं बोली है, नॉर्मल ऐसे ही होगा। बिल्डर सप्लाई ऑफ सर्विस की बात कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया, पैसा वो क्रेडिट नोट इशू करके रिटर्न कर देता है और गवर्नमेंट से जो है वो एडजस्टमेंट क्लेम कर लेता है। अब इस कहानी में टेक्निकल पहलू क्या आ रहा था जरा उस पर ध्यान से देना। मान लीजिए जब ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुआ और बायर को पैसे लौटाने की बारी आई, ध्यान से सुनना, जब ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुआ और बायर को पैसे लौटाने की बारी आई तो उस समय हुआ क्या, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होने के टाइम पर जो क्रेडिट नोट इशू करने की टाइम लिमिट सेक्शन 34 में दी हुई है वो ऑलरेडी एक्सपायर हो चुकी है। रिकलेक्ट करेंगे सेक्शन 34 में there was a time limit कि आप किसी सप्लाई के रिस्पेक्ट में इतने टाइम तक ही है क्रेडिट नोट इशू कर सकते हैं कि आपको एडजस्टमेंट मिलेगी।
अब अगर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होने के टाइम पर क्रेडिट नोट इशू करने की टाइम लिमिट ऑलरेडी जा चुकी है तो अब बिल्डर क्रेडिट नोट इशू करके कोई एडजस्टमेंट क्लेम नहीं कर सकता। अब इस केस में बिल्डर को दिक्कत आएगी, बिल्डर बोलेगा देखो अब गवर्नमेंट से तो मुझे कोई एडजस्टमेंट मिलेगी नहीं, तो अब बिल्डर बायर को यह कह रहे हैं कि अब मैं तुम्हें पैसा तो वापस करूंगा, लेकिन मैं तुम्हें सिर्फ 120 लैक्स जो है वो वापस करूंगा, मैं तुम्हें जीएसटी का कंपोनेंट जो होगा वो वापस नहीं करूंगा। अब ये जो बायर है, ये बायर बिल्डर को ये कहता है भाई सुनो, जब आपने हमको सप्लाई ऑफ सर्विस अल्टीमेटली करके दी ही नहीं है तो आप हमें पूरा पैसा वापस करो। जहां तक जीएसटी की बात है जो आपने गवर्नमेंट को दिया था, आप हमें पूरा पैसा लौटाओ। गवर्नमेंट को जाकर के बोलो कि आपने सप्लाई करी नहीं और आप जीएसटी का कंपोनेंट जो है वो गवर्नमेंट से रिफंड लो सेक्शन 54 में जाकर के। क्रेडिट नोट नहीं इशू कर पा रहे, कोई बात नहीं, आप गवर्नमेंट के पास जाकर के रिफंड लो। टेक्निकली तो बायर बिल्कुल सही कह रहा है, बट यहां मैं आपको बताऊंगा जिस बायर ने बिल्डर से जनरली इस तरीके से फ्लैट वगैरह खरीदे होते हैं उन बायर को जीएसटी की टेक्निकल नॉलेज थोड़ी ना होती है। तो उनको तो बिल्डर ने सिंपल सा समझा दिया कि भाई ये 120 लाख रुपीस ले जा, जीएसटी तो गवर्नमेंट को चला गया, मैं ये जीएसटी जो होगा वो तुझे वापस नहीं करूंगा। अब बायर बोला कि जीएसटी क्यों वापस नहीं करोगे, तो बिल्डर ने उसे उल्टा समझा दिया, उसने बोला कि देख मेरी बात सुन, जीएसटी गवर्नमेंट को चला गया, अब अगर मैं गवर्नमेंट से जीएसटी वापस लेने जाऊंगा तो मेरे टाइम एंड एफर्ट्स अननेसेसरी के लगेंगे, मैं नहीं जा रहा। अब सुन, मैं तुझे 120 लैक्स दे रहा हूं, जीएसटी गवर्नमेंट की जेब में जा रखा है, तू जाके गवर्नमेंट से जो है वो जीएसटी का रिफंड ले ले। मतलब बिल्डर इन सिंपल वर्ड उससे क्या कह रहा है कि देखो अगर क्रेडिट नोट इशू करके एडजस्टमेंट मिलने की बात होती तो तो मैं अपने एंड पर कर लेता, क्योंकि उसमें मुझे कोई टेक्निकल काम नहीं करना था, क्रेडिट नोट इशू करना था और ऑटो एडजस्टमेंट क्लेम करनी थी। बट रिफंड लेने के लिए तो मुझे बहुत सारा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, फिर मुझे प्रोफेशनल की भी मदद लेनी पड़ेगी, वहां मेरा खर्चा होगा, तो मैं उस खर्चे को नहीं करना चाहता। मैंने तेरा 120 लाख दे दिया, जीएसटी गवर्नमेंट के पास है, तू जाके गवर्नमेंट से जो है अपना जीएसटी रिफंड क्लेम ले ले। अब इंटरेस्टिंग बात यह आई, अब ये जो बायर था इन्होंने कहा अच्छा चलो ठीक है जी, आप बिल्डर से तो ज्यादा बहस कर ही नहीं सकते, आप सभी जानते हैं बिल्डर वैसे भी अपना दबंग आदमी होते हैं। तो बायर ने बोला ठीक है भाई 120 लैक्स आ गया, ये भी बड़ी बात है, जीएसटी को मैं देखूंगा। अब ये बाहर गया किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास और चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास जाकर के ये बाहर बोला जी हमारा वो जीएसटी कंपोनेंट ऐसे ऐसे जो है वो हमें वापसी चाहिए, तो आप जो है वो हमारा रिफंड क्लेम जो है वो सबमिट कर दे, आपकी प्रोफेशनल सर्विसेज का जो भी पैसा होगा वो हम आपको दे देंगे। अब जो चार्टर्ड अकाउंटेंट जिसके पास ये बाहर गया था उसने बाहर को एक बात बोली, उसने बोला भाई आ, देखो जीएसटी तुम्हारी जेब से बिल्डर ने लेकर के गवर्नमेंट को दिया है, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया तो गवर्नमेंट को कायदे से तो ये वापस करना चाहिए, बट चार्टर्ड अकाउंटेंट बोल रहे, जरा ध्यान से सुनिएगा, उसने बोला था कि बाहर आ, आपको मैं जो बता रहा हूं आपको ये सुनकर दुख तो पहुंचेगा, बट हकीकत की बात यह है कि आप जो है वो रिफंड क्लेम नहीं कर सकते, आप जो है रिफंड क्लेम नहीं कर सकते। बात बोला मैं रिफंड क्लेम क्यों नहीं कर सकता, तो उन्होंने बोला क्योंकि आप अनरजिस्टर्ड पर्सन है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आप क्या है, अनरजिस्टर्ड पर्सन है।
तो बायर जिस प्रोफेशनल के पास गया था उसने बायर को सिंपल रीजन क्या दिया जी, आपको रिफंड नहीं मिलेगा और सिंपली इस वजह से नहीं मिलेगा क्योंकि आप अनरजिस्टर्ड पर्सन है। बायर बोला इससे क्या लेना देना, तुम रिफंड के लिए अप्लाई करो। उन्होंने बोला जी हमारी जो पोर्टल है जीएसटी की पोर्टल, वो रिफंड एप्लीकेशन सिर्फ लेती ही उस व्यक्ति की है जो कि रजिस्टर्ड होता है। अनरजिस्टर्ड पर्सन की रिफंड एप्लीकेशन सबमिट करने का कोई प्रोविजन जीएसटी पोर्टल पर है ही नहीं। जो बात बताऊंगा बड़ी यूनिक बात बताऊंगा, आप जरा ध्यान से सुनिएगा। अच्छा, अब जो प्रोफेशनल था उसने बोला जी अनरजिस्टर्ड पर्सन हो तो आपकी तो एप्लीकेशन पोर्टल लेगी ही नहीं। बायर ने बोला अच्छा एक बार बताओ ये पोर्टल नहीं लेगी या लॉ ने भी वैसे बना कर रखा है कि रिफंड सिर्फ रजिस्टर्ड पर्सन को ही मिलेगा। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट ने उठा करके अपना लॉ देखा। अब रिफंड के लिए हमारे पास गवर्निंग सेक्शन क्या था, सेक्शन 54, जो मैं बोलूंगा बहुत कम लोग शायद इसे इमीडिएट करेक्ट कर पाएंगे, लेकिन करिएगा, सुनिएगा क्योंकि बहुत अच्छी AMENDMENT है। अब चार्टर्ड अकाउंटेंट ने खोल, खोला अपना बेयर एक्ट, बेयर एक्ट खोल के जब उसने सेक्शन 54 देखा तो सेक्शन 54 करता था any person may claim refund. ध्यान से सुनिएगा, सेक्शन 54 में लिखा था any person may claim the refund, वहां कहीं ऐसा नहीं लिखा हुआ था सिर्फ रजिस्टर्ड पर्सन may claim the refund. तो अब चार्टर्ड अकाउंटेंट बोला देखो सेक्शन 54 के हिसाब से तो एनी पर्सन रजिस्टर्ड हो अनरजिस्टर्ड पर्सन हो वो रिफंड क्लेम कर सकता है अगर जिस रिफंड को वो क्लेम कर रहा है वो उसकी जेब से गया हुआ है। लेकिन दिक्कत यह है पोर्टल प्रैक्टिकली रिफंड एप्लीकेशन लेती ही रजिस्टर्ड पर्सन की है। तो अब ये जो बायर्स थे इन्होंने गवर्नमेंट को रिप्रेजेंटेशन दिया, उन्होंने बोला जी लॉ के हिसाब से तो कोई भी पर्सन रिफंड क्लेम कर सकता है, आपने पोर्टल ऐसी बना रखी है कि सिर्फ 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 रजिस्टर्ड पर्सन को ही रिफंड के लिए वो क्लेम करना अलाउ करती है, तो ये बात तो गलत है। और ये सिचुएशन आजकल बड़ी फ्रीक्वेंट हो रही है बिकॉज बहुत सारे बिल्डर जो है वो डिफॉल्ट कर रहे हैं, तो होता भी यहाँ पर जीएसटी सब्सटेंशियल है। तो बहुत रिप्रेजेंटेशन गवर्नमेंट को दी गई, भाई आप जो है पोर्टल पर अनरजिस्टर्ड पर्सन भी सिचुएशन में रिफंड क्लेम कर सके, ऐसा आप मतलब उसको एंटरटेन करो। तो गवर्नमेंट ने उनकी बात सुनी, बहुत ही वेलकम AMENDMENT हुई है और उन्होंने अब पोर्टल में नेसेसरी चेंजेस किए हैं जहां पर एक अनरजिस्टर्ड पर्सन भी जो है वो रिफंड के लिए जो है वो अप्लाई कर सकता है। एक अनरजिस्टर्ड पर्सन जो है वो भी रिफंड के लिए अप्लाई कर सकता है। मेरी बात आप समझ रहे हो, पोर्टल में नेसेसरी चेंज कर दिए गए हैं। दोबारा दोहरा रहा हूं, लॉ के हिसाब से अनरजिस्टर्ड पर्सन वैसे ही रिफंड क्लेम कर सकता था, बट पोर्टल का इशू था तो अब उन्होंने पोर्टल की फंक्शनैलिटी में चेंज किया है। अब अनरजिस्टर्ड पर्सन जो है वो भी रिफंड के लिए जो है वो अप्लाई कर सकता है। मेरी बात क्लियर हो गई। अच्छा, अब अनरजिस्टर्ड पर्सन जब रिफंड के लिए अप्लाई करेगा तो वो करेगा कैसे, उसके लिए उसके लिए उन्होंने अब ये बोला जी देखो आपको जीएसटी के एंगल से रजिस्ट्रेशन नहीं लेना, बट पोर्टल में जब आप रिफंड के लिए अप्लाई कराओगे तो आपको एज एन अनरजिस्टर्ड पर्सन के तौर पर एक टेम्परेरी कैटेगरी का रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। मतलब आप सप्लायर नहीं बन जाओगे, सिर्फ रिफंड के एंगल से पोर्टल आपका डाटाबेस मेंटेन करेगी, तो उस एंगल से आपको जो होगा एक स्पेशल कैटेगरी हमने अलग से तैयार कर दिया, उस कैटेगरी में आप एक टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन कराओगे जिसमें आपका आधार ऑथेंटिकेशन भी हम साथ में करेंगे और फिर हम आपको जो होगा वो दे देंगे। बाहर को उसमें कोई तकलीफ नहीं है, उसने बोला वो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पोर्टल पर आप रजिस्ट्रेशन कराने को बोलोगे मैं करा लूंगा, मेरी उससे कोई जीएसटी लाइबिलिटी थोड़ी ना बन रही है, तो मैं रिफंड के पर्पज के लिए वो रजिस्ट्रेशन करा लूंगा। क्या आपको ये बात समझ में आती है? यस। अब और सुनो और क्या हुई है, ये तो ही पोर्टल की फंक्शनैलिटी की डेवलपमेंट की बात। अब लो की AMENDMENT समझो, लो की AMENDMENT क्या हुई है। अब जब इस तरीके की सिचुएशन में ये लोग रिफंड क्लेम करने के लिए जाएंगे तो डेफिनेटली रिफंड एप्लीकेशन जब भी, भी सबमिट होती है तो उसके साथ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अटैच करने होते हैं। तो बात आई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट की, तो इन लोगों को क्या सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे, उस बात को लेकर के AMENDMENT की गई है। रूल 89 सब रूल 2 वो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट की बात करता था, उसमें चेंज किया गया है और उसमें बताया गया है कि ये बिल्डर वाली जो सिचुएशन है, इस सिचुएशन में अगर कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन आया तो फिर उसे क्या क्या सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो होंगे वो साथ में देने पड़ेंगे। उनकी चर्चा हम करेंगे बाद में, डिटेल डिस्कशन जब AMENDMENT का करेंगे। पहले एरिया ऑफ AMENDMENT समझ में आ गया। स्टैंड अलोन AMENDMENT है कि पहले ऐसी सिचुएशन जहां पर कॉन्ट्रैक्ट हुआ सप्लायर ऑफ सर्विस का, ठीक है, जीएसटी पे कर दिया गया, बट वो कॉन्ट्रैक्ट बाद में कैंसिल हो गया, बाद में कैंसिल हो गया और कैंसिल हो जाने के बाद जीएसटी के रिफंड का इशू बना, क्रेडिट नोट की टाइम लिमिट जा चुकी है और कॉन्सर्न जो सप्लायर है वो रिफंड प्रोसीजर फॉलो करने में इंटरेस्टेड नहीं है, बायर को वो कह रहा है। तो ऐसे सिचुएशन को हैंडल करने के लिए बेसिकली अब उन्होंने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट की AMENDMENT जो है वो रूल 89(2 में कर दी है। Are you comfortable with this? चलिए अब कुछ बातें जो आपको ध्यान में रखनी है वो सुनिएगा। सर क्या ये AMENDMENT सिर्फ ये पर्टिकुलर एग्जाम्पल जो आपने बिल्डर स्पेसिफिक दिया है इसी के लिए है या किसी और सिचुएशन में भी अप्लाई होगा? तो ध्यान से सुन लीजिएगा। उन्होंने बिल्डर की वजह से AMENDMENT करी है, बट AMENDMENT को सिर्फ बिल्डर तक रेस्ट्रिक्टेड नहीं रखा है। उन्होंने कहा है कि कभी भी, उन्होंने कहा है कि अगर कभी भी बात आई सप्लाई की जिसमें कॉन्ट्रैक्ट हुआ लेकिन वो कॉन्ट्रैक्ट बाद में कैंसिल हो गया, ध्यान से सुनिएगा, उन्होंने इसे सिर्फ बिल्डर तक रेस्ट्रिक्टेड नहीं रखा है। उन्होंने कहा है कि अगर कभी भी बात आई किसी भी तरीके की सप्लाई ऑफ सर्विस की जिसमें कॉन्ट्रैक्ट हुआ बट बाद में कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया, तो फिर उस सिचुएशन में, उस सिचुएशन में ये जो हमने AMENDMENT करी है ये आपकी एप्लीकेबल रहेगी। Are you okay with this? अच्छा, कुछ बातें इसमें जो आपको ध्यान में रखनी है, वैसे मैं डिटेल एनालिसिस भी बोलूंगा। AMENDMENT उन्होंने सिर्फ सर्विस के एंगल से करी है, उन्होंने गुड्स के एंगल से ऐसी कोई AMENDMENT नहीं करी, क्योंकि गुड्स के केस में तो क्या होगा, अगर क्रेडिट नोट की टाइम लिमिट जा भी चुकी होगी तो बाहर जो होगा वो गुड्स वापस सप्लाई कर देगा, यस और नो, उस तरीके का उन्होंने विजुअलाइजेशन लिया है। ये सिर्फ सर्विस स्पेसिफिक AMENDMENT उन्होंने करी है, ये बात ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा दूसरी बात जो आपको ध्यान में रखनी है, उन्होंने, उन्होंने जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट की स्टोरी इंट्रोड्यूस करी है वो सिर्फ इस कहानी के लिए करी है जहां पर, जहां पर अनरजिस्टर्ड पर्सन जो है वो रिफंड क्लेम करने के लिए आ रहा है बिकॉज कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल्ड हो गया, सप्लाई ऑफ सर्विस एक्चुअल में हुई ही नहीं। अगर कोई अदर रीजन हो, अदर रीजन हो, उसमें कोई बायर रिफंड क्लेम करने के लिए आना चाहे, इन द सेंस की अगर मान लीजिए केस ये हो कि बिल्डर ने ज्यादा रेट से जीएसटी लगा दिया था जो बायर को पता चला और बायर कह रहा है कि मुझे उस चीज का रिफंड दे दो, तो उस तरीके की सिचुएशन को उन्होंने अभी भी जो है वो लॉ में जो है वो कवर नहीं किया है, जो मुझे लगता है उन्हें करना चाहिए। तो अभी जो AMENDMENT हुई है वो बेसिकली सिचुएशन स्पेसिफिक AMENDMENT है। दोबारा दो देता हूं, सिचुएशन स्पेसिफिक AMENDMENT क्या है, सिर्फ सर्विस की बात है। और सर्विस में कौन सी सिचुएशन, जहां कॉन्ट्रैक्ट हुआ लेकिन वो कॉन्ट्रैक्ट बाद में कैंसिल हो गया, तो उस केस में जो अनरजिस्टर्ड पर्सन है वो रूल 89(2 में जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट बताए गए हैं उनको लेकर के अप्लाई कर सकता है और पोर्टल में भी AMENDMENT कर दी गई है। आई होप ये बात आप सबको समझ में आ जाती है। इसको आप स्टैंड अलोन बेसिस पर पढ़ के जाएंगे तो आप अपना रिफंड का चैप्टर जो भी ऑलरेडी पढ़ रखा है उसको आप कंप्लीटली रिवाइज करके रख सकते हैं। ये स्टैंड अलोन बेसिस पर AMENDMENT अलग से चलेगी। फिर उसके बाद अगली AMENDMENT का जो एरिया है वो है आपका demand and recovery. Demand and recovery of course is a very very important chapter for your examination. अब इसमें क्या AMENDMENT हुई है इसको जरा ध्यान से सुनिएगा। डिमांड एंड रिकवरी आपको याद होगा, डिमांड एंड रिकवरी इसमें हमने बेसिकली प्रिंसिपली बात करी थी सेक्शन 73, 74, 73 बोनाफाइड केसेस में ऑफिसर डिमांड करता है एंड 74 मेलाफाइड केसेस में ऑफिसर डिमांड करता है। अब आपको याद आता होगा 73, 74 ऑफिसर कुछ भी लगाए उसको सेक्शन 75 में बताई गई कुछ बेसिक बातों का ध्यान में रखना होता है। अब सेक्शन 75 में हमने एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोविजन पढ़ा था, जो बोलूंगा जरा ध्यान से सुनिएगा, अटेंशन लीजिएगा। सेक्शन 75 में आपने सब सेक्शन 12 पढ़ा था, उसमें हमने ये पढ़ा था कि अगर कभी किसी व्यक्ति के द्वारा जीएसटीआर 1 में जो सप्लाई डिक्लेयर की जाती है, जीएसटीआर 1 में जो सप्लाई डिक्लेयर की जाती है, लेट्स सपोज वो है 50 लाख, लेकिन वो जब अपनी रिटर्न फाइल करता है तो रिटर्न फाइल करते टाइम वो अपनी जो आउटवर्ड सप्लाई शो करता है वो सिर्फ शो करता है 40 लैक्स और सिर्फ 40 लैक्स के ऊपर टैक्स की पेमेंट करता है। दोबारा दोहराऊं, उसने अपना जीएसटीआर 1 फाइल किया, स्टेटमेंट ऑफ आउटवर्ड सप्लाई, उसमें तो उसने कहा कि उसकी सेल हुई है 50 लाख की, ठीक है, 50 लाख की, लेकिन जब उसने अपनी जीएसटीआर 3 भी फाइल करी तो उसने वहां पर टैक्स जो है वो सिर्फ 40 लैक्स की सप्लाई डिक्लेयर करते हुए पे किया। कहने का मतलब जीएसटीआर 1 में 10 लाख की सप्लाई ऐसी थी जो उसने कहीं उसने करी है लेकिन उसका टैक्स उसने अपनी रिटर्न में जो है वो पे नहीं किया। There is a mismatch between GSTR 1 versus GSTR 3B। अब आपको याद आता होगा 75 12 में हमने एक AMENDMENT पढ़ी थी जो कि पिछले कुछ सालों में हुई थी, जिसमें उन्होंने ये बोला था कि जीएसटीआर 1 में आप जो सप्लाई डिक्लेयर करेंगे उस सप्लाई पर जो टैक्स लायबिलिटी बनेगी वो आपकी सेल्फ असेस टैक्स लायबिलिटी जो होगी वो मानी जाएगी। और अगर आपने जीएसटीआर 3B में उस सेल्फ असेस टैक्स लायबिलिटी का प्रॉपर टैक्स पे नहीं किया है तो जो कुछ रह गया है वो basically self assess tax unpaid माना जाएगा और उसको ऑफिसर जो होगा वो डायरेक्टली आपसे रिकवर करेगा, उसका किसी तरीके का कोई एडजुडिकेशन 73 74 के शोकॉज नोटिस इशू करके नहीं किया जाएगा। मतलब यहां जो 10 लाख की सप्लाई का मिसमैच है, ठीक है ना जी, 10 लाख की सप्लाई का जो मिसमैच है उसकी जो भी जीएसटी लायबिलिटी बनती होगी ऑफिसर के पास ये पावर रहेगी कि वो उसकी डायरेक्टली आपके अगेंस्ट जो है वो रिकवरी कर ले, उसका किसी तरीके का 73 74 में वो शोकॉज नोटिस भेज के आपसे वो कुछ भी नहीं पूछेगा। ये प्रोविजन उन्होंने जो थे वो रिसेंट में इंट्रोड्यूस किए थे। बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये एक इंपॉर्टेंट AMENDMENT है। अब 75 12 जब ये कह देता था जीएसटीआर 1 की लायबिलिटी भी सेल्फ असेस लायबिलिटी अनपेड मानी जाएगी जो कि डायरेक्टली रिकवरेबल रहेगी, तो इस बात को लेकर के बहुत लोगों ने जो थे वो ऑब्जेक्शन दिए थे। आपको याद होगा हमने बहुत डिटेल में डिस्कशन किया था, जुडिशरी में मामला गया था, लोगों का यह कहना था कि अगर जीएसटीआर वन में कुछ एक्स्ट्रा डिक्लेयर है तो ठीक है, कोई बात नहीं, एक्स्ट्रा डिक्लेयर है, आप उसके रिस्पेक्ट में हमसे पूछो तो सही, ऐसा थोड़ी ना होगा आप डायरेक्टली उठा करके जो है वो रिकवरी कर दो। फिर आपको याद होगा मैंने ये बताया था सीबीआईसी की तरफ से फिर एक इंस्ट्रक्शन इशू की गई थी जिसमें उन्होंने बताया था कि भाई साहब अगर कभी ऐसा हो मिसमैच है तो रिकवरी एनफोर्स करने से पहले एक बार आप उससे बातचीत तो कर लेना कि क्या वजह है, किस वजह से ये मिसमैच है। तो कोर्ट में ये डिसीजंस आए थे जिसके पर्सुएंस में सीबीआईसी ने इंस्ट्रक्शन भी इशू करी थी। अब लॉ ने क्या काम किया है, जो काम पहले इंस्ट्रक्शन में किया गया था अब उस काम को इंस्ट्रक्शन की बजाय लॉ में जो है वो रूल की फॉर्म में जो है वो इंसर्ट कर दिया गया है। रूल 88C करके एक नया रूल जो है वो इंसर्ट किया गया है। रूल 88C, रूल 88C करके एक नया रूल इंसर्ट किया गया और ये नया जो रूल है ये सिंपली ये कहता है कि अगर कभी जीएसटीआर 1 और जीएसटीआर 3B में मिसमैच है, मिसमैच कैसा, जीएसटीआर 1 में आपने आउटवर्ड सप्लाई ज्यादा बताई है लेकिन टैक्स कम का पे किया है, तो जो शॉर्ट सप्लाई रह गई जिसका टैक्स आपने पे नहीं किया है उसको ऑफिसर कैसे हैंडल करेगा, 88C ने बेसिकली वो प्रोसीजर लिख करके दिया है और बड़ा सिंपल सा प्रोसीजर है, सुनिएगा अभी। वो ये कहता है कि अगर ऐसा कुछ होगा तो ऑफिसर के द्वारा उस व्यक्ति को ई कम्युनिकेशन किया जाएगा कि भाई साहब ये अनपेड लायबिलिटी आपकी बनती है। अब वो जो अनपेड लायबिलिटी बनती है उसके रिस्पेक्ट में ऑफिसर आपको बोलेगा हमने आपको कम्युनिकेट कर दिया है, अब अगले सात दिनों में या तो आप ये टैक्स पे कर दो, और अगर आपको लगता है कि ये टैक्स पे नहीं बनता तो ये डिफरेंस का रीजन क्या है वो आकर के हमें जस्टिफिकेशन दे दो। तो हम आपको दो ऑप्शन दे रहे हैं, या तो लायबिलिटी बनती होगी पे कर दो, और अगर लायबिलिटी नहीं बनती ये मिसमैच किसी और रीजन की वजह से तो वो आकर के हमें आप जस्टिफिकेशन दे दो। अब पर्सन को कॉरेस्पॉन्डिंगली जाकर के दोनों में से एक काम करना है, या तो वो जस्टिफाई कर दे मिसमैच किस वजह से है तो भी काम चल जाएगा, फिर ऑफिसर कुछ नहीं करेगा, और अगर वो जस्टिफाई नहीं कर देता है तो फिर वो अपनी लायबिलिटी की जो है वो पेमेंट कर दे। और अगर हमने आपको कम्युनिकेशन कर दिया, आप दोनों में से कुछ भी नहीं करते हो, ना तो आप जस्टिफाई करते हो ना ही आप पे करते हो, तो फिर ऑफिसर के पास ये पावर रहेगी कि वो आपके अगेंस्ट रिकवरी जो होगा वो एनफोर्स कर देगा। उसने आपको प्रॉपर इंटीमेशन दे दिया, आपसे पूछ भी लिया, आपने अगर अभी भी इशू रिजॉल्व नहीं किया तो अब ऑफिसर जो होगा वो डायरेक्टली आपके अगेंस्ट जो होगा वो रिकवरी एनफोर्स कर देगा। मेरे ख्याल से बड़ा पॉइंट सिंपल एंड ईजी है, बट इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए आपको समझ आया होगा। अब साथ में एक रिलेटेड AMENDMENT और समझिएगा, एक और रिलेटेड AMENDMENT हुई है कि अगर कभी मिसमैच की वजह से आपको रूल 88C में ऑफिसर की तरफ से इंटीमेशन आया ईदर टू पे और टू रिजोल्व, अब जब वो आपको वो इंटीमेशन करेगा तो अब आपकी ये जिम्मेवारी बनेगी पे करो या रिजोल्व करो। इंटीमेशन जब आपको भेज दिया जाएगा तो ध्यान से सुनिएगा, अब रिलेटेड AMENDMENT उन्होंने ये करी है, अगर हमने मिसमैच की वजह से आपको इंटीमेशन भेज दिया है तो जब तक उस इंटीमेशन का रिजोल्यूशन आपकी तरफ से नहीं आएगा, चाहे वो पेमेंट करके हो या अदरवाइज हो, जब तक उसका रिजोल्यूशन नहीं आएगा तब तक के लिए आपके एंड पे से जीएसटीआर 1 की फाइलिंग जो होगी वो बैन कर दी जाएगी। तब तक के लिए आपके लिए जीएसटीआर 1 जो होगी उसकी फाइलिंग बैन कर दी जाएगी। तो मैं अगर आपसे ये कहूं कि मई में मिसमैच निकला, उन्होंने आपको इंटीमेट कर दिया, अब इंटीमेट कर दिया, जब तक ये रिजॉल्व आप नहीं करके दोगे तब तक आगे के लिए आपकी जीएसटीआर 1 की फाइलिंग जो होगी वो बैन कर दी जाएगी। अब जीएसटीआर 1 की फाइलिंग बैन करने के लिए उन्होंने जो रिलेटेड AMENDMENT करी है वो आप करी है रूल 59 सब रूल 6 में। आप याद करिएगा जो आपका जीएसटीआर 1 है वो फाइल होता है as per provision of section 37 read with rule 59 and rule 59 sub rule 6 में आपने ऑलरेडी कुछ केसेस पढ़ रखे थे जहां पर आपको जीएसटीआर 1 की फाइलिंग बैन कर दी जाती है। जैसे अगर आपने 3B नहीं फाइल करी होती है एंड सो ऑन। वहां पर एक नया पॉइंट इंसर्ट कर दिया गया है जिसमें यह लिखा गया है कि अगर रूल 88C का इंटीमेशन आया है और वो रिजोल्व नहीं हुआ है तो पेंडिंग रिजोल्यूशन आपको जीएसटीआर 1 जो होगी वो फाइल करनी नहीं दी जाएगी। बोलिए जी, समझ आती है नहीं आती है? आती है जी। तो ये एक इंपॉर्टेंट AMENDMENT है, होपफुली आपको समझ में आई होगी। डिमांड एंड रिकवरी वाले चैप्टर में कुछ और AMENDMENT भी हुई है। वो बेसिकली क्या है, सीबीआईसी की तरफ से कुछ इशू पर जो है वो क्लैरिफिकेशन इशू की गई है, उसका भी आपको आइडिया दे देता हूं, ठीक है जी। सीबीआईसी ने दो क्लैरिफिकेशन इशू करी है। नंबर वन बड़ी सिंपल सी है और आप टेंशन मत लेना, इन सबका बिल्कुल डिटेल एनालिसिस, प्रॉपर चार्ट वगैरह वो सब भी करेंगे। ये तो क्या अभी आपको ब्रॉडली एरिया ऑफ AMENDMENT समझा रहा हूं कि आपका माइंड एक बात कैप्चर कर ले कि हाँ भाई कितनी AMENDMENT हुई है, तो बस उस पर्पस के लिए लिमिटेड सा डिस्कशन कर रहा हूं। चलो, सीबीआईसी ने डिमांड एंड रिकवरी को लेकर के एक सर्कुलर ये इशू किया। उन्होंने कहा मान लीजिए कोई कंपनी है, इस कंपनी के अगेंस्ट कोई डिमांड जो है ऑफिसर ने निकाल के रखी है 50 करोड़ की, कंपनी से ये 50 करोड़ की डिमांड है जो कंपनी से रिकवर करनी है। अभी ये डिमांड की रिकवरी नहीं हुई थी, ठीक है, सिर्फ डिमांड अभी रेस की गई थी, डिमांड ऑर्डर पास कर दिया गया था। अब ये जो कंपनी थी ये इंसॉल्वेंसी के प्रोसेस में आ जाती है एज पर आईबीसी, ठीक है। तो कंपनी बेचारी जो है उसके पास फंड्स है ही नहीं, उसने जीएसटी के ड्यूज भी नहीं दिए, उसने अपने क्रेडिटर्स वगैरह के भी नहीं दे रखे, तो इसने इंसॉल्वेंसी के प्रोसेस में आ गई, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016। अब बड़ा अच्छा इशू है, जरा ध्यान से सुनिएगा। अब आपको याद होगा जब इंसॉल्वेंसी कंपनी की इंसॉल्वेंसी पिटीशन आ जाती है तो यहां पर आईबीसी कोड में एक रिजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट कर दिया जाता है, और जब रिजोल्यूशन प्रोफेशनल अपॉइंट कर दिया जाता है अब बेसिकली कंपनी को वो टेक केयर करता है। और जब तक ये रिजोल्यूशन प्रोफेशनल जो आगे अपना रिजोल्यूशन प्रोसीडिंग करेगा, क्रेडिटर्स वगैरह के साथ बैठ करके रिजोल्यूशन प्लान बनाएगा, तब तक के लिए एक मॉरेटोरियम इशू कर दिया जाता है। वो मॉरेटोरियम इस बात का होता है कि जब तक वो मॉरेटोरियम रहेगा इस कंपनी के अगेंस्ट किसी तरीके की कोई प्रोसीडिंग किसी के द्वारा भी नहीं की जाएगी। कहने का मतलब जीएसटी ऑफिसर इस डिमांड को जो है वो एनफोर्स नहीं कर सकता। कंपनी की अगर इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग में चली गई है तो अब उसका जो हैंडलिंग करनी है वो किसको करनी है, रिजोल्यूशन प्रोफेशनल को करनी है। चलिए जी, अब रिजोल्यूशन प्रोफेशनल जो था उसने बैठाया, सारे क्रेडिटर्स को बैठाया और बात करी कि भाई कंपनी है, इसके पास पैसा नहीं है, फाइनली जो होगी दिवाली ही होगी, आप देखो अपना क्या हेयर कट आप लेने को तैयार हो। तो लेट्स सपोज हेयर कट जो है वो डिसाइड हो गया, क्रेडिटर ने बोला चलो हम अपना ब्याज छोड़ देते हैं, किसी ने बोला चलो हम अपना मूल का भी छोड़ देते हैं, व्हाटएवर, रिजोल्यूशन प्लान जो है वो डिसाइड हो जाएगा। अब जब रिजोल्यूशन प्लान डिसाइड होगा जहां क्रेडिटर्स अपने अपने पैसे छोड़ेंगे, ठीक है ना, तो वहां पर लेट्स सपोज रिजोल्यूशन प्लान के हिसाब से यह कहा गया कि कंपनी को ये जो पचास करोड़ की डिमांड थी जीएसटी वालों को जो दी थी, अब कंपनी की वित्तीय हालत को देखते हुए पचास करोड़ नहीं, ये डिमांड भी रिड्यूस कर दी जाती है, पचास करोड़ की बजाय अब कंपनी को जो होंगे लेट्स सपोज तीस करोड़ जो होंगे वो जीएसटी वालों को जो होगा वो देने पड़ेंगे। Are you okay with this?
ठीक है जी। अब बात यह आई कि डिमांड एक्चुअल में आई कितने की थी, 50 करोड़ की, बट अगर फाइनली इंसॉल्वेंसी कोड के हिसाब से जो रेजोल्यूशन प्रोफेशनल ऑफिसर्स थे उन्होंने अगर फाइनली let's suppose 30 करोड़ पर डिमांड को एडजुडिकेट करके सेटल किया है, तो अब एक्चुअल रिकवरी कितने की होगी, 30 करोड़ की। बट अब एक प्रैक्टिकल इशू क्या आ रहा था, जब डिमांड 50 करोड़ की निकाली गई थी तो इनके ई लायबिलिटी लेजर में 50 करोड़ रुपए रिफ्लेक्ट हो गए होंगे कि भाई 50 करोड़ लेने हैं। अब ठीक है, अल्टीमेटली लेने 30 करोड़ है, लेकिन उसको मटेरियलाइज कैसे करना है भाई, ई लायबिलिटी लेजर में भी तो वो रिड्यूस करनी होगी ना, तो वो रिडक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, उस बात को लेकर के जो था वो कंफ्यूजन थी कि कैसे हैंडल किया जाएगा। तो सीबीआईसी ने सिंपल सी एक क्लैरिफिकेशन दी जो मुझे नहीं लगता स्टूडेंट के एंगल से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप प्रोसेस समझिएगा। हमने डिमांड एंड रिकवरी वाले चैप्टर में एक सेक्शन पढ़ा था, सेक्शन 84, बहुत कम लोगों को याद होगा। सेक्शन 84 में बेसिकली ये लिखा हुआ था कि कभी किसी व्यक्ति के खिलाफ कोई डिमांड ऑर्डर आता है, ठीक है, अब वो व्यक्ति उस डिमांड ऑर्डर से एग्रीव्ड है, एग्रीव्ड है तो वो कहां चला गया, अपील में। अब जब तक अपील चल रही है तो वो डिमांड की अभी रिकवरी नहीं हो रही है। अब अपील में उसकी डिमांड कम भी हो सकती है, तो अगर उसकी डिमांड कम होगी, ऑर्डर आया लेट्स सपोज 50 करोड़ का, तो लायबिलिटी लेजर में 50 करोड़ क्रिएट हो गए, लेकिन अपील में अगर वो डिमांड कम हो जाती है 30 करोड़, तो वो कैसे कम होगी, उसको सेक्शन 84 ने हैंडल किया था। और सेक्शन 84 ये कहता था अगर कभी इस तरीके से असेसी अपील में जाता है किसी ऑर्डर के अगेंस्ट में और अपील में डिमांड कम हो जाती है, तो कमिश्नर के द्वारा एक इंटीमेशन इशू किया जाएगा कम डिमांड को लेकर के। वो बताएंगे जी अल्टीमेटली आपकी डिमांड जो है वो कम हो गई है, 30 करोड़ हो गई है। व्यक्ति को भी बताया जाएगा और जिस अथॉरिटी ने रिकवरी करनी है उसको भी बताया जाएगा, जिसके बेसिस पर डिमांड कम ही जो होगी वो रिकवर की जाएगी। सेक्शन 84 में ये बात लिखी हुई थी। अब मुद्दा क्या आ रहा था, सेक्शन 84 बेसिकली बात कर रहा था ऑर्डर आया, अपील फाइल हुई और फिर रिड्यूस हुआ। अब लेकिन यहां पर वो कहानी तो है नहीं कि ऑर्डर आया और अपील फाइल हुई, यहां तो आईबीसी की बात है। अब सीबीआईसी ने लेकिन क्लैरिफिकेशन इशू करके बोला है कि वो जो प्रोसेस वहां लिखा हुआ है सेक्शन 84 में, वो सेम प्रोसेस जो होगा वो इस केस में भी अप्लाई होगा। ये जो प्रोसेस अपील वाले केसेस के लिए लिखा हुआ है वो प्रोसेस जो होगा वो यहां पर भी अप्लाई होगा। Are you okay with this? चलिए फिर उसके बाद दूसरा दूसरा क्लैरिफिकेशन जो इशू किया गया है, this is very very important and good clarification, इसको जरा ध्यान से सुनिएगा। इसमें उन्होंने बात करी है एक स्पेशल केस की। केस के फैक्ट्स ये है कि मान लीजिए कोई टैक्सेबल पर्सन है, उसके अगेंस्ट जो है डिमांड निकाल दी गई है, सेक्शन 74 में ऑफिसर ने डिमांड निकाल दी है। सेक्शन 74 का मतलब ऑफिसर ने उसके अगेंस्ट कोई फ्रॉडलेंट डिमांड जो है वो निकाल दी है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन है। वैसे हमने लेक्चर में इसे ऑलरेडी बहुत डिटेल में पढ़ रखा है, तो लेकिन फिर भी टैक्सेबल पर्सन था, उसके अगेंस्ट ऑफिसर ने 74 में मेलाफाइड केसेस में डिमांड निकाल दी, लेट्स सपोज 100 करोड़ की डिमांड निकाल दी। असेसी जो था वो उस डिमांड से एग्रीव्ड है, वो जाता है अपील में इस डिमांड को चैलेंज करने के लिए। अपील में जब सुनवाई होती है तो अपील में फाइनल सुनवाई के बाद अपीलेट अथॉरिटी के द्वारा यह हेल्ड किया जाता है कि देखो इस व्यक्ति ने टैक्स पे नहीं किया, टैक्स पे नहीं किया ये बात तो क्लियर कट है, लेकिन ये व्यक्ति ने जो टैक्स पे नहीं किया वो मेलाफाइड नहीं था, बोनाफाइड है।
मतलब इसके अगेंस्ट सेक्शन 74 का नहीं बनता, इसके अगेंस्ट सेक्शन जो है वो सेक्शन 73 का बनता है। ध्यान दीजिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, दोबारा बोल रहा हूं, व्यक्ति ने टैक्स पे नहीं किया, ऑफिसर ने 74 लगाया, मतलब ऑफिसर ने बोला जानबूझ के पे नहीं किया। अब अपील में वो ये कहते हैं जी, अपील में ये तय किया जाता है कि उसने पे तो नहीं किया बट जानबूझ के नहीं किया, ये बात नहीं है, बोनाफाइड मिस्टेक की वजह से ऐसा हुआ है, मतलब 74 का केस नहीं बनता, केस 73 का बनता है। अब आपको याद आता होगा, अब इससे रिलेटेड हमने सेक्शन 75 सबसेक्शन 2 में एक डिस्कशन पढ़ा था जिसमें लिखा गया था कि अगर कभी किसी पर्सन के खिलाफ 74 में डिमांड निकाली जाती है लेकिन अपील में यह तय किया जाता है कि फ्रॉड का केस नहीं बनता, बोनाफाइड केस है, तो उस केस में डिमांड ऑर्डर 74 में पास किया गया था, डिमांड ऑर्डर इनवैलिड नहीं माना जाएगा, रेदर देन ये माना जाएगा कि भाई ये 73 का केस बनता है, तो अब आप जो इससे डिमांड करें वो 73 के टाइम लिमिटेशन को ध्यान में रखते हुए इससे करें। आपने अभी जब डिमांड निकाली थी तो 74 के हिसाब से निकाली थी, 74 के हिसाब से टाइम लिमिटेशन लगा के निकाली थी, लेकिन अपील में 74 प्रूव ही नहीं हुआ, बोनाफाइड प्रूव हुआ, तो उस केस को री एडजुडिकेट करें, ये मानते हुए चले जैसे वो नोटिस 74 का नहीं है, वो नोटिस जो है वो 73 का है, और फिर उस नोटिस से जितनी डिमांड बन सकती है उतनी डिमांड इसे निकाल करके दे दे। आई होपफुली आपको ये बात याद होगी, 75(2 में ये बात स्पेसिफिकली लिखी हुई थी। डिमांड फ्रॉड में निकली, अपील में फ्रॉड प्रूव नहीं हुआ, बोनाफाइड दिख रहा है, तो डिमांड गलत नहीं होगी, री एडजुडिकेशन ऑफ द डिमांड होगा। ये मानते हुए वो नोटिस फ्रॉड में नहीं बोनाफाइड में इशू किया गया होता तो क्या डिमांड बनती, उतने का री एडजुडिकेशन होगा। ठीक है, 75(2 में ये बात लिखी हुई थी। अब ये बात लिखी हुई थी, कंसेप्चुअली बड़ी क्लियर थी, हमने डिटेल में डिस्कस भी किया था, एग्जांपल भी लिया था। अब सीबीआईसी से पूछा गया, अब 75(2 ये जो कह रहा है इस केस में re adjudication, redetermination of the liability होगा, ये मानते हुए कि केस में जो नोटिस है वो मेलाफाइड का इशू नहीं है, वो 73 का इशू है, तो वो रीडिटर्मिनेशन का प्रोसीजर क्या रहेगा, वो रीडिटर्मिनेशन का प्रोसीजर क्या रहेगा, और उस रीडिटर्मिनेशन को करने के लिए जो ऑफिसर होगा उसको कितनी टाइम लिमिट जो होगी वो अवेलेबल रहेगी। ये दो क्वेश्चन जो थे वो पूछे गए थे। कौन कौन से दो क्वेश्चन? रीडिटर्मिनेशन का प्रोसीजर क्या रहेगा, ऑफिसर किस तरीके से रीडिटरमाइन करेगा, एंड दूसरा उस रीडिटर्मिनेशन के काम को मटेरियलाइज करने के लिए ऑफिसर को कितनी टाइम लिमिट जो होगी वो अवेलेबल रहेगी। और सीबीआईसी ने दोनों मुद्दों का यहां पर क्लैरिफिकेशन दिया। उन्होंने पहले मुद्दे की बात करी, उन्होंने बोला सो फार एज रीडिटर्मिनेशन का प्रोसीजर इज कंसर्न बहुत बड़ा सिंपल सा रहेगा। आप देखिएगा कि ये पर्टिकुलर साल के लिए लेट्स सपोज इसे नोटिस इशूड था, जब मेलाफाइड में इशू किया गया था तो मेलाफाइड की टाइम लिमिट को देख करके इशू किया गया होगा। अब आप उसको भूल जाओ, आप ये देखो जिस भी साल के लिए नोटिस इशू किया गया है, अगर ये बोनाफाइड ये बोनाफाइड के लिए इशू किया गया था तो क्या टाइम लिमिट होती। अगर वो जो टाइम लिमिट है वो नोटिस इशू करने के टाइम में कवर हो रही है तो वो नोटिस इनवैलिड मानो, अदरवाइज उस टैक्स पीरियड की नोटिस की रिकवरी जो है वो बाहर कर दो। मेरी बात आप समझ गए कि ये पीरियड है, इस पीरियड के लिए नोटिस यहां इशू किया गया है, मेलाफाइड में इशू किया गया। आप ये चेक करो कि ये नोटिस अगर बोनाफाइड में इशू किया गया होता तो किस टाइम तक इशू किया जा सकता था। अब जिस टाइम तक इशू किया जा सकता था, अगर ये उतने टाइम के अंदर इशूड है तो इसके परसुएंस में डिमांड निकाल दो, और अगर ये उसके बाद का इशूड है तो फिर वो डिमांड जो है वो सिंपली ड्रॉप कर दो। बड़ी सिंपल सी क्लैरिफिकेशन है, होपफुली आपको ये बात समझ आ गई होगी। अगर जो डिमांड निकाली गई थी वो तीन चार सालों के लिए निकाली गई थी तो आप हर एक साल को बैठ करके सेपरेटली एनालाइज करो कि इस साल का बोनाफाइड में इशू किया गया होता तो यहां तक किया जा सकता था, एक्चुअल में जो इशू किया गया ये इसके अंदर है, नहीं, ड्रॉप। इस साल का बोनाफाइड में इशू किया जाता तो यहां तक इशू किया जा सकता था, एक्चुअल में जो इशू किया गया वो उस टाइम लिमिट के अंदर है, यस, तो इसकी डिमांड ओके, अकॉर्डिंगली आप रीडिटरमाइन कर लो। बड़ा सिंपल सी बात है। फिर उसके बाद दूसरी क्लैरिफिकेशन उन्होंने ये दी, ऑफिसर को इस रीडिटर्मिनेशन के लिए कितनी टाइम लिमिट मिलेगी, तो उन्होंने बोला जी रीडिटर्मिनेशन के लिए इनको जो टाइम लिमिट मिलेगी उसके लिए हमें कुछ कहने की जरूरत नहीं, उसके लिए तो सेक्शन 75 सबसेक्शन 3 में जो लिखा हुआ है उसको आप अप्लाई कर दो। 75(3 में यह लिखा हुआ था कि अगर किसी भी केस में ऑफिसर के पास वापस री एडजुडिकेशन के लिए जाता है, किसी भी केस में अगर ऑफिसर के पास केस वापस री एडजुडिकेशन के लिए जाता है तो फिर ऑफिसर को वो जो री एडजुडिकेशन की डायरेक्शन मिलती है वहां से दो साल की टाइम लिमिटेशन जो है वो एप्लीकेबल रहती है। तो कहने का मतलब इस केस में भी उसके बाद दो साल जो होंगे वो रीडिटर्मिनेशन के लिए अवेलेबल रहेंगे। Are you okay with this? तो ये स्पेसिफिक केस ऑलरेडी आप देखेंगे हमारे स्टडी मटेरियल में प्रॉपर विद एग्जांपल डिस्कस्ड है, हमने बहुत टाइम लगाया था, ठीक है। ऑल्दो उस टाइम पर कई बच्चे कह भी रहे थे इतना डिटेल में क्यों, और वो इतना डिटेल में क्यों आज आपको समझ आ गया होगा, बिकॉज प्रैक्टिकली बड़ा रेलेवेंट था कि सीबीआईसी को हैंडल करना पड़ा। तो अब ये स्पेसिफिक क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में जो है वो बिल्कुल पूछा जा सकता है। चलिए जी, इसके साथ हमारी डिमांड एंड रिकवरी से रिलेटेड AMENDMENT जो है वो कवर हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर जिससे रिलेटेड AMENDMENT है अपील एंड रिवीजन। बड़ी छोटी सी AMENDMENT हुई है, इसमें कोई टेक्निकल बात नहीं है। आपको अपील का पूरा चैनल याद होगा। आपकी पहली अपील होती है विद द अपीलेट अथॉरिटी, फिर उसके बाद अपीलेट ट्रिब्यूनल, फिर उसके बाद हाई कोर्ट, फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट। जो AMENDMENT हुई है वो बेसिकली जो पहली अपील आप फाइल करते हैं विद द अपीलेट अथॉरिटी उसके लेवल पर हुई है। क्या जो पहली अपील फाइल करते हैं अपीलेट अथॉरिटी के पास उसके लेवल पर हुई है, इस बात को आप बांध लीजिएगा। बाकी सब जो पढ़ा था वो एज इट इज है, पहले लेवल पर जो है उस पर हुई है और उसमें भी बड़ी छोटी सी AMENDMENT हुई है। अब पहले लेवल पर जब अपील फाइल होती है अपीलेट अथॉरिटी के पास, तो अगर टैक्स पेयर अपील फाइल करता है, आपको याद होगा उसे तीन महीने मिलते हैं, और अगर डिपार्टमेंट अपील फाइल करता है तो उसको कितने मिलते हैं, छह महीने। ठीक है, वो पूरा प्रोसेस जो आपने पढ़ा था वो एज इट इज है। AMENDMENT जिस एरिया में हुई है वो बहुत ही माइनर एरिया है, जिसको मैं बताऊं मोस्ट ऑफ द टीचर पढ़ाते भी नहीं है, बट हमने पढ़ा रखा था थैंकफुली, यहां भी हम बच गए कि हमारे एक बात पढ़ा के चलते हैं। सुनिएगा आप, AMENDMENT है क्या। अब आपका जो फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी के पास अपील करने का जो प्रोविजन था वो कुछ इस तरीके से था। मान लीजिए ये आपकी है पहली अपीलेट अथॉरिटी और मान लीजिए ये एक सप्लायर रजिस्टर्ड पर्सन जो है वो अपील फाइल कर रहा है, तो अपील कैसे फाइल होगी, ई अपील फाइल होगी, ये आपको पता है, ठीक है ना। अपील का स्पेसिफाइड फॉर्म था जो आपको ऑनलाइन अपील जो है वो फाइल करनी है। अब हमारे जो अपील के प्रोविजन थे उससे रिलेटेड एक रूल है, रूल 108।
ठीक है, बिल्कुल आपको प्रॉपर चार्ट में मिलेगा। उसमें मैंने आपको यह बताया था रूल 108 वो ये बताता था कि अपील जब ये पर्सन फाइल करेगा, ऑनलाइन अपील जैसे ये फाइल करेगा उस टाइम पर इसने जब अपील फाइल कर दी, इसे एक provisional acknowledgement as to filing of appeal जो होगा वो इशू किया जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, इसे provisional acknowledgement as to filing of appeal जो होगा वो इशू किया जाएगा। फिर उसके बाद उस रूल में फर्दर ये लिखा हुआ था, बाद में इस व्यक्ति को एक काम ये करना पड़ेगा, जिस ऑर्डर इन ओरिजिनल के अगेंस्ट ये अपील फाइल कर रहा है उसकी सर्टिफाइड कॉपी ये ऑफिसर से लाएगा और उसको जो होगा वो पोर्टल पर सबमिट करेगा। इनिशियल अपील तो आप सिंपल फाइल कर दो, प्रोविजनल एक्नॉलेजमेंट मिल जाएगा, बट आपको लेकिन बाद में यू हैव टू इंश्योर जिस ऑर्डर के अगेंस्ट आप अपील में जा रहे हैं, ऑर्डर इन ओरिजिनल ओआईओ, उसकी सर्टिफाइड कॉपी ला करके जो होगी वो ऑनलाइन सबमिट करनी पड़ेगी। और आप जब इसकी ये सर्टिफाइड कॉपी जो होगी सबमिट करेंगे तो फिर आपकी अपील जो होगी वो फाइनली एक्नॉलेज जो होगी वो की जाएगी, आपको फाइनल एक्नॉलेजमेंट जो होगा वो इशू किया जाएगा। अच्छा, अब यहां पर जो बात मुद्दे की है एक बार बोलता हूं, आपने सबसे पहले स्टेप पर ई अपील फाइल करी, प्रोविजनल एक्नॉलेजमेंट इशू हुआ, उसके बाद आपको इस ऑर्डर की सर्टिफाइड कॉपी जो है वो सबमिट करनी है। इस सर्टिफाइड कॉपी को लेकर के उन्होंने ये बोला था कि सेवन डेज के अंदर सबमिट कर देना। अपील फाइल कर दी, प्रोविजनली एक्नॉलेज हो गई, अब सेवन डेज के अंदर आप अपनी ये कॉपी जो होगा वो सबमिट कर देना। ये सेवन डेज बड़े इंपॉर्टेंट है बिकॉज लॉ ये कहता था अगर आपने सेवन डेज के अंदर ये ऑर्डर इन ओरिजिनल सबमिट कर दिया तो आपको फाइनल एक्नॉलेजमेंट इशू किया जाएगा, लेकिन आपकी अपील फाइलिंग की डेट प्रोविजनल एक्नॉलेजमेंट की डेट जो होगी वो मानी जाएगी। ठीक है ना, आपका अपील का time limitation is very important, three months, ठीक है ना। तो यहां पर ये टाइम लिमिटेशन की कंप्यूटेशन में काम आता है। आपको प्रोविजनल एक्नॉलेजमेंट मिला, सात दिन के अंदर अगर आप सर्टिफाइड कॉपी सबमिट कर देंगे तो फाइनल एक्नॉलेजमेंट इशू होगा बाद में, लेकिन सात दिन के अंदर आपने सबमिट किया है तो आपकी अपील फाइलिंग की डेट प्रोविजनल एक्नॉलेजमेंट की डेट समझी जाएगी। और अगर आप सात दिन के अंदर ओआईओ सबमिट नहीं करते हैं तो फिर आपकी अपील फाइलिंग की डेट ये नहीं मानी जाएगी, फिर उस केस में फाइनल एक्नॉलेजमेंट की जो डेट होगी वो आपकी अपील फाइलिंग की डेट जो होगी वो मानी जाएगी। तो इस प्रोविजन की इंपॉर्टेंस क्या थी, सिग्निफिकेंस ये थी कि बेसिकली रजिस्टर्ड पर्सन को यह इंश्योर करना है कि वो सर्टिफाइड कॉपी सेवन डेज के अंदर सबमिट कर दे कर देगा तो बैक डेटेड अपील की डेट मानी जाएगी, नहीं करेगा तो फिर फाइनल एक्नॉलेजमेंट की डेट मानी जाएगी। Are you okay with this? चलिए अब बेटा, अब ये जो प्रोविजन इन्होंने बना रखे थे इस बात को लेकर के काफी ज्यादा डिस्प्यूट हुए, डिस्प्यूट बहुत अच्छे थे, इस बात को लेकर के डिस्प्यूट हुए। रजिस्टर्ड पर्सन का यह कहना था, ध्यान से सुनिएगा, रजिस्टर्ड पर्सन का यह कहना था कि भाई साहब मान लीजिए मेरे खिलाफ कोई डिमांड ऑर्डर इशू हुआ सेक्शन 74 में, एज एन एग्जाम्पल बोल रहा हूं। अब वो ये कहता है कि सेक्शन 74 जीएसटी में लिखा हुआ है कि जब कभी ऑफिसर एडजुडिकेशन कंप्लीट करके डिमांड ऑर्डर इशू करेगा तो उस डिमांड ऑर्डर के साथ में वो एक समरी अपलोड जो होगा वो पोर्टल पर करेगा। अब ध्यान से सुनना, ये बात भी वो बोल रहा हूं जो बहुत सारे लोग क्लास में पढ़ाते भी नहीं है, जिसकी वजह से ये AMENDMENT वो समझ भी नहीं पाएंगे, ठीक है जी। तो उन्होंने बोला कि जीएसटी के लॉ में इस बात के प्रावधान है 74 में लेट्स सपोज अगर डिमांड ऑर्डर पास हुआ तो वो आपको डिमांड ऑर्डर देगा, साथ में उस डिमांड ऑर्डर की समरी जो होगी वो पोर्टल पर अपलोड करेगा। अब लोगों का ये कहना था जब ऑफिसर ऑर्डर पास करके उसकी समरी पोर्टल पर अपलोड कर ही रहा है, पोर्टल पर वहां वो समरी पहुंच ही रही है ऑफिसर के एंड पर से, तो फिर हमें अपील में ये रूल क्यों कह रहा है कि हम सर्टिफाइड कॉपी ला करके जो है वो सबमिट करें। भाई आपको ऑर्डर की डिटेल चाहिए ना, तो जब ऑफिसर ने वो समरी अपलोड करी सेक्शन 74 में वहां लीगल रिक्वायरमेंट है, जब उसने वो समरी अपलोड कर दी तो वो पहुंच गया पोर्टल पर, आप वहां से उसको देखो जो भी चेक करना है, उसके बेसिस पर फाइनल एक्नॉलेजमेंट मिल जाना चाहिए। मेरे एंड पर यह जरूरत ही नहीं होनी चाहिए कि मैं सर्टिफाइड कॉपी ला करके 7 दिन में सबमिट करूं। Are you okay with this? बड़ी लॉजिकल से बात इसने करी। जब पोर्टल सारी ऑटोमेटिकली बना रखी है, ऑनलाइन बना रखी है और ऑर्डर्स अपलोड ही हो रहे हैं, समरी अपलोड ही हो रही है, तो मेरे एंड पे से ये अपलोड करने वाली बात होनी ही नहीं चाहिए। जैसे ही समरी अपलोड हो उसके बेसिस पर अपीलेट अथॉरिटी के एंड पर फाइनल एक्नॉलेजमेंट जो है वो इशू हो जाना चाहिए। बड़ी लॉजिकल सी बात है। और बेटा ये बात फाइनली गवर्नमेंट को समझ आई और गवर्नमेंट ने इस बात को एक्नॉलेज करते हुए वो जो रूल नंबर 108 था उसमें जो है वो AMENDMENT कर दी। रूल नंबर 108 जो था उसमें AMENDMENT कर दी। उन्होंने बोला जी भाई साहब जिस ऑर्डर के खिलाफ अपील फाइल की जा रही है वो ऑर्डर अगर ऐसा ऑर्डर है जिसकी समरी अपलोड पोर्टल पर करने के प्रावधान जीएसटी में है तो उस ऑर्डर के रिस्पेक्ट में इस पर्सन के एंड पे से सेल्फ सर्टिफाइड कॉपी लेकर के 7 दिन में सबमिट करने वाली बात अप्लाई नहीं होगी। लेकिन लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो ऑर्डर अपलोड करने वाली बात है वो ऐसा नहीं है कि जीएसटी में हर ऑर्डर अपलोड होता है, जीएसटी में हर ऑर्डर अपलोड होता है ऐसी बात नहीं, ज्यादातर होते हैं, बट कुछ ऑर्डर ऐसे हैं जो कि ऐसे अपलोड नहीं होते हैं। तो उन्होंने बोला जो जो भी ऑर्डर्स अपलोड होते हैं उनके रिस्पेक्ट में तो चेंज कर दिया कि ये व्यक्ति ऐसे कुछ अपने एंड पे से नहीं देगा, बट अगर कोई ऐसा ऑर्डर है जिसको लेकर के आ, ऑफिसर के एंड पर अपलोडिंग के प्रोविजन नहीं है तो उसके रिस्पेक्ट में ये पुराना सिस्टम जो होगा वो एज इट इज चलेगा, क्योंकि ऑफिसर के एंड पे से वो अपलोड नहीं हो रहा है तो उस रिस्पेक्ट में अपील करने वाले को ऑर्डर की सेल्फ सर्टिफाइड कॉपी लेकर के जो होगी वो सबमिट करनी पड़ेगी। होपफुली आपको ये बात समझ में आ गई है। समरी वर्जन अगर बोलूं तो पहले क्या था कि पहले आपको हर केस में ऑर्डर की कॉपी ला करके 7 दिनों में देनी होती थी, तब फाइनल एक्नॉलेजमेंट मिलता था। अब उन्होंने क्या बना दिया, अब उन्होंने दो कैटेगरी बना दी है। अगर अपील उस ऑर्डर के अगेंस्ट है जो खुद ऑफिसर पोर्टल पर अपलोड करेगा तो फिर आपको कुछ नहीं करना, ऑर्डर अपलोड होते ही फाइनल एक्नॉलेजमेंट इशू कर दिया जाएगा।
बट अगर आपकी अपील उस ऑर्डर के अगेंस्ट है जहां ऐसी अपलोडिंग नहीं होनी, तो फिर जो पुराना सिस्टम था सात दिन में लाके अपलोड करो, उस हिसाब से जो होगा वही प्रोविजन जो होंगे वो एप्लीकेबल रहेंगे। आई होप ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये रूल नंबर 108 में AMENDMENT हुई है। और ऐसे ही बेटा हमारे पास रूल नंबर 109, 109 बेसिकली बात करता था कि इस फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी के पास अगर अपील फाइल की जा रही है at the end of department, at the end of department, तो रूल 109 जो था वो डिपार्टमेंट अगर अपील फाइल कर रहा है उसके एंगल से लिखा हुआ था। वहां पर अपील फाइल करते टाइम कैसे हैंडल किया जाता था वो सब हटा दिया गया है। वैसे जस्ट फॉर your knowledge वहां कुछ अलग बात लिखी हुई थी, असेसी के लिए अलग था, डिपार्टमेंट के लिए अलग तरीका लिखा हुआ था। लेकिन अब इन्होंने रूल 109 को अमेंड करके बिल्कुल सेम तरीका जो है वो डिपार्टमेंट के लिए भी लिख दिया है। जो असेसी करेगा वो सेम काम जो होगा, अगर डिपार्टमेंट अपील फाइल कर रहा है तो उसको भी करना पड़ेगा। अपलोडेड ऑर्डर के अगेंस्ट अगर बात है तो कुछ मत करो, बट अगर ऑर्डर अपलोडेड नहीं होते हैं, उनके खिलाफ अपील जा रही है, तो फिर वो आपको सर्टिफाइड कॉपी जो होगी वो सबमिट करनी पड़ेगी। आई होपफुली बात समझ में आ जाती है। चलिए जी, तो ये स्टैंड अलोन AMENDMENT के तौर पर आप पढ़ सकते हैं, बिल्कुल आसानी से हो जाएगी। फिर उसके बाद अपील एंड रिवीजन वाले चैप्टर में एक और छोटी AMENDMENT जो हुई है वो रूल 109 सी करके एक नया रूल जो है वो इंसर्ट किया गया है, रूल 109 सी। अब इस रूल को जो उन्होंने इंसर्ट किया इसमें उन्होंने सिंपल जो पावर है वो दे दी है कि अगर असेसी या डिपार्टमेंट कोई भी फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी के पास अपील फाइल करने गया, उन्होंने अपील अपनी डाल दी, अपील डालने के बाद उनको पता चलता है कि इस अपील में कोई मिस्टेक है, ठीक की जानी चाहिए, या किसी और रीजन की वजह से वो अपनी इस अपील को विड्रॉ करना चाहते हैं, तो ध्यान दीजिएगा, पहले अपील आपने एक बार अगर सबमिट कर दी तो विड्रॉवल की कोई फैसिलिटी नहीं थी, पर अब रूल 109 सी इंट्रोड्यूस करके विड्रॉवल ऑफ अपील की फैसिलिटी जो है वो दे दी गई है। विड्रॉवल ऑफ अपील की फैसिलिटी जो है वो दे दी गई है। आपकी अपील गलत फाइल हो गई, मिस्टेक है उसमें, या आपने अभी अपील डाली ही थी, एक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ गया जिसको पढ़ के आपको ये लग रहा है मेरी अपील में कोई दम नहीं है, मैं हारूंगा ही हारूंगा, तो विड्रॉ करना चाहते हो, whatsoever may be the reason, आपके द्वारा फाइल की गई अपील वो विड्रॉ की जा सकती है। प्रेजेंट रूल 109 सी में ये फैसिलिटी है, आपको ध्यान में रखना है, असेसी भी विड्रॉ कर सकता है, डिपार्टमेंट भी विड्रॉ कर सकता है। Withdrawal is subject to certain conditions and so on, वो डिटेल्स में हम बाद में देखेंगे। एक बात इसमें ध्यान रखने वाली और सुन लीजिए, उन्होंने ये लिखा है आप अपील विड्रॉ करने के बाद क्या दोबारा अपील फाइल कर सकते हैं? Answer is yes, answer is yes. ऐसा नहीं है कि आपने विड्रॉ कर लिया तो अब आप फाइल ही नहीं कर सकते। हो सकता है आपने विड्रॉल इसलिए किया हो कि मिस्टेक थी ठीक करना, तो आप जो है दोबारा भी अपील फाइल कर सकते हैं, बट आपको ये ध्यान में रखना है दोबारा अपील जब फाइल करोगे तो टाइम लिमिटेशन की जहां तक बात आएगी वो जो ओरिजिनल टाइम लिमिटेशन आपको बनती थी वही आपको लगेगी। ठीक है जी, चलिए जी, फिर उसके बाद बात करते हैं आगे मिसलेनियस प्रोविजन वाला जो चैप्टर था उसमें एक बड़ी छोटी सी AMENDMENT हुई है। एंटी प्रॉफिटेरिंग, एंटी प्रॉफिटेरिंग के प्रोविजंस हमने पढ़े थे सेक्शन 171 में। आपको याद होगा एंटी प्रॉफिटेरिंग को लेकर के सेक्शन 171 में हमने ये बोला था कि अगर कोई व्यक्ति गवर्नमेंट की तरफ से जीएसटी की रेट कम हो जाती है तो जो सप्लायर है उनके प्राइस कम होना चाहिए, बट वो प्राइस कम नहीं करते हैं, वो उसका बेनिफिट खुद एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो वो गलत करते हैं, गलत तरीके से वो कमा रहे हैं। तो ऐसे केसेस में उनके अगेंस्ट कंप्लेंट की जा सकती है। एक अथॉरिटी थी, आ, याद आ गया होगा, नेशनल एंटी प्रॉफिटेरिंग अथॉरिटी, ठीक है। तो प्रॉफिट इस तरीके से जब गलत काम हो रहे होते हैं तो फिर अथॉरिटी जो थी वो नेशनल एंटी प्रॉफिटेरिंग अथॉरिटी होती थी सेक्शन 171 में, जिसके पास कंप्लेंट जाती थी और वो एक्शन लेती थी। अब AMENDMENT क्या हुई है, जो प्रॉफिटेरिंग के केसेस होते थे, एंटी प्रॉफिटेरिंग के केसेस, उसके लिए पहले अथॉरिटी होती थी नेशनल एंटी प्रॉफिटेरिंग अथॉरिटी। अब नेशनल एंटी प्रॉफिटेरिंग केस जो अथॉरिटी है उसका टेन्योर खत्म हो गया है। अब उसकी बजाय गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन इशू करके नई अथॉरिटी को पावर सौंप दी है। वो नई अथॉरिटी है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो कहने का मतलब 171 में पहले जिस अथॉरिटी के पास पावर थी वो सेपरेटली क्रिएटेड अथॉरिटी थी नेशनल एंटी प्रॉफिटेरिंग अथॉरिटी, जो जीएसटी वालों ने स्पेशल बनाई थी। अब उसको खत्म कर दिया गया है, उसकी बजाय कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, जो कि ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग अथॉरिटी है, कंपटीशन के केसेस हैंडल करता है, उसी को सौंप दिया गया है कि एंटी प्रॉफिटेरिंग के केसेस आज के बाद जो होगा वो सीसीआई जो होगा वो हैंडल करेगा। बड़ी सिंपल सी AMENDMENT है। जहां जहां आपने नेशनल एंटी प्रॉफिटेरिंग अथॉरिटी पढ़ा था उसकी बजाय अब आपको क्या पढ़ना है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, बस दैट्स ऑल, इतनी छोटी सी AMENDMENT है। फिर उसके बाद बात करते हैं अगला चैप्टर इनपुट टैक्स क्रेडिट। भाई साहब बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है ये तो हमेशा, इसमें AMENDMENT हुई है इनपुट टैक्स क्रेडिट। अब क्या AMENDMENT हुई है, सिंपल AMENDMENT है। सेक्शन 16(2 आपको याद होगा, 16 में हमने बात करी थी रजिस्टर्ड पर्सन ही आईटीसी ले सकता है, एंड 16(2 बताता है उसको भी क्रेडिट लेने के लिए कुछ शर्तें पूरी करनी होगी। अब आपको याद करता हूं 16(2 में one of the conditions for taking the credit वो ये होती थी, अगर एज अ रजिस्टर्ड पर्सन आप अपनी इनवर्ड सप्लाई पर जो जीएसटी पेड है उसका आप क्रेडिट ले रहे हैं तो आपका वो क्रेडिट जो होगा वो आपको दिया जाएगा, बट एक एसोसिएटेड कंडीशन ये रहेगी, आपको हम क्रेडिट दे रहे हैं बट शर्त ये है आप जिस जीएसटी का क्रेडिट ले रहे हैं वो जीएसटी आपने जिस सप्लायर से माल खरीदा हो, जिस सप्लायर से सर्विस ली हो, उस सप्लायर ने वो जीएसटी गवर्नमेंट को पे कर दिया हो। आपका क्रेडिट जीएसटी परचेज आपकी है, इनवर्ड सप्लाई आपको हम दे रहे हैं, but this is subject to the condition वो जीएसटी कॉरस्पॉन्डिंग सप्लायर जो है वो गवर्नमेंट को एक्चुअल में दे दे, ठीक है जी। अगर उस सप्लायर ने गवर्नमेंट को पैसा नहीं दिया तो फिर आपको जो क्रेडिट दिया गया है वो वैलिड नहीं रहेगा। आपको याद आएगी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोविजन था। अच्छा, अब खरीदार को उन्होंने ये बोला था आप कोई भी इनवर्ड सप्लाई लेकर के आए, आप इनवॉइस बेस्ड अपना क्रेडिट ले लो, वी विल मेक श्योर कि सप्लायर हमें उसका पैसा दे दे। अगर सप्लायर ने हमें वो पैसा नहीं दिया तो फिर हमारे पास, सरकार ने अपने पास ये राइट रखा था कि हम आपको ये कह सकेंगे कि आपके पास जो क्रेडिट गया वो वैलिड नहीं है। और इसके लिए उन्होंने कॉरेस्पॉन्डिंगली एक सेक्शन 41 भी जो था वो बनाया हुआ था। सेक्शन 41 में ये लिखा हुआ था खरीदने वाला इनवर्ड सप्लाई पर इनवॉइस बेस्ड अपने क्रेडिट ले लेगा और उसको वो अपने तरीके से यूज भी कर लेगा। बट खरीदने वाले को यह ध्यान में रखना है कि अल्टीमेटली अगर सप्लायर गवर्नमेंट को उस टैक्स की पेमेंट नहीं करता है तो गवर्नमेंट के पास यह अधिकार रहेगा कि रेसिपिएंट जिसने आईटीसी लिया है उससे उस आईटीसी को रिकवर किया जा सके, उससे उस आईटीसी को रिकवर किया जा सके अलोंग विद द इंटरेस्ट। फिर सेक्शन 41 में फर्दर ये लिखा हुआ था गवर्नमेंट रेसिपिएंट से जब ITC along with interest recover करेगी, अगर बाद में रिकवरी करने के बाद में सप्लायर गवर्नमेंट को पे कर देता है तो फिर रेसिपिएंट को हम वापस क्रेडिट जो होगा वो अवेलेबल करा देंगे। अब ये जो सेक्शन 41 में ये लिखा हुआ था, इसमें साथ में ये लिखा हुआ था ये जो गवर्नमेंट का रिकवरी का राइट होगा और रेसिपिएंट का बाद में रीअवेलमेंट का राइट होगा वो होगा सब्जेक्ट टू प्रेस्क्राइब्ड मैनर। और सब्जेक्ट टू प्रेस्क्राइब्ड मैनर का मतलब हो जाता है कि उसके लिए रूल्स जो होंगे वो डिटेल में बताएंगे कि गवर्नमेंट किस तरीके से रिकवरी का राइट लेगी और किस तरीके से रीअवेलमेंट जो होगा वो रेसिपिएंट के एंड पर अराइज होगा। अब ध्यान में रखिएगा, पहले कोई मैनर प्रेस्क्राइब्ड नहीं थी, कोई मैनर प्रेस्क्राइब नहीं थी, जिसकी वजह से रिकवरी या रीअवेलमेंट के कोई इश्यू अराइज हो ही नहीं रहे थे। बट अब मैनर प्रेस्क्राइब करते हुए एक नया रूल, रूल 37 ए करके जो है वो इंसर्ट कर दिया गया है। पहले कोई मैनर नहीं थी तो वो रिकवरी एंड रीअवेलमेंट के प्रोविजन सिर्फ थ्योरेटिकल प्रोविजन थे, मैंने क्लास में बोला भी था, अभी के लिए दिस इज थियोरेटिकल। बट अब गवर्नमेंट ने कॉरेस्पॉन्डिंग रूल जो है वो इंट्रोड्यूस कर दिया है, तो ये प्रैक्टिकल प्रोविजन अब हो गए हैं। अब रूल 37 ए में कहा क्या गया है, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। इसमें यह कहा गया है कि आपने एक सप्लायर से, मैं मान लीजिए मैं हूं अपना रजिस्टर्ड पर्सन रेसिपिएंट, मैं अपने एक सप्लायर से एक सप्लाई लेकर के आया in a particular financial year, ठीक है जी, मैं इनवॉइस बेस लेकर के आया, मैंने उसके कॉरेस्पॉन्डिंग आईटीसी जो है वो अवेल कर लिए। अब वो कह रहे हैं जी आप आईटीसी अवेल करके आराम से बैठ जाओ, अभी हम आपको कोई तकलीफ नहीं देंगे। अब जो आपका सप्लायर है उसके एंड पे से हम चेक करेंगे कि उसने, उसने जो tax invoice based ITC pass on किया उसने वो अपना टैक्स गवर्नमेंट को पे किया या फिर नहीं किया। अगर उस इनवॉइस का टैक्स उसके एंड पे से गवर्नमेंट को नहीं पहुंचा, कब तक, जिस साल में ये सप्लाई हुई थी उस साल में, उस साल के बाद थर्टीएथ सितंबर हो गया फिर भी नहीं पहुंचा, इंपॉर्टेंट थर्टीएथ सितंबर, तो आपके बीच में एक ट्रांजैक्शन हुआ एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में, चाहे वो अप्रैल में हुआ हो, दिसंबर में हुआ हो या मार्च में हुआ हो, उस पूरे साल में कभी भी हुआ हो, अगर उस कॉरेस्पॉन्डिंग इनवॉइस का टैक्स उस सप्लायर के एंड से साल खत्म हो जाने के बाद सितंबर भी खत्म हो गया और गवर्नमेंट को वो पैसा नहीं पहुंचा, तो उन्होंने बोला सितंबर के बाद भाई साहब रेसिपिएंट हमने बहुत इंतजार कर लिया, अब रेसिपिएंट आपको जो होगा, आपने जो आईटीसी लिया था वो गवर्नमेंट को पे बैक करना पड़ेगा। अगर सामने वाला आदमी सितंबर तक भी पे नहीं करता है, साल खत्म हो जाने के बाद सितंबर तक भी पे नहीं करता है, तो रेसिपिएंट आपको ये जो आईटीसी आपने लिया था आपको ये पे बैक करना पड़ेगा, और ये पे बैक आपको थर्टीएथ नवंबर तक, ठीक है, उसके लिए क्या बोला, सितंबर साल खत्म हो जाने के बाद आपको पे बैक कब करना है, साल खत्म हो जाने के बाद थर्टीएथ नवंबर तक, थर्टीएथ नवंबर तक जो होगा वो आपको पे बैक करना पड़ेगा। और बड़ा ध्यान से सुनिएगा, अगर आप थर्टीएथ नवंबर तक खुद से पे बैक कर देते हैं तो हम आपसे कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे। अगर आप थर्टीएथ नवंबर तक खुद से पे बैक कर देते हैं तो हम आपसे कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे। बट अगर आप थर्टीएथ नवंबर तक पे नहीं करते हैं, उसके बाद पे करते हैं, थर्टीएथ नवंबर तक पे नहीं करते उसके बाद पे करते हैं, तो फिर आपको वो पे बैक जो होगा वो इंटरेस्ट के साथ जो होगा वो करना पड़ेगा। थर्टीएथ नवंबर तक कर दो नो इंटरेस्ट, थर्टीएथ नवंबर के बाद करोगे तो फिर इंटरेस्ट के साथ जो होगा वो आपको पे बैक करना पड़ेगा। और अगर आपने नहीं किया तो हम डेफिनेटली हम आपसे वो रिकवर भी कर सकते हैं। फिर उसके बाद इसी रूल में उन्होंने ये लिखा, एक बार आपसे इस तरीके से पे बैक हो गया या हमने रिकवर कर लिया, बाद में सप्लायर जो है उसे पे कर देता है, तो फिर आपके पास रीअवेलमेंट का राइट रहेगा। और आप सभी लोग जानते हैं जब रीअवेलमेंट की बात आती है तो वहां पर आईटीसी अवेलमेंट की जो टाइम लिमिटेशन है वो कभी भी अप्लाई नहीं होती है। तो ये सारी बातें जो है बेसिकली रूल नंबर 37 ए में लिख दी गई है। होपफुली बड़ा सिंपल है, इसमें कोई स्पेशल एफर्ट्स की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद आईटीसी से रिलेटेड जो दूसरी AMENDMENT हुई है वो अगेन सेक्शन 16(2 वाले एरिया से ही रिलेट करती है। अब आप याद करिएगा 16(2 में आपने एक सेकंड प्रोविजो पढ़ा था, याद कराता हूं क्या कहानी थी। आप एक सप्लायर के पास से एक सप्लाई लेकर के आए, आपकी इनवर्ड सप्लाई है, इनवॉइस बेस्ड आपने सप्लाई ली, आपने जो है आईटीसी ले लिया और लेट्स सपोज आपके सप्लायर ने भी अपनी रिटर्न में सप्लाई को डिक्लेयर करके जो है प्रॉपर जीएसटी पे कर दिया। अच्छा, लेकिन आपने सप्लायर से वो जो सप्लाई ली है, गुड्स या सर्विस जो भी, वो आपने उधार पर ली है, आपने अभी सप्लायर को पेमेंट नहीं करी, आप सप्लायर से उधार पर लेकर के आए हैं। अब आपको याद आ गया होगा, आपने पढ़ा था सेक्शन 62 के सेकंड प्रोविजो में लिखा हुआ था कि भाई साहब अगर उधार पर भी कोई रेसिपिएंट सप्लाई लेता है तो फिर वो अपना आईटीसी नॉर्मल तरीके से अवेल कर सकता है। हाँ, लेकिन उसको ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि उसने अगर उधार पर सप्लाई ली है तो इनवॉइस के 180 डेज के अंदर उसे अपने सप्लायर को जो भी पेमेंट उसकी बनती है वो कर देनी चाहिए। और अगर वो ऐसे पेमेंट नहीं करता है तो फिर उसने जो आईटीसी लिया था वो जो होगा उसको रिवर्स करना पड़ेगा, वो उसे पे बैक करना पड़ेगा अलोंग विद द इंटरेस्ट. याद आ गया है? यस। 180 डेज में अगर आप अपने सप्लायर को, सप्लायर ने जो भी आपको क्रेडिट दिया, आप अगर उसको पे नहीं करते हैं तो फिर आपको एक बार के लिए अपना आईटीसी विद इंटरेस्ट रिकवर करना पड़ेगा। आप बाद में पे कर देते हैं तो फिर आपको जो होगा रीअवेलमेंट का राइट रहेगा। ये आपने 16(2 में पढ़ा था। अब 16(2 में आपको ये जो पे करना होता है वो कैसे करना होता है, क्या प्रोसीजर होता है, उसके लिए साथ में था रूल 37। ये रूल नंबर 37 भी आपको डिटेल में पढ़ाया गया था। अब ये जो रूल नंबर 37 है इसमें लास्ट लास्ट टाइम कुछ AMENDMENT हुई थी, हमने लास्ट AMENDMENT लेक्चर का भी पूरा डिस्कशन किया था। 16(2 कहता था भाई पे करोगे, पेमेंट का तरीका रूल 37 में लिखा होगा, और रूल 37 में पेमेंट के तरीके को लेकर के अभी पीछे कुछ छोटी मोटी कॉस्मेटिक AMENDMENT हुई थी। अच्छा, वो जो AMENDMENT हुई थी उस AMENDMENT करते टाइम गवर्नमेंट ने जब AMENDMENT करी थी तो कुछ लीगल लैंग्वेज में अनइंटेंडेड हो गया था। रूल 37 को जब उन्होंने लास्ट टाइम अमेंड किया था तो उसमें कुछ अनइंटेंडेड हो गया था। मैं आपको याद कराता हूं, रूल 37 जब हमने पढ़ा था लेक्चर में तो हमने ये बताया था, मान लीजिए आपने सप्लायर से उधार पर माल खरीदा, 180 डेज में आप उसकी जो पेमेंट बनती है वो पूरी नहीं करते हो, आप 70% पे कर चुके हो।
आपने सिर्फ 30% रोक रखा है, 70% पे कर चुके हो, सिर्फ 30% आपने रोक रखा है। तो अब बताओ आपको क्रेडिट का रिवर्सल कितना पड़ेगा? बढ़िया, आपको याद आ गया होगा रूल 37 ये कहता था भाई साहब आपने उसे सारा नहीं दिया या थोड़ा नहीं दिया, आपको पूरा क्रेडिट जो होगा वो पे बैक जो होगा वो करना पड़ेगा। और ये बेटा ये बात गलत थी, इस बात को रेसिपिएंट ने काफी ऑब्जेक्शन दिया। उन्होंने बोला भाई साहब आप रिवर्सल क्यों करा रहे हो नॉन पेमेंट की वजह से, हमने अगर उसे 70% दे दिया, 30% अनपेड है, तो आपको प्रो राटा रिवर्सल के प्रोविजन जो है वो देने चाहिए। और इनफैक्ट रूल 37 लास्ट टाइम जब अमेंड हुआ था उससे पहले प्रो राटा रिवर्सल के प्रोविजन ही थे। तो लोगों ने बोला जी आपने रूल 37 में AMENDMENT करके गलती कर दी है, तो गवर्नमेंट ने अपनी वो गलती सुधारी, रूल 37 को एक बार से फिर से रेट्रोस्पेक्टली अमेंड कर दिया गया और अब क्लियर कट उसमें लिख दिया गया है कि अगर आपने सप्लायर को पे बैक नहीं किया तो जितना पे बैक नहीं किया प्रो राटा बेसिस पर आपको जो होगा वो रिवर्सल करना पड़ेगा। होपफुली आपको ये बात समझ में आ गई है। तो बड़ी सिंपल सी AMENDMENT है, उस चार्ट में छोटा सा चेंज कर लेना है, जितना पे नहीं करोगे उतने हिसाब से आपको रिवर्सल पे बैक जो होगा वो करना पड़ेगा। फिर उसके बाद आईटीसी वाले चैप्टर में एक सीबीआईसी की क्लैरिफिकेशन इशू की गई है। वो क्लैरिफिकेशन भी बड़ी सिंपल सी है। ये क्लैरिफिकेशन इशू की गई है ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर को लेकर के। मान लीजिए कोई इंडियन शिपिंग कंपनी है, let's suppose XYZ shipping company Indian, ठीक है, उसके पास एक इंडियन एक्सपोर्टर आता है, एक इंडियन एक्सपोर्टर है जो कि यूएसए में किसी को गुड्स का एक्सपोर्ट कर रहा है, यूएसए में किसी को गुड्स का एक्सपोर्ट कर रहा है और वो एक्सपोर्ट कर रहा है सीआईएफ बेस पर, मतलब उसने बाहर से पैसा ले लिया है और उसको ये बोल दिया तुम टेंशन मत लो, मैं तुमको गुड्स जो होगा वो यूएसए के पोर्ट तक पहुंचा करके दूंगा, मैंने तुमसे पैसा गुड्स का जो लिया है उसमें ट्रांसपोर्टेशन वगैरह सब ले लिया है, ठीक है। अब ये जो इंडियन एक्सपोर्टर है जब ये सीआईएफ बेसिस पर इस तरीके से सेल करता है तो गुड्स को इसे बाहर भिजवाना है, तो गुड्स को बाहर भिजवाने के लिए ये इंडियन शिपिंग कंपनी के पास ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस लेने के लिए आया। कौन सी सर्विस? ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस लेने के लिए आया। ध्यान से सुनिएगा जरा, इशू मजेदार लगेगा आपको। अब इंडियन शिपिंग कंपनी के पास एक इंडियन कस्टमर आया, इंडियन शिपिंग कंपनी के पास एक इंडियन कस्टमर आया गुड्स ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस को लेने के लिए। तो अब इंडियन शिपिंग कंपनी जो होगी वो अपनी सर्विस का जब पीओएस निकालेगी तो आप सभी को पता है सेक्शन 12 में निकाला जाएगा। क्यों? बिकॉज सप्लायर और रेसिपिएंट दोनों इंडिया में है, सेक्शन 12 लगेगा। सेक्शन 12 में ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की सर्विस का पीओएस 12(8 में निकाला जाता है, तो 12(8 में निकाला जाएगा। अब आपको ये ध्यान में रखना है 12(8 में पीओएस निकालते टाइम वैसे तो नॉर्मल रूल ये होता है कि बी टू बी सप्लाई है तो फिर location of recipient, B to C supply है तो फिर कुछ और प्रोविजन थे पिकिंग अप पॉइंट। लेकिन आपको ध्यान होगा 12(8 में एक प्रोविजो था जो सिंपली ये कहता था अगर जो ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस दी जा रही है उसमें गुड्स जो होंगे वो इंडिया से उठा करके बाहर लेकर के जाए जाएंगे तो फिर उसका पीओएस जो होगा वो लिया जाएगा destination of goods, destination of goods. तो अकॉर्डिंगली इस केस में क्योंकि गुड्स जो है वो इंडिया से बाहर लेकर के जाएंगे तो 12(8 का प्रोविजो लगेगा, जिसके हिसाब से पीओएस बनेगा डेस्टिनेशन ऑफ गुड्स। और डेस्टिनेशन ऑफ गुड्स हमारे एग्जांपल में यूएसए बेसिकली आउटसाइड इंडिया है, तो पीओएस क्या निकलेगा आउटसाइड इंडिया।
अब बेसिकली स्टोरी क्या हो गई, एक इंडियन सप्लायर ने इंडियन रेसिपिएंट को सर्विस की सप्लाई करी है और वो सप्लाई कहां करी है, आउटसाइड इंडिया। आप सबको ये पता है कि ये वाला केस जो होगा वो एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस में क्वालिफाई नहीं करेगा, बिकॉज एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस तब माना जाता है जब सप्लायर किसी फॉरेन रेसिपिएंट को बाहर सर्विस दे। यहां पर सप्लाई जो है वो इंडियन रेसिपिएंट को दी जा रही है, तो ये पीओएस भले ही आउटसाइड इंडिया जाएगा बट ये एक्सपोर्ट का केस नहीं बनेगा, और क्योंकि ये एक्सपोर्ट का केस नहीं बनेगा तो इस केस में जो सप्लायर होगा उसको कोई जीरो रेटिंग के बेनिफिट नहीं मिलेंगे, उसके पास कोई ऐसा रास्ता नहीं होगा कि बिना पेमेंट के वो काम कर ले, उसे जीएसटी हर हालत में गवर्नमेंट को पे ही करना पड़ेगा, तो वो जीएसटी जो होगा वो कोरेस्पॉन्डिंगली इंडियन एक्सपोर्टर को जो होगा वो चार्ज भी करेगा। अब आपसे मैं पूछता हूं बेटा, ये जो जीएसटी चार्ज करेगा ये कौन सा जीएसटी चार्ज करेगा, मतलब इसकी सप्लाई इंट्रा स्टेट सप्लाई है या फिर इंटर स्टेट सप्लाई है? तो आप सभी को पता है हमारे पास केस क्या है, सप्लायर है इंडिया का बट पीओएस कहां है, आउटसाइड इंडिया। सप्लायर इंडिया का है, पीओएस आउटसाइड इंडिया है, तो ये इंट्रा स्टेट तो हो ही नहीं सकती, ये इंटर स्टेट सप्लाई बनेगी। तो अकॉर्डिंगली इस केस में जो जीएसटी पिक्चर में आएगा वो आईजीएसटी आएगा, ये सप्लाई आपकी इंटर स्टेट सप्लाई बनती है। अब ये जो सप्लायर होगा ये अपने इनवॉइस में आईजीएसटी चार्ज करके जो होगा वो इंडियन एक्सपोर्टर को इनवॉइस देगा। और क्वेश्चन पूछा गया कि भाई साहब ये जो इंडियन एक्सपोर्टर होगा क्या वो इसका आईटीसी ले पाएगा? तो ऑब्वियस सी बात है इंडियन एक्सपोर्टर के पास ये टैक्स पेड जो भी सप्लाई आएगी उसका ये आईटीसी ले पाएगा। और ना सिर्फ ये आईटीसी ले पाएगा, क्योंकि इसने एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स का काम किया है तो वो एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स का काम इसने अंडर बॉन्ड और एलयूटी किया होगा, तो इस आईटीसी का कॉरेस्पॉन्डिंग रिफंड भी जो होगा ये जीएसटी के प्रोविजन के हिसाब से ले पाएगा। तो ये सिंपल सी क्लैरिफिकेशन उन्होंने जो है वो इशू करके दी है कि अगर Indian shipping company Indian exporter को सर्विस देगी तो ये एक इंटरस्टेट सप्लाई है, एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस का केस नहीं है, आप जीएसटी चार्ज करेंगे और जो इंडियन एक्सपोर्टर होगा वो प्रॉपरली इसका आईटीसी एंड एसोसिएटेड रिफंड भी क्लेम कर पाएगा। ये अगर उन्होंने क्लैरिफिकेशन नहीं भी दी होती तो भी अगर हम अपना लॉ जो पड़ा हुआ है उसको अप्लाई करते तो सेम आंसर आता, तो इसमें कुछ नथिंग स्पेशल वाली बात है। ठीक है जी, चलिए तो ये हमारे आईटीसी से रिलेटेड प्रोविजन जो है वो कवर हो जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर यही होता है। और देखो सिंपल सी बात है, मैंने कहा था ना आपको आपकी बात ज्यादा अमेंडमेंट्स नहीं है। चलिए फिर उसके बाद अगला चैप्टर जो AMENDMENT का रिलेटेड है that is your chapter of invoicing. Invoicing वाले चैप्टर में AMENDMENT हुई है, बड़ी छोटी छोटी AMENDMENT हुई है। पहले सिंपल AMENDMENT की बात कर दूं, चलो रूल 46A। रूल 46A करके क्या था आपको याद होगा, अगर एक सप्लायर सप्लाई कर रहा है, उसने जो गुड्स सप्लाई किए, उसने जो गुड्स सप्लाई किए अगर वो टैक्स वाले गुड्स है तो फिर टैक्सेबल गुड्स है तो फिर वो क्या इशू करेगा, टैक्स इनवॉइस। अगर उसने जो गुड्स सप्लाई किए वो एग्जेम्प्टेड गुड्स है जिनके ऊपर टैक्स नहीं है तो फिर वो क्या इशू करेगा, बिल ऑफ सप्लाई। याद है आपको, आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, टैक्सेबल सप्लाई करोगे तो टैक्स इनवॉइस रेस करोगे, ठीक है, और अगर आप एग्जेम्प्टेड गुड्स करोगे तो आप बिल ऑफ सप्लाई जो होगा वो रेस करोगे। अब आपको याद आता होगा रूल 46A करके हमने एक रूल पढ़ा था जिसमें हमने ये बोला था अगर एक पर्सन के पास एक बायर आया और एक बायर उससे टैक्स वाले गुड्स भी खरीद रहा है और एग्जेम्प्टेड गुड्स भी खरीद रहा है, तो क्या वो उसे दो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट इशू करेगा अलग अलग या एक ही डॉक्यूमेंट इशू कर सकता है? तो लॉ ने क्या लिख रखा था, अगर जो सामने वाला खरीदने आया वो रजिस्टर्ड पर्सन है, मतलब बी टू बी सप्लाई का केस है, तो, तो आपको सेपरेट डॉक्यूमेंटेशन इशू करने पड़ेंगे। बट अगर वो अनरजिस्टर्ड पर्सन है, मतलब आप बी टू सी कैटेगरी की सप्लाई कर रहे हैं, तो आप उसे एक ही डॉक्यूमेंट जो है वो इशू करके taxable as well as exempt goods दोनों दे सकते हैं। और उस डॉक्यूमेंट का क्या नाम था, invoice cum bill of supply. ये बात हमने रूल 46 ए में पढ़ी थी, जिसमें लिखा था नॉट विस्टैंडिंग एनीथिंग। इनवॉइस वाला रूल भी उन्होंने ओवररूल कर दिया था, बिल ऑफ सप्लाई वाला रूल भी ओवररूल कर दिया था और कहा था जी invoice cum bill of supply जो है वो आप इशू कर सकते हैं। अब उस रूल में जब उन्होंने ओवर रूलिंग करी थी तो ओवर रूलिंग करने की वजह से कुछ लोगों का यह कहना था अगर हम एक ही डॉक्यूमेंट पर दोनों सप्लाई कर रहे हैं तो क्योंकि इनवॉइस वाला रूल भी ओवर रूल हो गया और बिल ऑफ सप्लाई वाला रूल भी ओवर रूल हो गया, तो जो इनवॉइस का बिल ऑफ सप्लाई हम बनाएंगे उसको हम अपनी मर्जी से डिजाइन कर सकते हैं, उस पर हम जो चाहे वो लिखे, जो चाहे वो ना लिखे। तो लॉ ने बोला भाई ऐसी इंटेंशन नहीं है, आपको हमने सिंगल डॉक्यूमेंट बनाने की इजाजत दी है, but so far as document पर डिटेल होनी चाहिए वो तो आपकी होनी चाहिए, टैक्सेबल गुड्स के रिस्पेक्ट में इनवॉइस की सारी डिटेल होनी चाहिए और एग्जेम्प्टेड गुड्स के रिस्पेक्ट में बिल ऑफ सप्लाई वाली डिटेल जो है वो सारी होनी चाहिए। डॉक्यूमेंट भले ही एक हो बट डिटेल्स दोनों वाली प्रॉपर होनी चाहिए। तो उन्होंने 46 ए में सिंपली एक प्रोविजन इंट्रोड्यूस कर दिया जिसमें उन्होंने सिंपली बोला है कि नॉट विस्टैंडिंग हमने जरूर कहा है, लेकिन आपको so far as particulars are concern तो पर्टिकुलर एसोसिएटेड जो होंगे वो कैप्चर करने पड़ेंगे। मुझे नहीं लगता ये AMENDMENT किसी भी एंगल से, एग्जामिनेशन एंगल से पूछे जाने लायक है। हाँ, सिर्फ पढ़ लिया, दैट इज ओके। दूसरी AMENDMENT जो एग्जामिनेशन एंगल से पूछे जाने लायक है वो हमारे पास है रूल 46 में। ठीक है, जब कभी भी टैक्सेबल गुड्स बेचे जाते हैं तो फिर इनवॉइस काटा जाता है और उस इनवॉइस पर क्या क्या पर्टिकुलर्स कैप्चर करने होते हैं वो बताए गए हैं रूल 46 में। बड़ी इंपॉर्टेंट AMENDMENT है, ध्यान से सुनिएगा। जब कभी भी टैक्सेबल गुड्स बेचे जाएंगे तो रजिस्टर्ड पर्सन क्या काटेगा, टैक्स इनवॉइस, और टैक्स इनवॉइस तैयार करते टाइम उसे इनवॉइस पर क्या क्या पर्टिकुलर्स लिखने होते हैं वो हमें बताया गया था रूल 46 में। बड़े सारे पर्टिकुलर्स बताए गए थे आपको, वो सारे आपने पढ़ रखे हैं, याद होंगे, मैं स्पेसिफिक बात करता हूं। रूल 46 ये कहता था अब आपने टैक्सेबल गुड्स बेचे, आपने जिस व्यक्ति को बेचे अगर वो है रजिस्टर्ड पर्सन, मतलब आपकी सप्लाई है B to B supply, B to B supply, तो आपको इस बी टू बी सप्लाई के रिस्पेक्ट में अब जो डिटेल कैप्चर करनी है रेसिपिएंट की, वो रेसिपिएंट का नेम, एड्रेस एंड उसका जीएसटीएन नंबर ये कैप्चर करना है, name, address and GSTN number. ठीक है, अब चाहे आपने उसे कितनी भी वैल्यू के गुड्स बेचे, अगर आपने रजिस्टर्ड पर्सन को बेचे है, बी टू बी सप्लाई है, तो आपको ये डिटेल्स कैप्चर करनी है। ठीक है, बट अगर आपके पास आया है कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन, मतलब आपकी सप्लाई है बी टू सी सप्लाई, तो उस केस में उन्होंने आपको ये फार्मूला लिख करके दिया था कि बी टू सी सप्लाई के केस में आप चेक करना कि आप जो सप्लाई कर रहे हैं उसकी वैल्यू कितनी है। अगर बी टू सी सप्लाई आप कर रहे हो और आपकी वैल्यू ऑफ सप्लाई जो है वो पचास हजार या उससे ज्यादा की है, बड़े अमाउंट की सप्लाई है, तो उस केस में भी आपको रेसिपिएंट से रिलेटेड पर्टिकुलर्स कैप्चर करने पड़ेंगे। और वहां लिखा गया था कि अब बड़ी वैल्यू की सप्लाई है पचास हजार या उससे ज्यादा की, तो जो आप कैप्चर करेंगे वो आप रेसिपिएंट का नेम, उसका एड्रेस, वो कौन से स्टेट में है, स्टेट का कोड, वो सब कैप्चर करेंगे। और अगर आपने गुड्स की सप्लाई करी है तो जिस एड्रेस पर आपने गुड्स की डिलीवरी दी है, एड्रेस ऑफ डिलीवरी, वो भी जो होगा वो आप कैप्चर करेंगे। फिर उसके बाद बात आती है अगर आपने बी टू सी सप्लाई करी है लेकिन कम वैल्यू वाली करी है, मतलब पचास हजार से कम वैल्यू, इसको ध्यान से सुनिएगा, इससे रिलेटेड AMENDMENT है, ठीक है। अगर आपने बी टू सी सप्लाई करी है लेकिन कम वैल्यू की करी है, पचास हजार से कम वाली, तो उस केस में उन्होंने बोला था उस केस में आप अगर चाहे तो अपने इनवॉइस पर रेसिपिएंट की कोई भी डिटेल्स कैप्चर ना करे, चल जाएगा, चल जाएगा। दोबारा बोलता हूं, बी टू बी में तो हर हालत में करोगे, वो जरूरी भी है क्योंकि आईटीसी पास ऑन होगा। बी टू सी के केस में उन्होंने क्या बोला, भले ही आईटीसी पास ऑन ना होना हो, अगर बड़ा ट्रांजैक्शन है पचास हजार या उससे ज्यादा तो रेसिपिएंट की डिटेल कैप्चर करना, बट अगर पचास हजार से कम का ट्रांजैक्शन है तो ठीक है, आप जो है वो कैप्चर मत करना, आप सिंपली कैश का बिल भी जो है वो आप बना सकते हैं। जैसे कि आप नॉर्मली देखते हैं रेस्टोरेंट में आप जाते हैं, रेस्टोरेंट वाला आपको सप्लाई कर रहा है, दो तीन हजार का आपने खाना खाया तो वो आपसे आपका नाम डिटेल लेकर के इनवॉइस पर मेंशन नहीं करता, बिकॉज लॉ के हिसाब से पचास हजार से कम की वैल्यू के लिए विदाउट रेसिपिएंट डिटेल्स भी जो है वो चल जाएगा। Are you okay with this? अच्छा, मैं दोबारा दोहराऊंगा यहां पर। अब वो ये कहते थे बी टू सी सप्लाई के केस में अगर लो वैल्यू सप्लाई है, पचास हजार से कम की वैल्यू ऑफ सप्लाई है, तो आपको रेसिपिएंट की डिटेल्स कैप्चर करने की जरूरत नहीं है। बट हाँ, अगर रेसिपिएंट स्पेसिफिकली आपसे ये आके कहता है नहीं मुझे इनवॉइस चाहिए, मेरे नाम से चाहिए, अगर वो आपको ऐसा कहता है तो फिर आपको रेसिपिएंट की एसोसिएटेड डिटेल कैप्चर करनी पड़ेगी, उसका नाम, उसका address, state, state code as well as address of delivery of goods, वो जो होंगे वो कैप्चर करने पड़ेंगे। कहने का मतलब यह है लो वैल्यू के केस में नॉर्मल रूल क्या है, मत करना, बट अगर सामने वाला मांगेगा तो फिर आपको कैप्चर करके उसे प्रॉपर इनवॉइस देना पड़ेगा। Are you okay with this? Yes. अब इसमें एक AMENDMENT जो हुई है वो AMENDMENT सुनिएगा, लो वैल्यू ऑफ सप्लाई के केस में बोल रहा हूं। अब ये जो रूल 46F था जो ये कहता था छोटी वैल्यू के केस में नहीं भी करोगे तो चल जाएगा, नहीं भी करोगे तो चल जाएगा, मान के चलते हैं रेसिपिएंट को नहीं चाहिए डिटेल और आप अपनी तरफ से अब नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। अब उसमें एक प्रोविजो इंसर्ट कर दिया गया और ये बोला गया है कि लो वैल्यू के केस में वैसे तो रेसिपिएंट की डिटेल नहीं होगी, चल जाएगा, बट अब एक एक्सेप्शन इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। और एक्सेप्शन क्या कहता है सुनिए ध्यान से। एक्सेप्शन ये कहता है अगर आप ईसीओ हैं, वेबसाइट है आपकी, उसके थ्रू सप्लाई कर रहे हैं सर्विस, गुड्स नहीं, सर्विस की सिर्फ एक्सेप्शन सिर्फ सर्विस के लिए इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। अगर आप है ईसीओ वेबसाइट के थ्रू सर्विस सप्लाई कर रहे हैं, या आप ईसीओ नहीं है लेकिन आप किसी ईसीओ वेबसाइट के थ्रू सप्लाई करते हैं, आपकी खुद की वेबसाइट है, आप खुद ईसीओ है, उससे सप्लाई ऑफ सर्विस कर रहे हैं, या आपकी वेबसाइट नहीं है लेकिन आप किसी ईसीओ की वेबसाइट के थ्रू जो है सप्लाई कर रहे हैं, दोनों केस में एज वेल एज अगर आप ओआईडीआर सर्विस की सप्लाई कर रहे हैं, अगर आप OIDR online database access and retrieval service की सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो एक्सेप्शन जो है वो सिर्फ सर्विसेज के लिए, ध्यान से सुनिएगा, एक्सेप्शन सिर्फ सर्विसेज के लिए, लॉजिक मैं बोल दूंगा क्यों, एक्सेप्शन सिर्फ सर्विसेज के लिए है कि क्या अगर आप कोई भी सर्विस सप्लाई कर रहे हैं अपनी वेबसाइट खोल के या किसी दूसरे की वेबसाइट से, या आप ओआईडीआर सर्विस की सप्लाई कर रहे हैं, तो उस केस में आपकी वैल्यू ऑफ सप्लाई पचास हजार से कम भी क्यों ना हो, आपको रेसिपिएंट की डिटेल्स कैप्चर करनी ही पड़ेगी। आपको रेसिपिएंट की डिटेल्स जो होगी वो कैप्चर करनी ही पड़ेगी। आपको उसका नाम, उसका address with pin code as well as state, ये डिटेल्स लेकर के आपको कैप्चर ही करनी पड़ेगी। ठीक है जी। तो पहले लोग क्या था, लो वैल्यू ऑफ सप्लाई है, रेसिपिएंट की डिटेल्स नहीं भी कैप्चर करो चल जाएगा, बट अब सर्विसेज के केस में और इन स्पेसिफिक केस में नहीं चलेगा। लो वैल्यू सप्लाई होगी तो भी आपको डिटेल्स होगी वो कैप्चर करनी पड़ेगी, मैंडेटरी कर दिया गया है। और साथ में लिखा गया ये जो डिटेल आप कैप्चर करेंगे ये डिटेल मानी जाएगी कि ये रेसिपिएंट का एड्रेस इन रिकॉर्ड है, ये address in record of the supplier है। अब आप कहोगे ये इंट्रोड्यूस क्यों किया गया, तो बेटा इसके लिंकेज जो है डिटेल में तो मैं आपके साथ जब AMENDMENT का एनालिसिस करूंगा वहां करूंगा, बाकी एक हल्का सा इशारा दे देता हूं बेटा। अब सुनिएगा, इसका बेसिक रीजन जहां से उठ करके आया वो ये है। आपको याद होगा कि जब प्लेस ऑफ सप्लाई निकालने की बात आती है, सेक्शन ट्वेल्व को रिकलेक्ट करा रहा हूं, एक इंडियन सप्लायर इंडियन रेसिपिएंट को सप्लाई कर रहा है सर्विस की, सेक्शन ट्वेल्व में। तो सेक्शन ट्वेल्व में ये लिखा हुआ है जनरली जब प्लेस ऑफ सप्लाई निकाली जाती है तो जो रेजिडरी रूल होता है वो आपको क्या कहता है, बी टू बी सप्लाई होती है तो लोकेशन ऑफ रेसिपिएंट होता है, बट अगर बी टू सी सप्लाई होती है तो पीओएस क्या होता है, पीओएस होता है एड्रेस इन रिकॉर्ड, रेसिपिएंट का एड्रेस इन रिकॉर्ड। अगर वो नहीं होता है तो फिर लोकेशन ऑफ सप्लाई। तो अब पहले क्या होता था, जब low value of supply of service की जाती थी, low value of supply of service की जाती थी और रेसिपिएंट की डिटेल कैप्चर नहीं की जाती थी, तो प्लेस ऑफ सप्लाई, तो place of supply B to C supply वाले केस में क्या बन जाता था, लोकेशन ऑफ सप्लाई। बट अब ये जो AMENDMENT हो गई है, इस AMENDMENT की वजह से जिन केसेस में लो वैल्यू ऑफ सप्लाई होने के बावजूद भी रेसिपिएंट की डिटेल कैप्चर की जाएगी, एड्रेस इन रिकॉर्ड आ जाएगा, उन सभी केसेस में प्लेस ऑफ सप्लाई भी जो है वो चेंज हो जाएगा। डिटेल एनालिसिस कराऊंगा जब डिटेल में AMENDMENT कराऊंगा। Are you okay with this? चलिए फिर इसके बाद इनवॉइसिंग को लेकर के अगली AMENDMENT, अगली AMENDMENT सिंपल सी है, इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल। इसमें ऐसे कोई AMENDMENT नहीं है, आपको याद है ना ई इनवॉइसिंग का कंसेप्ट। कुछ एंटिटीज है उनको क्या इनवॉइसिंग करनी है, कैसे करनी है, वो इनवॉइस बनाएंगे, बना करके वो इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर जो होगा उसको रिपोर्ट करेंगे, इनवॉइस रेफरेंस नंबर मिलेगा, फिर उस इनवॉइस का जो होगा वो इशू किया जाएगा। तो ये जो इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल है ये एक अलग पोर्टल होती है। आपको पता है जीएसटी की बेसिक पोर्टल अलग है, ई वे बिल की पोर्टल अलग है, और ये जो इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल है ये अलग है। अब पहले हमारे पास जो इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल थी वो सिर्फ एक ही थी। अब ई इनवॉइसिंग का स्कोप गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा बढ़ाया है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग ई इनवॉइसिंग कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन का वर्कलोड बढ़ गया है, तो इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल भी बढ़ा करके एक से अब टोटल जो है वो छह कर दी गई है। तो ये basically just for your knowledge है। पहले एक ही पोर्टल होती थी, गवर्नमेंट रन पोर्टल होती थी, अब टोटल छह कर दी गई है। इसमें से दो गवर्नमेंट रन कर रही है और चार जो है वो प्राइवेट एंटिटीज जो है वो रन कर रही है, जस्ट फॉर योर नॉलेज। फिर इसके अलावा एक चेंज इनवॉइसिंग वाले चैप्टर में जो हुआ है वो बेसिकली सीबीआईसी की तरफ से क्लैरिफिकेशन इशू की गई है। सीबीआईसी ने क्लैरिफिकेशन इशू करी है ई इनवॉइसिंग को लेकर के एक पर्टिकुलर एस्पेक्ट में। अब आपको याद होगा ई इनवॉइसिंग को लेकर के हमारे पास प्रोविजन क्या थे, अगर कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन है जिसका एग्रीगेट टर्नओवर 2017-18 से लेकर के कोई भी पिछले साल में पा-, दस करोड़ से ज्यादा रहा है तो उसके ऊपर ई इनवॉइसिंग एप्लीकेबल है। बट हाँ, ई इनवॉइसिंग के स्कोप से कुछ एंटिटीज को बाहर रखा गया था, जैसे कि हमारे पास बैंकिंग कंपनी थी। अब बैंकिंग कंपनी ई इनवॉइसिंग के स्कोप से बाहर है, आप सबको पता है। अब एक इशू जो था, एक क्वेश्चन जो था वो सीबीआई से पूछा गया कि जब बैंकिंग कंपनी को आपने ई इनवॉइसिंग के स्कोप से बाहर रखा है तो बेसिकली बैंकिंग कंपनी इनवॉइसिंग नहीं करेगी, लेकिन कब नहीं करेगी, जब बैंक बैंकिंग सर्विस दे रहा होगा तब, या अगर बैंक ने बैंकिंग सर्विस नहीं दी, बैंक ने मान लो कोई अपने पुराने गुड्स बेचे, कोई सेल ऑफ गुड्स का काम किया, तो क्या सेल ऑफ गुड्स वाला जो काम किया उसके रिस्पेक्ट में भी वो ई इनवॉइसिंग के प्रोविजन से बाहर रहेगा। देखो प्राइमा फेसी जब मैं बोलूंगा कि बैंकिंग कंपनी को इनवॉइसिंग नहीं करनी तो इंप्रेशन ये जाएगा कि बैंकिंग कंपनी बैंकिंग सर्विस दे रही है, इनवॉइसिंग नहीं करनी। लेकिन अब बैंक वाले ने अपने सेकंड हैंड गुड्स बेचे तो फिर उनको मन में ये डाउट आया कि क्या मैं इनवॉइसिंग से अभी भी बाहर रहूंगा या मैं सिर्फ बैंकिंग सर्विस के लिए बाहर था, सेल ऑफ गुड्स के लिए मुझे इनवॉइस इशू करना पड़ेगा। तो सीबीआईसी ने सिंपल सी क्लैरिफिकेशन दी जी, हमने बोला बैंकिंग कंपनी बाहर है, बैंकिंग कंपनी बाहर है तो वो बाहर है, चाहे उसकी एक्टिविटी सेल ऑफ गुड्स की हो, सप्लाई ऑफ सर्विस की हो, किसी भी तरीके की हो, एंटिटी वाइज एक्सक्लूजन है, एंटिटी क्या काम कर रही है उसके हिसाब से एक्सक्लूजन नहीं है। बड़ी सिंपल सी क्लैरिफिकेशन है। चलिए जी बढ़ते हैं आगे। फिर इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट आपका AMENDMENT का जो चैप्टर है that is e way bill. E way bill, e way bill में बड़ी सिंपल सी AMENDMENT हुई है। ई वे बिल आपको पता है ई वे बिल कब काटना होता है कब नहीं काटना होता। ई वे बिल कुछ केसेस में नहीं काटना होता। रूल 138(14 में बताए गए थे केसेस जहां ई वे बिल काटने की जरूरत नहीं होती है। आपकी कंसाइनमेंट वैल्यू कुछ भी हो आपको ई वे बिल नहीं काटना अगर रूल 138(14 में बताए गए केसेस में आप कवर्ड होते हैं। उसमें से एक एग्जांपल आपको याद होगा ज्वेलरी, ठीक है ना, कि ज्वेलर्स वगैरह आप ज्वेलरी बेच रहे हैं तो वो अपना बेचने से पहले डिटेल दे कि ये ज्वेलरी यहाँ जा रही है वो जा रही है, रिस्की प्रोपोजिशन हो जाएगा, तो ज्वेलरी के रिस्पेक्ट में ई वे बिल के प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होते हैं। याद आता है आपको? यस। अब बेटा रूल 138 में जो ये लिखा हुआ था ज्वेलरी के रिस्पेक्ट में ई वे बिल नहीं काटना, इसमें एक चेंज कर दिया गया है। उन्होंने बोला जी ज्वेलरी के रिस्पेक्ट में ई वे बिल नहीं काटना, बट अगर आर्टिफिशियल ज्वेलरी होगी, आर्टिफिशियल ज्वेलरी होगी तो उसके लिए जो होगा वो ई वे बिल जो होगा वो काटना पड़ेगा। पहले यहां लिखा होता था ज्वेलरी, अब इसमें जो है आगे लिख दिया गया except artificial jewellery, imitation jewellery बोलते हैं उसे टेक्निकल वर्ड्स में। तो उन्होंने बोला जी आर्टिफिशियल ज्वेलरी के रिस्पेक्ट में ई वे बिल काटना जो होगा वो मैंडेटरी रहेगा। पहले किसी भी ज्वेलरी के रिस्पेक्ट में नहीं था, अब आर्टिफिशियल ज्वेलरी के रिस्पेक्ट में ई वे बिल काटना मैंडेटरी हो गया है। सिंपल AMENDMENT है। नेक्स्ट हम बात करते हैं reverse charge. Reverse charge one of the important chapter, but इसमें बड़ी छोटी सी एंड सिंपल सी AMENDMENT हुई है। क्या AMENDMENT हुई है बताता हूं। रिवर्स चार्ज जब आपने पढ़ा था तो हमने दो स्पेसिफिक एंट्री पढ़ी थी, entry number 5A and entry number 5। ये वो रिवर्स चार्ज की एंट्री थी जो कि गवर्नमेंट की सप्लाई ऑफ सर्विस से रिलेटेड रिवर्स चार्ज की बात करती थी। एंट्री नंबर 5A में हमने ये पढ़ा था कि अगर कोई central government, state government, union territory या लोकल अथॉरिटी वो सर्विस दे रहे हैं रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की, और सर्विस जिसको दी जा रही है वो है रजिस्टर्ड पर्सन, तो इस केस में रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल रहेगा, वो रजिस्टर्ड पर्सन जीएसटी पे करेगा।
एंट्री नंबर फाइव में हमने ये पढ़ा था central government, state government, union territory या लोकल अथॉरिटी, उन्होंने अगर कोई अदर सर्विस दी, रेंटिंग नहीं, कोई अदर सर्विस दी और अदर में भी पीपीटी को छोड़ करके, पीपीटी का मतलब वो पोस्टल ऑफिस की सर्विस को छोड़ करके, पोर्ट एयरपोर्ट की सर्विस को छोड़ करके एंड ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स और पैसेंजर की सर्विस को छोड़ करके, इन तीन कैटेगरी ऑफ सर्विस को छोड़ करके अगर गवर्नमेंट लोकल अथॉरिटी की तरफ से कोई अदर सर्विस दी गई और किसको दी गई, बिजनेस एंटिटी को, भले ही वो रजिस्टर्ड हो अनरजिस्टर्ड हो, रिवर्स चार्ज जो होगा वो एप्लीकेबल रहेगा। तो ये दो एंट्रीज थी, दोबारा बोल देता हूं। फाइव ए में government renting of immovable property की सर्विस दे रही है रजिस्टर्ड पर्सन को, एंड फाइव में अदर सर्विस पीपीटी को लेकिन छोड़ करके सर्विस दी जा रही है बिजनेस एंटिटी को, भले ही वो रजिस्टर्ड हो या फिर अनरजिस्टर्ड हो, तो फिर रिवर्स चार्ज जो होगा वो एप्लीकेबल रहेगा। ठीक है जी। अब बहुत कम लोग जानते होंगे क्योंकि इसका डिस्कशन भी बहुत सारे टीचर नहीं करते हैं, तो थोड़ा ध्यान देना। अब ये जो रिवर्स चार्ज की एंट्री थी इसमें एसोसिएटेड एक एक्सप्लेनेशन थी, स्टडी मटेरियल में हमने दी थी, उसमें यह लिखा हुआ था कि ये जो रिवर्स चार्ज की एंट्री है ये बात कर रही है अबाउट गवर्नमेंट लोकल अथॉरिटी। अब हम बात लेकिन करते हैं पार्लियामेंट की या कोई स्टेट लेजिस्लेचर की। अच्छा, आप सारे लोग जानते हैं पार्लियामेंट भारत की संसद, ये एक अलग है और सरकार की जब हम बात करते हैं तो ये अलग है। Parliament is an independent body, legislative body है, ठीक है जी। जो ये सेंट्रल गवर्नमेंट वगैरह है ये एग्जीक्यूटिव बॉडी है, पार्लियामेंट लॉ मेकिंग बॉडी है, लेजिस्लेटिव बॉडी है, और स्टेट लेवल पर लेजिस्लेटिव बॉडी क्या है, स्टेट लेजिस्लेचर। अब आरसीएम की एंट्री किसके लिए बनाई गई थी, सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जीक्यूटिव बॉडी के लिए, लेकिन एक्सप्लेनेशन थी, उस एक्सप्लेनेशन में ये लिखा हुआ था एंट्री भले ही गवर्नमेंट के लिए बनाई गई हो, लेकिन एक्सप्लेनेशन ये कहती थी पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर के एंड पर अगर इस तरीके का इशू आएगा तो आरसीएम की एंट्री इनके ऊपर भी एप्लीकेबल रहेगी। कहने का मतलब उन्होंने आरसीएम की एंट्री में भले ही गवर्नमेंट लिखा हो, बट वो आरसीएम उन्होंने एक्सटेंड कर रखा था, अगर वही एक्टिविटीज जो होंगी वो पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा की जाएगी। कहने का मतलब अगर पार्लियामेंट में किसी को रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी का काम दिया गया, ठीक है ना, पार्लियामेंट में मान लीजिए अपना एक कमरा किसी को रेंट पर दे दिया और रजिस्टर्ड पर्सन को दे दिया, तो वो जो ऊपर वाली आरसीएम की एंट्री है वो पार्लियामेंट के ऊपर भी अप्लाई होगी और जिस रजिस्टर्ड पर्सन को रेंट पर दिया गया है आरसीएम की वजह से वो जीएसटी जो होगा वो पे करेगा। This was the explanation. Are you okay with this? अब इस एक्सप्लेनेशन में AMENDMENT की गई है और AMENDMENT करके यहां पर लिख दिया गया है कि ऊपर वाली जो आरसीएम की एंट्री है जो हमने पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर के ऊपर अप्लाई कराई थी वो अब कोर्ट एंड ट्रिब्यूनल्स के ऊपर भी एप्लीकेबल होगी, कोर्ट एंड ट्रिब्यूनल्स के ऊपर भी एप्लीकेबल होगी, कोर्ट एंड ट्रिब्यूनल्स के ऊपर भी एप्लीकेबल होगी। ये यहां पर वर्ड ऐड कर दिए गए। कहने का मतलब क्या हो गया, मान लीजिए कोई कोर्ट है, ठीक है जी, कोर्ट है आपके पास, जुडिशरी हो गई, ठीक है ना। तो अब ये जो जुडिशरी बॉडी है कोर्ट एंड ट्रिब्यूनल, इन्होंने लेट्स सपोज कोर्ट में कोई प्रीमाइस किसी रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी का काम किसी रजिस्टर्ड पर्सन को करके दिया, तो अब कोर्ट एंड ट्रिब्यूनल ने यह काम करके दिया, उसके ऊपर भी एंट्री एप्लीकेबल होगी। रिवर्स चार्ज रजिस्टर्ड पर्सन अगर इन्वॉल्व होगा रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी में तो उसके ऊपर हो जाएगा। जैसे आपको पता ना, कोर्ट लॉयर्स को चैम्बर देती है, लॉयर्स को चैम्बर्स देती है, देती है ना, हाँ चैम्बर्स देती है, लॉयर्स से उनका जो है वो रेंट चार्ज करती है। अब अगर कोर्ट ने चैम्बर रेंट पर दिया, रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी का काम किया, किसको? लॉयर को। अगर लॉयर रजिस्टर्ड पर्सन हुआ, ध्यान दीजिएगा, अगर लॉयर रजिस्टर्ड पर्सन हुआ तो एंट्री नंबर 5 एप्लीकेबल हो जाएगी और अकॉर्डिंगली आरसीएम जो होगा वो पिक्चर में आ जाएगा। अच्छा, बहुत बार कोर्ट या ट्रिब्यूनल जो है वो अपनी प्रीमाइस में जो है किसी टेलीकॉम कंपनी को टावर लगाने को दे देते हैं, तो अब उन्होंने टेलीकॉम कंपनी को टावर लगाने के लिए वो स्पेस दिया, रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी का काम किया, टेलीकॉम कंपनी जनरली रजिस्टर्ड होगी होगी तो अकॉर्डिंगली रिवर्स चार्ज जो होगा वो एप्लीकेबल हो जाएगा। I hope this point is clear. बस ये छोटी सी AMENDMENT हुई है और कोई AMENDMENT नहीं है, तो रिवर्स चार्ज के चैप्टर को लेकर के भी कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद लास्ट आपका AMENDMENT का जो चैप्टर है that is exemption to services. Exemption to services, fortunately इसमें बड़ी छोटी छोटी AMENDMENT हुई है। क्या AMENDMENT हुई है जरा ध्यान से सुनिएगा। एग्जम्पशन टू सर्विसेज एक हमारे पास इसमें होती है एंट्री नंबर 23A। 23A वो अपने को ये कहती है कि अगर कोई सप्लायर सर्विस दे रहा है, सर्विस क्या, access to road and bridge, और जिसको वो सर्विस दे रहा है बदले में उससे एन्युटी लमसम पेमेंट जो है वो रिसीव कर रहा है, तो फिर उन्होंने ये बोला था कि अगर असेस टू रोड और ये ब्रिज की सर्विस दी जाती है और बदले में एक lump sum payment annuity base ली जाती है तो फिर ये एग्जेम्प्ट होगी। यहां मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, हमने एक तो पढ़ी थी एंट्री नंबर 23 जिसमें यह था access to road and bridge दिया जा रहा है और बदले में टोल चार्जेस लिए जा रहे हैं, ठीक है जी, जो नॉर्मल हम लोग यूज करते हैं, वो एग्जेम्प्ट थी। और इसके अलावा उन्होंने दूसरा ये बनाया था 23A कि रोड और ब्रिज की असेस दी जा रही है और एक एन्युटी लमसम पेमेंट जो है वो एन्युटी सिस्टम में ली जा रही है, तो वो भी एग्जेम्प्ट है। अब ये जो एन्युटी बेस्ड एग्जेम्पशन थी इसको जो है वो विड्रॉ कर लिया गया है, इसको गवर्नमेंट के द्वारा विड्रॉ कर लिया गया है। टोल चार्जेस बेस्ड एग्जेम्पशन अभी भी एंट्री नंबर 23 की, लेकिन ये एन्युटी बेस्ड एग्जेम्पशन जो है वो विड्रॉ कर ली गई है। Sir any logic for that? Logic तो है बट वो लंबा है, डिटेल में जब डिस्कशन करेंगे वहां आपको बताऊंगा, अभी नहीं, अभी सिंपली जो है ये एग्जेम्पशन विड्रॉ कर ली गई है। फिर उसके बाद अगली AMENDMENT entry number 12, entry number 12 करके हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट एंट्री है ये आपकी, इसमें हमने पढ़ा था renting of residential dwelling for residence. अगर कोई आदमी सर्विस दे रहा है, कौन सी रेंटिंग, क्या रेंट पर दे रहा है, रेजिडेंशियल ड्वेलिंग, घर, किस पर्पस के लिए, रहने के लिए, तो फिर ये एग्जेम्प्ट है। लेकिन आपको याद होगा ये एग्जेम्पशन तब नहीं मिलेगी अगर आपने घर रहने के लिए दिया लेकिन जिसको दिया वो रजिस्टर्ड पर्सन है, basically B to B supply है, तो कोई कंपनी है उसने आपसे घर लिया अपने डायरेक्टर्स वगैरह एम्प्लॉइज के रहने के लिए, तो तब ये एग्जम्पशन जो होगी वो अप्लाई नहीं होगी, ठीक है। अब ये रजिस्टर्ड पर्सन को अगर ये सर्विस दी जा रही है तो फिर एग्जम्पशन अप्लाई नहीं होगी। एक डाउट अराइज हुआ कि अगर एक सोल प्रोपराइटर है, एक सोल प्रोपराइटर है, जीएसटी में वो रजिस्टर्ड पर्सन है, उसने घर लिया, लेकिन उसने इसलिए नहीं लिया कि बिजनेस पर्पस के लिए ले रहा है, अपने एम्प्लॉई उसके जो होंगे वो उसमें रहेंगे, रेदर देन उसने नॉन बिजनेस पर्पस के लिए लिया अपनी फैमिली के रहने के लिए, तो क्या तो क्या ये वाली रेंटिंग जो होगी एग्जेम्प्ट नहीं होगी या फिर ये एग्जेम्प्ट होगी? तो ऑब्वियस सी बात है भाई, ये बिजनेस पर्पस के लिए नहीं ली गई, फैमिली के रहने के लिए ली गई है, तो ये basically in capacity of registered person ली नहीं गई, तो ये एग्जेम्प्ट होना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। बट इस बात को लेकर के लोगों में डाउट आ रहा था, नहीं नहीं लिया तो रजिस्टर्ड पर्सन ने तो एग्जम्पशन नहीं मिलेगी। तो गवर्नमेंट ने फाइनली जो होगा इन डाउट को एंड कर दिया है। इस एंट्री में एक एक्सप्लेनेशन उन्होंने ऐड कर दिया है जिसमें उन्होंने क्लियर कट लिख दिया है कि अगर घर कोई सोल प्रोप्राइटर रजिस्टर्ड पर्सन ले रहा है लेकिन वो अपने बिजनेस पर्पस के लिए नहीं ले रहा, वो अपने यूज के लिए ले रहा है, देन इन दैट सिचुएशन ये रेंटिंग बेसिकली रजिस्टर्ड पर्सन की रेंटिंग नहीं है, ये जो होगी वो एग्जेम्प्ट रहेगी। Are you okay with this? बाकी ऐसा डिस्कशन मैंने आपके साथ अदरवाइज भी किया था क्लास में, मेरा यही व्यू था, ये अब लॉ ने लिख करके ही एक्सप्लेनेशन में बोल दिया है। अगली एग्जम्पशन की अगर बात करूं तो एक एंट्री हमने पढ़ी थी एंट्री नंबर 66, जिसमें एजुकेशन सर्विस को लेकर के एग्जम्पशन थी। एंट्री नंबर 66 में बात की गई थी services by educational institution. Entry number 66 बात कर रही है सर्विसेज बाय educational इंस्टीट्यूशन, जिसमें उन्होंने कहा था कि भाई क्या क्या एग्जम्प्ट हम कर रहे हैं। 66 ए पहले पार्ट में उन्होंने लिखा था कि अगर educational इंस्टीट्यूशन किसी भी प्रकार की सर्विस दे रहा हो, किसको, अपने स्टूडेंट को, अपनी फैकल्टी को या फिर अपने स्टाफ को, किसी भी तरीके की सर्विस दे रहा हो, ठीक है जी, जैसे स्टूडेंट को वो एजुकेशन सर्विस दे रहा हो, ट्यूशन फीस ले रहा हो, ट्रांसपोर्टेशन सर्विस दे रहा हो, ट्रांसपोर्टेशन की फीस ले रहा हो, खाने की सर्विस दे रहा हो उसे स्कूल में, कैसी भी सर्विस वो दे रहा हो स्टूडेंट को, फैकल्टी को, स्टाफ को, वो एग्जेम्प्ट होगी। और इसमें 66 डबल ए करके एक और क्लॉज था, वो ये कहता था अगर educational इंस्टीट्यूशन अपने प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट को सर्विस दे रहा है, कौन सी, कंडक्ट ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन की, कंडक्ट ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन। तो मान लीजिए कोई स्कूल है, उसमें एडमिशन ओपन अप हुए हैं, तो बच्चे जो है वो अप्लाई कर रहे हैं एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए, स्कूल ने जो है वो फीस चार्ज करी। अभी वो बच्चे उनके स्टूडेंट नहीं है, पास होंगे, एडमिशन होगा तो वो स्टूडेंट्स बनेंगे, अभी वो प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट है। लेकिन ये 66 डबल ए क्या कह रहा था कि भाई एंट्रेंस एग्जामिनेशन का कंडक्ट करके जो सर्विस दी जा रही है, जो एंट्रेंस फीस ले जा रही है, वो भी जो होगी वो एग्जेम्प्ट रहेगी। सब आपने डिटेल में पढ़ रखा है। अब AMENDMENT की बात करता हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा। अब ये जो एग्जम्पशन दी गई थी, ठीक है जी, अब ये जो एग्जम्पशन दी गई थी कि स्टूडेंट फैकल्टी स्टाफ को कोई भी सर्विस दो एग्जेम्प्ट है, 66 ए, इसको आप भूल जाओ। हम बात करेंगे 66 डबल ए की, जिसमें प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट को एंट्रेंस एग्जामिनेशन की सर्विस एग्जेम्प्ट थी, ठीक है। अब सुनिएगा, अब ये जो एंट्री नंबर 66 है, इसमें जो एग्जम्पशन थी वो educational इंस्टीट्यूशन को थी। अब educational इंस्टीट्यूशन तो स्कूल भी होते हैं, यूनिवर्सिटी भी होती है और प्राइवेट कोचिंग सेंटर भी होते हैं, तो क्या प्राइवेट कोचिंग सेंटर वाले भी एग्जेम्प्ट? आंसर इज नो। क्यों? बिकॉज उन्होंने, उन्होंने ये बता रखा था जी educational इंस्टीट्यूशन जिनको हम एग्जेम्प्ट करना चाहते हैं उसका मतलब क्या होगा। तो educational इंस्टीट्यूशन का मतलब वहां पर प्री डिफाइंड था, जिसमें प्राइवेट कोचिंग सेंटर वगैरह वाले नहीं आते थे। याद होगा आपने ये एनालिसिस कर रखा है। अच्छा, अब एक एक्सप्लेनेशन थी इस एग्जम्पशन नोटिफिकेशन में जो ये कहती थी कि भाई साहब ये एग्जम्पशन बनी है only for specified educational institution, ठीक है, लेकिन उन स्पेसिफाइड educational इंस्टीट्यूशन में बेटा जो आपके सेंटर बोर्ड, बेसिकली सीबीएसई सुना होगा, या स्टेट बोर्ड होते हैं जो स्टेट के एजुकेशन बोर्ड हैं, वो कवर नहीं होते थे। जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन उन्होंने डिफाइन कर रखे थे उसमें सीबीएसई, स्टेट एजुकेशन बोर्ड वगैरह कवर नहीं होते थे, पर CBSE and state education board वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करते हैं एंट्रेंस फीस लेकर के, तो उनकी एक्टिविटी भी गवर्नमेंट ने एग्जेम्प्ट करने की सोची थी। वो कैसे करी थी, तो उसके लिए उन्होंने एक एक्सप्लेनेशन लगा रखी थी और उन्होंने बोला था so far as conduct of entrance examination is concern, इस सर्विस के एंगल से अगर बात करेंगे तो ये 66 डबल ए वाली एग्जम्पशन जो होगी उसको उन्होंने एक्सटेंड कर रखा था centre and state education board को। ऑब्वियस सी बात है, ठीक है जी। educational इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन में सेंटर या स्टेट एजुकेशन बोर्ड नहीं आते थे, पर एक्सप्लेनेशन के थ्रू उन्होंने ये कह रखा था कि ये वाली जो एग्जम्पशन वाली बात है ये हम centre and state education board को भी जो है वो एक्सटेंड कर रहे हैं, जिसकी वजह से कोई भी सेंटर या state education board entrance examination जब कंडक्ट करता था तो वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन फीस जो है वो जीएसटी से एग्जेम्प्ट होती थी। Are you okay with this? अच्छा, अब रिसेंट में गवर्नमेंट ने एक बड़ा चेंज किया एजुकेशन सेक्टर में, उसमें उन्होंने क्या काम किया बेटा, आपने ये जी के एग्जामिनेशन सुने होंगे इंजीनियरिंग के लिए जो होते हैं, आपने नीट के एग्जामिनेशन सुने होंगे जो कि मेडिकल पर्पसेस के लिए होते हैं। जो बच्चा अपना इंजीनियरिंग डिग्री या मेडिकल डिग्री लेना चाहता है उसको पहले क्या करना पड़ता है, जी और नीट वगैरह के एग्जाम पास करने पड़ते हैं, उसके बाद उसे कॉरेस्पॉन्डिंग यूनिवर्सिटी में जो है वो एडमिशन मिलता है। अब ये जो जी और नीट के एग्जामिनेशन है ये सीबीएसई के द्वारा कंडक्ट किए जाते हैं। सीबीएसई कंडक्ट करती है, बच्चा एंट्रेंस एग्जामिनेशन फीस देकर के एग्जाम पास करता है, फिर यूनिवर्सिटी में जाता है। तो अब मैंने आपको जो बताया उसके हिसाब से सीबीएसई ने जी और नीट का एग्जामिनेशन कंडक्ट किया, एंट्रेंस एग्जामिनेशन फीस ली, क्या वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन फीस के ऊपर जीएसटी आएगा या एग्जेम्प्ट रहेगा? तो आंसर है एग्जेम्प्ट रहेगा। क्यों? क्योंकि सेंटर ये जो सीबीएसई है इसको भी हमने जो है इस एग्जम्पशन के बेनिफिट को एक्सटेंड करके दिया है। Are you okay with this? चलिए बहुत बढ़िया। अब लेकिन गवर्नमेंट ने रिसेंट में क्या चेंज किया आप सभी जानते होंगे, जी और नीट का एग्जामिनेशन जो अभी तक सीबीएसई कंडक्ट करता था वो उन्होंने चेंज कर दिया। उन्होंने बोला अब इसे सीबीएसई कंडक्ट नहीं करेगा, उन्होंने एक स्पेशल अथॉरिटी बनाई, नाम सुना होगा आपने, एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। उन्होंने बताया और आज की डेट में उसको जिम्मेवारी सौंप दी कि आप जो होंगे ये जी और नीट के एग्जामिनेशन कंडक्ट करेंगे। अच्छा, गवर्नमेंट ने जिस भी वजह से ये एजेंसी बनाई होगी, जैसे ही जी और नीट के एग्जामिनेशन जो है वो सीबीएसई कंडक्ट नहीं करेगी, ये स्पेशल स्पेशल एजेंसी अथॉरिटी जो बनाई है ये कंडक्ट करेगी। वैसे ही अब दिक्कत क्या आ जाएगी कि भाई सीबीएसई जब कर रही थी तो तो एग्जम्पशन एक्सटेंड करके उसको दे दी गई थी, लेकिन अब एनटीए कंडक्ट करेगी तो उसको तो एग्जम्पशन नहीं दी गई है।
मतलब अब एनटीए जब सेम टेस्ट को कंडक्ट करेगी तो एंट्रेंस एग्जामिनेशन फीस के ऊपर जीएसटी भी पिक्चर में आ जाएगा। यस, तो ये एजुकेशन सेक्टर के लिए सही नहीं होगा। तो गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट किया गया कि आप उस एग्जम्पशन को जब सीबीएसई कर रही थी तब आपने एग्जेम्प्ट किया था, तो अब आप प्लीज उसे एनटीए अगर करेगी तो आप इसे वहां पर भी एक्सटेंड कर दो। और गवर्नमेंट ने इस बात को एक्सेप्ट किया और अकॉर्डिंगली उन्होंने एक्सप्लेनेशन को अमेंड कर दिया। जिस एक्सप्लेनेशन से पहले ये एग्जम्पशन जो थी वो centre and state education board को एक्सटेंड की गई थी, अब उसमें फर्दर ये लिख दिया गया कि हम इस एग्जम्पशन को एक्सटेंड कर रहे हैं जब यही एंट्रेंस एग्जामिनेशन वगैरह जो होंगे वो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी या कोई और अथॉरिटी या बोर्ड जो कि फ्यूचर में हम बना सकते हैं उसके द्वारा जो होगा वो कंडक्ट किया जाएगा। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए जी, तो ये आपके एग्जम्पशन रिलेटेड चेंजेस खत्म हो गए। एग्जम्पशन कितनी सारी थी बट चेंजेस सिर्फ इन्हीं में है, तो कोई किसी तरीके की दिक्कत की बात नहीं है। चलिए बेटा, अब जरा यहां एक बात और सुनिएगा। अब एग्जम्पशन वाले चैप्टर को लेकर के कुछ क्लैरिफिकेशन भी इशू की गई है, बड़ी सिंपल सी है सीबीआईसी की तरफ से। पहली क्लैरिफिकेशन जो थी वो सीबीआईसी से ये पूछी गई कि एयरफोर्स, हमारी जो इंडियन एयरफोर्स है वो अपना एक मेस कैंटीन रन करती है, ठीक है, जिसमें आर्मी पर्सनल जो होते हैं उनको खाना जो है वो दिया जाता है और चार्जेबल बेसिस पर जो है वो दिया जाता है। तो एयरफोर्स की कैंटीन है जिसमें आर्मी पर्सनल्स को जो है वो फूड की सप्लाई की जा रही है, ठीक है। तो अब ध्यान में रखिएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया कि इसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल होगा या फिर नहीं होगा। तो उन्होंने बोला जी एयरफोर्स जो है वो एम्प्लॉयर है, आर्मी पर्सनल उसके एम्प्लॉई है। जो एक्सक्लूडेड सप्लाई है वो कौन सी सप्लाई होती है, जो एम्प्लॉई एम्प्लॉयर को देता है। एम्प्लॉयर अगर एम्प्लॉई को कोई सर्विस दे रहा है तो वो सप्लाई के स्कोप में आती है, आपको पता है। तो यहां पर एयरफोर्स मेस के द्वारा अपने एम्प्लॉय को सर्विस दी जा रही है, चार्जेबल बेसिस पर दी जा रही है, तो ये डेफिनेटली सप्लाई के स्कोप में आएगी। अब बात ये आती है सप्लाई के स्कोप में आएगी तो जीएसटी आएगा, लेकिन सीबीआईसी ने क्या बोला, एयरफोर्स मेस की अगर बात करें तो ये और कुछ नहीं है, basically air force central government है, ठीक है। और अकॉर्डिंगली आर्मी पर्सनल की अगर बात करें तो ये जो है ये कोई जीएसटी के एंगल से कोई बिजनेस एंटिटी तो नहीं है, ये नॉन बिजनेस एंटिटी है। तो अब उन्होंने बड़ी सिंपल सी बात बोली, एयरफोर्स मेस के द्वारा आर्मी पर्सनल को सप्लाई करना वो बेसिकली और कुछ नहीं है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा सर्विस का दिया जाना है to a non business entity. और उन्होंने बताया कि एंट्री नंबर सिक्स करके एक एंट्री थी, हमने डिटेल में करी थी, जिसमें हमने ये बोला था कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के एंड पर किसी नॉन बिजनेस एंटिटी को सर्विस की सप्लाई दी जाती है तो उस पर जीएसटी जो होगा वो एग्जेम्प्ट रहेगा। तो कॉरेस्पॉन्डिंगली सीबीआईसी ने क्लैरिफिकेशन दी, इस केस में ये एंट्री नंबर सिक्स में जो होगा वो ट्रांजैक्शन एग्जेम्प्ट रहेगा। सप्लाई ऑफ सर्विस की एक्टिविटी तो है पर ये एंट्री नंबर सिक्स में जो होगी वो एग्जेम्प्ट रहेगी। I hope आपको ये बात समझ आ जाती है। फिर इसके बाद दूसरी दूसरी एक क्लैरिफिकेशन जो थी वो ये पूछी गई, ध्यान से सुनिएगा, कि हमारे पास ये एक मर्चेंट है, ठीक है, इसके पास एक बायर आया, बायर जो है वो मर्चेंट से कुछ सामान खरीदता है और आप जानते हैं मोदी जी चाहते हैं कि डिजिटल ट्रांजेक्शन्स हो, तो उन्होंने बहुत बढ़ावा दे रखा है। बायर ने क्या किया कि इस मर्चेंट को जो पेमेंट करी वो जो है वो कार्ड के थ्रू करी, और कार्ड कौन सा, उसने रुपे डेबिट कार्ड यूज किया या फिर भीम यूपीआई जो है वो यूज किया। अच्छा, अब बायर जो है वो अपना एक्सिस बैंक वगैरह के भी कार्ड यूज कर सकता था, लेकिन आपको पता है अगर मर्चेंट ने लेट्स सपोज टेन थाउजेंड रुपीज का इसको सामान बेचा, बायर अगर उसे अपने नॉर्मल कार्ड से पेमेंट करता तो वो कार्ड की पेमेंट जब मर्चेंट के बैंक के थ्रू मर्चेंट को मिलती तो बैंक वाला उसमें कुछ पैसे काट लेता, ठीक है ना। बायर के अकाउंट से दस हजार डेबिट होते, लेकिन बैंक वाला जब मर्चेंट को पैसे देता तो उसमें कुछ चार्जेस काट करके पैसे देता। आप जानते हैं ना इस बात को? यस। अब मोदी जी ने अपने डिजिटल ट्रांजैक्शंस को प्रमोट करने के लिए, गवर्नमेंट बेस्ड डिजिटल ट्रांजैक्शन को प्रमोट करने के लिए ये सिस्टम बनाया, RuPay debit card and Bhim UPI. और सिस्टम उन्होंने क्या बनाया कि अब अगर बायर जो होगा वो मर्चेंट को इन कार्ड के थ्रू पेमेंट करेगा तो बैंक वाला जो होगा कुछ भी नहीं काटेगा, बैंक वाला पूरे के पूरे पैसे जो होगा वो मर्चेंट को देगा। यस और नो। इससे जो होगा वो बढ़ावा मिलेगा कि रुपे और भीम यूपीआई कार्ड वगैरह जो है वो ज्यादा लोग जो है वो यूज करें, बिकॉज इसमें मर्चेंट को पूरा पैसा मिलेगा। अब बात ये आई, बैंक वाले ये कहते हैं जी हमने पूरा सिस्टम जो यूज किया, हमने ट्रांजेक्शन को सेटल करके दिया, हमें तो कुछ मिला ही नहीं। तो मोदी जी ने, सरकार ने क्या बोल रखा है, सुनो तुम ट्रांजैक्शन करने वालों से कुछ नहीं चार्ज करोगे, पर तुम्हारे खर्चे हम इस बात को समझते हैं, तो तुम्हें हमारी ministry of electronics and information technology की तरफ से जो होगा इंसेंटिव जो होगा वो दिया जाएगा। जब भी, भी ये ट्रांजैक्शन होगा तो आप यूजर से कुछ भी नहीं लोगे, बट क्योंकि डेफिनेटली आपकी कॉस्टिंग तो है, तो आपको जो होगा इंसेंटिव के तौर पर एक्स रुपीज जो होंगे वो जो होंगे वो हमारे द्वारा दिए जाएंगे। Are you okay with this? चलिए अब कंफ्यूजन क्या है सुनिएगा। अब इस सिस्टम में बैंक वाले ने जब पेमेंट सेटलमेंट की सर्विस दी तो उन्होंने यूजर से तो कुछ भी चार्ज नहीं किया, लेकिन उन्हें बैकएंड से ये पैसे मिले। तो अब क्वेश्चन ये आया, ध्यान से सुनिएगा, ये थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन ये आया, बैंक वालों के पास जब ये इंसेंटिव आया तो क्या हम इसमें ये कह सकते हैं कि एक्चुअल में, ध्यान से सुनिएगा, क्या हम इसमें ये कह सकते हैं कि एक्चुअल में बैंक को इस सेटलमेंट की सर्विस के बदले में गवर्नमेंट से पैसा आया है, तो बेसिकली बैंक जो है गवर्नमेंट को सर्विस दे रहा है, गवर्नमेंट को सर्विस दे रहा है। ध्यान से सुनिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट आएगा। भाई नॉर्मली रेसिपिएंट कौन होता है? जिससे पैसा मिलता है, यस और नो। तो रेसिपिएंट कौन होता है? जिससे पैसा मिलता है। तो अगर उस बात के ऊपर एम्फेसिस किया जाए तो एक बार के लिए सोचने को ऐसा हो सकता है कि इस केस में बैंक वाले ने इनसे तो कोई पैसा लिया ही नहीं, तो बैंक वाला बेसिकली इनको नहीं सर्विस दे रहा, बैंक वाला गवर्नमेंट को सर्विस दे रहा है और गवर्नमेंट कह रही है कि भाई ये ले, ये मुझसे पैसे ले ले और मेरे कहने पर इन लोगों को सर्विस दे दे।
अगर इस ट्रांजैक्शन को ऐसे देखा गया तो ये सर्विस बनेगी बैंक के द्वारा गवर्नमेंट को दी गई सर्विस, और ये इंसेंटिव बनेगा बैंक को इस सर्विस के बदले में मिला हुआ कंसिडरेशन। दोबारा बोल रहा हूं, अगर इस एंगल से देखा गया कि बैंक ने गवर्नमेंट को सर्विस दी है, गवर्नमेंट के कहने पर बेनिफिट किसी को भी गया हो, तो ये बनेगा बैंक के द्वारा गवर्नमेंट को दी गई सर्विस और इंसेंटिव बनेगा बैंक को मिला हुआ कंसिडरेशन, और उस केस में फिर बैंक के ऊपर जो होगा वो एसोसिएटेड जीएसटी लायबिलिटी आएगी। बट अगर हम ये बोले कि नहीं नहीं, बैंक ने एक्चुअल में तो इन्हीं लोगों को सर्विस दी है, बैंक ने एक्चुअल में तो इन्हीं लोगों को सर्विस दी है, गवर्नमेंट ने तो सिर्फ रुपे डेबिट कार्ड और भीम यूपीआई ट्रांजैक्शंस को बढ़ाने के लिए इंसेंटिव जो दिया वो बेसिकली गवर्नमेंट के तौर से दी गई सब्सिडी है। अगर इसको इस एंगल से देखा गया कि नहीं, बैंक के सर्विस रेसिपिएंट तो वही है, बैंक ने उन्हें फ्री में सर्विस दी है और बैकएंड से गवर्नमेंट को जो इंसेंटिव मिला है वो बेसिकली सब्सिडी के तौर पर मिला है, तो उस केस में आप सभी जानते हैं कि सब्सिडी बैंक को अगर मिलती है गवर्नमेंट से तो वो कभी भी वैल्यूएशन का हिस्सा नहीं बनती है। बैंक ने सामने वाले से फ्री में सर्विस, बैंक ने सामने वालों को फ्री में सर्विस दी, पीछे से जो सब्सिडी आई वो कभी कंसिडरेशन में काउंट नहीं होगी और अकॉर्डिंगली फिर उस केस में बैंक की कोई जीएसटी लायबिलिटी नहीं बनेगी। मैं उम्मीद करता हूं बात थोड़ी टेक्निकल थी, आपको समझ में आएगी। दोबारा दोहराता हूं, क्रक्स का मुद्दा यह बना कि ऐसे केसेस में जब बैंक इनसे कुछ चार्ज नहीं कर रहा है तो बैंक का सर्विस रेसिपिएंट क्या गवर्नमेंट मान ली जाए? अगर ऐसे बोलोगे तो ये इंसेंटिव कंसिडरेशन बनेगा कि गवर्नमेंट को सर्विस दी और पैसा आया, जीएसटी भरो। बट अगर रेसिपिएंट जो है वो यही माने जाएंगे, then in that situation recipient को फ्री में सर्विस दी और बैकएंड से सब्सिडी आई, वो भी कंसिडरेशन नहीं हो सकती। तो मतलब अल्टीमेटली ट्रांजैक्शन विदाउट कंसिडरेशन है, नो जीएसटी लायबिलिटी। तो इस बात को लेकर के जो थी वो कंफ्यूजन आ रही थी एंड टेक्निकली दोनों व्यूज पॉसिबल हो सकते थे। अब सीबीआईसी ने यहां पर क्लैरिफिकेशन दी और उन्होंने बोला जी बैंक ने एक्चुअल में सर्विस इन्हीं लोगों को दी है, यही इसके सर्विस रेसिपिएंट है, बैकएंड से जो इंसेंटिव आया है that is in the nature of subsidy, that is in the nature of subsidy, तो उसके ऊपर किसी तरीके की कोई जीएसटी लायबिलिटी नहीं आएगी। I hope this point is clear. तो बेटा इसके साथ जो है जीएसटी की अमेंडमेंट्स का ब्रॉड आइडिया जो है, ब्रॉड क्या इनफैक्ट मैंने अच्छा खासा आइडिया जो है वो जीएसटी की सभी AMENDMENT का दे दिया है। ठीक है जी, बाकी AMENDMENT बुकलेट भी आपके पास जल्द ही शेयर कर दी जाएगी, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। चलिए, are you okay with this? चलो अब दो मिनट का ब्रेक लेता हूं, फिर इसके बाद कस्टम और एफटी की भी डिस्कशन करता हूं, ठीक है।